हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का science and fun 9th 10th 11th के यूट्यूब चैनल पे, जहाँ हम टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। I am your educator Reema Ghai और मैं आपको पढ़ाती हूँ SST. तो जैसे कि मैंने आपको अपनी लाइव मैराथन्स में वादा किया था कि मैं आप लोगों के लिए एक सेशन तैयार कर रही हूँ जहाँ आपको एक ही लेक्चर के अंदर मिलने वाले हैं आपके complete 19 chapters. Yes, you heard it right. आपको अलग-अलग वीडियोस के अंदर जाने की आवश्यकता अब नहीं पड़ेगी, क्योंकि आपका वन स्टॉप सॉल्यूशन होने वाला है ये वाली वीडियो। इस पूरे लेक्चर में मैं आपको सारी किताबें, civics, इकोनॉमिक्स, geography, हिस्ट्री के सारे चैप्टर्स जो भी आपके बोर्ड एग्जाम में आ रहे हैं आपको एक्सप्लेन करूँगी और अपने एक्सपर्टीज और नॉलेज के अकॉर्डिंग जो भी क्वेश्चन रिपीटेडली हमने प्री बोर्ड्स में देखे हैं और बोर्ड्स में आने के लिए एक्सपेक्टेड है वो भी इसी सेशन में बताऊँगी। तो बिना देर किए शुरुआत करते हैं हमारे आज की वीडियो से। जल्दी से मेरी इस वीडियो को लाइक करना है आप लोगों को और अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर भी करना है, क्योंकि ये बहुत हेल्पफुल हो सकती है किसी भी बच्चे के लिए। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले तो मैं आपको शुरुआत करवाऊँगी civics के साथ। सबसे पहले हम civics की शुरुआत करेंगे। As you all know, civics में हम लोगों के हैं power sharing, federalism, gender, religion and caste, political parties, outcomes of democracy. ये पाँच चैप्टर्स आपकी civics में इस साल बोर्ड एग्जाम 2023-24 में आने वाले हैं। तो बस एक एक करके हम इसका कॉम्पैक्ट you know summary सुनेंगे एंड then इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपको दूँगी। क्लियर? बस आराम से आपको हेडफोन्स लगा के सुनना है बस। ऑब्वियसली बेटा it's a revision series. Complete lecture के लिए आप मेरा नाम Reema Ghai, power sharing by Reema या फिर federalism by Reema ma'am, gender religion and caste by Reema ma'am, you can search और कंप्लीट वीडियोस भी आप लोग देख सकते हो। लेकिन जिन बच्चों ने रिवीजन करनी है या जो बच्चे सिर्फ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बोर्ड एग्जाम में करना जा, करके जाना चाहते हैं, उसके लिए ये वीडियो एकदम एप्ट है, अप्रोप्रिएट है। ठीक है बच्चों, तो चलिए शुरुआत करते हैं पावर शेयरिंग चैप्टर से। तो पावर शेयरिंग का मतलब आप लोग सभी जानते हैं, पावर को शेयर करना अलग-अलग लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट में। तो इस चैप्टर में पावर शेयरिंग की इंपॉर्टेंस को बताया गया दो केसेस के साथ। पहला केस था बेल्जियम का और दूसरा केस था बच्चों श्रीलंका का। तो एग्जाम में कभी-कभी एथनिक कॉम्पोजिशन पूछ लेते हैं, ऑल्दो ये वन मार्कर में ज्यादा आता है। सबसे पहले बात करते हैं बेल्जियम नाम के शहर की। बेल्जियम में जो एथनिक कॉम्पोजिशन है उसके अकॉर्डिंग 59% जो लोग हैं वो बोलते हैं डच भाषा और रहते हैं फ्लेमिश रीजन में। वही 40% लोग ऐसे हैं जो बोलते हैं फ्रेंच भाषा और रहते हैं वेलोनिया रीजन में। एफ वाले एफ में नहीं रहते, मैंने तो ऐसे याद कर रखा है कि फ्रांस वाले वेलोनिया में रहते हैं और डच वाले फ्लेमिश में रहते हैं। 59 एंड 40%। रेस्ट ऑफ द 1% बच्चे जो है वो है जर्मन बोलने वाले, जर्मनी भाषा बोलने वाले, और ये ना के बराबर ही है तो इनको हम इग्नोर ही कर देते हैं, कहीं पे भी रह लेते हैं। अब बेल्जियम की एक कैपिटल है ब्रूसल्स। ब्रूसल्स में एथनिक कॉम्पोजिशन थोड़ी सी अलग है, डिफरेंट है। ब्रूसल्स में डच स्पीकिंग लोग जो है वो है माइनॉरिटी में और फ्रेंच स्पीकिंग, मतलब यहाँ पे जो मेजॉरिटी है, डच मेजॉरिटी है, वो यहाँ पे माइनॉरिटी में है। लेकिन सबसे बड़ी बात, माइनॉरिटी में होने के बावजूद वो रिच एंड पावरफुल है। तो यही एक कारण बनता है बेसिकली यहाँ पे इनका जो रेशियो है वो है 80% और 20% का। 80% डच बोलने वाले, 20% फ्रेंच बोलने वाले, या उल्टा बोल दिया मैंने, हाँ 80% फ्रेंच बोलने वाले, 80% फ्रेंच बोलने वाले और 20% डच भाषा बोलने वाले। इसका उल्टा है, ये याद करना है। अगर वहाँ पे डच मेजॉरिटी में है तो यहाँ पे डच माइनॉरिटी में है। अब ब्रूसल्स में फ्रेंच बोलने वाले लोग क्या हैं, मेजॉरिटी में है, और वहाँ पे माइनॉरिटी में है। And the French were comparatively rich, तो दे वर रिच एंड पावरफुल। तो बेल्जियम में ये प्रॉब्लम आई कि वैसे तो ये माइनॉरिटी में है, वो तो ब्रूसल्स में मेजॉरिटी में है ना, लेकिन फिर भी ये लोग रिच और पावरफुल हमारे यहाँ पे क्यों है? तो यहाँ से इनका एथनिक स्ट्रगल की शुरुआत होती है। एथनिक वर्ड का मतलब होता है वैरायटी इन कल्चर, लैंग्वेज, जो भी आप प्रोसेस करते हो, फॉलो करते हो। तो भैया अब क्या होता है आगे जाके, अब श्रीलंका की एथनिक कॉम्पोजिशन आती है। श्रीलंका में दो मेजर कम्युनिटीज हैं, हिंदू भाषा बोलने वाले और सिन्हालीज बोलने वाले। सिन्हाली बोलने वाले जो लोग हैं वो है 74%, तमिल बोलने वाले जो लोग हैं वो है 18%, जिसमें से 13% लोग श्रीलंकन तमिल्स बोलने वाले हैं और 5% जो है वो है इंडियन तमिल्स। इंडियन तमिल्स मतलब जो इंडिया से माइग्रेट करके तमिल वहाँ पे गए श्रीलंका में और वहीं रहने लग गए। साथ ही साथ बच्चों 7% यहाँ पे क्रिश्चियनिटी भी फॉलो की जाती है, ठीक है, 7% क्रिश्चियनिटी भी फॉलो की जाती है, बाकी मिक्स है। सिन्हालास क्या फॉलो करते हैं? बुद्धिज्म फॉलो करते हैं। ओके, नाउ मेजॉरिटेरियनिज्म फॉलो किया जाने लगा श्रीलंका में। श्रीलंका में उन लोगों ने एक कंसेप्ट अपनाया जिसका नाम था मेजॉरिटेरियनिज्म, और इसके ऊपर एक एक्ट भी आया 1956 में, जहाँ पे इन लोगों ने क्या किया, जो भी सिन्हाला बोल, मेजॉरिटेरियनिज्म मतलब नाम क्या बोल रहा है, मेजॉरिटी वाले लोग माइनॉरिटी के ऊपर डोमिनेट करेंगे, उनके ऊपर राज करेंगे। तो मेजॉरिटी में कौन है? सिन्हाला है। तो बेसिकली इस एक्ट के अकॉर्डिंग जो सिन्हाला है उसको घोषित कर दिया गया ऑफिशियल लैंग्वेज। साथ ही साथ सिन्हाला लोगों को काफी प्रेफरेंस भी दिया गया गवर्नमेंट लेवल पे, एजुकेशन लेवल पे, जॉब लेवल पे, हर जगह सिन्हालास को प्रेफरेंस दी जाती थी। साथ ही साथ बुद्धिज्म जो कि सिन्हाला लोग फॉलो करते थे उसको प्रोटेक्ट और फॉस्टर भी किया जाता था। तो इस एक्ट के दौरान सिन्हालीज जो पीपल थे उनको काफी ज्यादा बेनिफिट दिए जाने लगे। अब तमिल लोगों में क्या आने लगी, फीलिंग ऑफ अलायनेशन। वो कहते थे हम रहते तो यहाँ हैं लेकिन ये देश हमारा नहीं है, हम लोग यहाँ नहीं रिसाइड कर सकते क्योंकि हमारे साथ हो रहे हैं भेदभाव। डिमांड फॉर, अब इन्होंने क्या डिमांड करी कि भैया तमिल इलाम एक अलग स्टेट बना दो जहां पे हम लोग जाके रहे northern and eastern parts of Sri Lanka में। Led to the beginning of, लेकिन इस बात को डिनाई किया गया और क्या क्रिएट हो गई बच्चों, सिविल वॉर। आपको मुझे इसी, अ, लेक्चर के time stamp, time stamp I guess सात आठ मिनट का चल रहा होगा, टाइम स्टैम्प डाल के बताना है कि सिविल वॉर श्रीलंका में कब एंड हुई, कब एंड हुई, आपको मुझे ये बताना है। लेकिन ये सिविल वॉर, सिविल वॉर एक ऐसी सिचुएशन होती है जहां लोग आपस में लड़ना शुरू कर देते हैं और वो इतनी भयंकर मोड़ ले लेती है कि दुनिया को उसके बारे में पता चल जाता है। सो बेसिकली यहाँ पे बहुत डिस्ट्रॉय हुआ, डेथ हुआ लोगों का, काफी ज्यादा डिस्ट्रक्शन हुआ। यहाँ पे मेजॉरिटेरियनिज्म अपनाने की वजह से काफी ज्यादा क्या हुआ, डिस्ट्रक्शन हुई। लेकिन याद करो, थोड़ा सा फ्लैशबैक में जाते हैं तो बेल्जियम में भी तो एथनिक स्ट्रगल शुरू हो गई थी। अब बेल्जियम की जो एथनिक स्ट्रगल थी वहां पे उन्होंने फॉलो किया अकोमोडेशन का प्रोसेस। ये भी बेटा पेपर में आ जाता है, पांच नंबर का भी आ सकता है, तीन नंबर का भी आ सकता है। इन्होंने अकोमोडेशन का प्रोसेस लगाया। अकोमोडेशन के अंदर इन्होंने क्या किया, डच और फ्रेंच भाषा वालों से इक्वल नंबर ऑफ मिनिस्टर्स ले लिए, इक्वल नंबर ऑफ मिनिस्टर्स। दूसरा, इन्होंने more power to state government दे दी, स्टेट गवर्नमेंट को ज्यादा पावर दे दी। स्टेट गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर नहीं रहेगी, वो अपने डिसीजंस खुद ले सकती है। साथ ही साथ इन लोगों ने सेपरेट गवर्नमेंट बना दी, ब्रुसेल्स की, बेल्जियम की अलग-अलग गवर्नमेंट, ना तो भैया कैपिटल कंट्री में बोलेगी ना कंट्री वाला कैपिटल में बोलेगा। और इन्होंने बना दी community government. Community government is a government that is based on a particular community. और यहाँ पे कम्युनिटी फॉर्म हुई लैंग्वेज के बेसिस पे, डच वाली, फ्रेंच वाली। क्लियर? ये चार चीजें इन लोगों ने करी, क्या करने के लिए, अपने यहाँ सिविल वॉर जैसी सिचुएशन ना आए इसके लिए। और बच्चों मतलब कि इन्होंने फॉलो किया पावर शेयरिंग का कंसेप्ट, और यहाँ पे शांतिपूर्वक पीसफुल मैनर में आराम से बेल्जियम यू नो सॉर्टेड हो गया, एकदम सॉर्टेड हो गया। तो इसीलिए इन दोनों केसेस से हमें पता चलता है कि what role does power sharing plays.
वहाँ पे पावर शेयरिंग नहीं की गई, सिन्हाला को डोमिनेट रखा गया, डोमिनेटेड बना दिया गया, मेजोरिटेरियनिज्म कर दिया, गवर्नमेंट जॉब्स, एजुकेशन सब में आगे उनको बढ़ा दिया। लेकिन बेल्जियम वालों के साथ क्या हुआ, यहाँ पे इन लोगों ने पावर शेयरिंग करी। तो नाउ क्यों पावर शेयरिंग चाहिए? दो कारण आते हैं major, prudential reason and moral reason. Prudential reason के अकॉर्डिंग कंफ्लिक्ट नहीं होगा, it reduces the possibility of conflict, लड़ाइयाँ नहीं होगी जैसे कि ब्रुसेल्स में लड़ाइयाँ नहीं हुई, राइट। और मॉरल रीजन में स्पिरिट ऑफ डेमोक्रेसी मेंटेन करके रखता है। इसमें एक और आता है बच्चों, इसमें एक और आता है प्रिवेंटिंग, प्रिवेंटिंग मेजॉरिटी टायरनी, यानी कि मेजॉरिटी माइनॉरिटी पे दबाव नहीं डाल सकती है according to prudential reason. Moral reason में मेन क्या होता है कि स्पिरिट ऑफ डेमोक्रेसी जिंदा रखनी है, स्पिरिट मतलब सोल जिंदा रखना है, डेमोक्रेसी को अपने अंदर से मारना नहीं है। Ensure the participation of the citizens of the country. और बेसिकली पावर शेयरिंग का कंसेप्ट डेमोक्रेसी में फॉलो अप किया जाता है, तो सिटीजन्स का इन्वॉल्वमेंट भी होना आवश्यक है। Clear? Now forms of power sharing. देखिए बच्चों, दो तरीके के पावर शेयरिंग होते हैं, वैसे चार तरीके के होते हैं इस चैप्टर में जो बताए गए हैं। सबसे पहला होता है बच्चों हॉरिजॉन्टल। हॉरिजॉन्टल में ये लेटी हुई लाइन बताती है कि भैया ये जो लेवल्स हैं वो तीनों सेम लेवल पे होते हैं, सेम लेवल पे। लेजिस्लेचर जो कि लॉज बनाता है, एग्जीक्यूटिव जो कि लॉज एग्जीक्यूट करता है, जुडिशरी जो फाइनल डिसीजन लेता है। बच्चों कोई भी एक दूसरे को जवाबदेही नहीं है, लेकिन इन सब का काम अलग-अलग डिवाइडेड है और इंटरलिंक्ड है। ये लॉ बनाएगा, ये उस लॉ को एग्जीक्यूट करेगा और ये बताएगा कुछ गलती तो नहीं है। So basically equal distribution of power इसे कहा जाता है। ऑल्सो इस सिस्टम का दूसरा नाम है checks and balances. One marker question आ जाता है, चेक्स एंड बैलेंसेस कहा जाता है इसको, क्योंकि एक दूसरे पे नजर रखता है और बैलेंस बना के रखता है। तो चेक्स एंड बैलेंसेस है हॉरिजॉन्टल। फिर आता है वर्टिकल। वर्टिकल में वी में ऊपर से नीचे आते हैं, तो यहाँ पे भी powers will be divided from upper level to lower level. Upper level to lower level मतलब central level, state level and local level. अब यहाँ पे ऑब्वियसली बात है, लोकल इसकी सबऑर्डिनेट है और ये इसकी सबऑर्डिनेट है। बेसिकली स्टेट और लोकल दोनों सेंट्रल की सबऑर्डिनेट्स हैं। तो यहाँ पे सबऑर्डिनेशन का खेल खेला जाता है और यहाँ पे अलग-अलग लेवल्स में डिवाइडेड होते हैं। इस फॉर्म ऑफ पावर शेयरिंग को फेडरलिज्म भी कहा, कहते हैं, जो आप अगले चैप्टर में पढ़ोगे। फेडरल सिस्टम कहा जाता है इसको। फेडरल सिस्टम में power top level to lower level तक डिवाइडेड होती है। Further decentralisation of power by organisation, upper level से लोअर लेवल, पंचायत तक जाती है ये डिस्ट्रीब्यूशन। ऑल्सो बच्चों अलग-अलग सोशल ग्रुप्स में भी पावर को डिवाइड किया गया है, जैसे कि वीकर सेक्शन को काफी ज्यादा बेनिफिट दिया गया है। ऑल्सो रिजर्व्ड कॉन्स्टिट्यूएंसीज बनाई गई है S C, S T, O B Cs के लिए। साथ ही साथ स्पेशल कंसेशंस दिए गए हैं जो भी यू नो कम नंबर में रिलीजियस लोग हैं या कम नंबर में लैंग्वेज बोलने वाले लोग हैं, उनको कुछ बेनिफिट दिए गए हैं by the government, by the सरकार। Last is pressure groups and political parties. तो बच्चों पॉलिटिकल पार्टीज में भी अलग-अलग सोशल ग्रुप्स के लोग होते हैं और साथ ही साथ प्रेशर ग्रुप्स भी पाए जाते हैं। प्रेशर ग्रुप्स वो ग्रुप्स होते हैं जो लोगों की डिमांड्स को सुन के गवर्नमेंट पे करते हैं प्रेशराइज, और ये बनाते हैं अलायंस और कोलेशन का सिस्टम। अलायंस मतलब इलेक्शन होने से पहले ग्रुप बनाना ताकि आपको नंबर ऑफ वोट्स बढ़ जाए, और इलेक्शंस होने के बाद, रिजल्ट आने के बाद सेंट्रल पे एक पावर, लोकल पे दूसरी पावर, दोनों आपस में अलग-अलग है, ये कोलेशन बना के देश को चला रही है। ठीक है। Interest groups also share power through participation in government committees, और बेसिकली ये लोग गवर्नमेंट के डिसीजंस पे इन्फ्लुएंस भी डालते हैं, दबाव भी डालते हैं। So this was your power sharing chapter, complete summary of power sharing chapter. मेरे एक्सपर्टीज से ये चार क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस है। पहला, why power sharing is desirable. यहाँ पे आप मॉरल एंड प्रूडेंशियल रीजंस इसके लिखेंगे, ठीक है। फिर आता है बच्चों different forms of power sharing. अगर ये पाँच नंबर का आता है तो आपको चारों फॉर्म्स बता रही होंगी, हॉरिजॉन्टल वाली, वर्टिकल वाली, सोशल ग्रुप्स वाली, प्रेशर ग्रुप्स वाली। एक और बात बच्चों, कोशिश करिएगा अगर समय मिलता है तो इस वाले क्वेश्चन में फ्लो चार्ट बनाइएगा, हॉरिजॉन्टल का, वर्टिकल का, अच्छा लगता है। अकोमोडेशन इन बेल्जियम में चार जो आपके पॉइंटर्स थे वो आप बताएँगे, जिसके अंदर formation of community government, more power to state government, separate government बनाई गई। Last is principles of majoritarianism, जो कि एक्ट ऑफ 1956 है। ये चार सवाल इस चैप्टर के बहुत अच्छे और रिपीटेड हैं। मैम इसके आंसर्स कहाँ मिलेंगे? आप Telegram पे जाइए, हमारे science and fun 9 10th 11th के पावर शेयरिंग की पीपीटी सर्च कीजिए, आपको एंड में इसके आंसर्स मिल जाएँगे, क्वेश्चन आंसर्स। हर एक चैप्टर की पर्टिकुलर पीपीटी के एंड में मैंने पीवाईक्यूज लगाए हुए हैं, ताकि मेरे बच्चे ये ना कहें मैम हमारे पास किताब नहीं है, मैम हमारे पास कोई सोर्स नहीं है, तो आपको ये चारों क्वेश्चन मेरी पीपीटी में मिल जाएँगे। क्लियर? तो भैया पंद्रह मिनट में हमने पावर शेयरिंग खत्म कर दिया है। अब हम चलते हैं अपने दूसरे चैप्टर की तरफ, जो कि है फेडरलिज्म। अब हम बात करेंगे फेडरलिज्म। देखिए बच्चों, मैं हमेशा प्रेफर करती हूँ पावर शेयरिंग और फेडरलिज्म एक साथ पढ़ाने के लिए। बाय चांस मुझे ये मौका मिल गया कि मैं ये एक साथ पढ़ाऊं। तो फेडरलिज्म क्या होता है? फेडरलिज्म मैंने अभी आपको बताया, ये भी इसका मतलब भी क्या होता है? Division of power.
लेकिन यहाँ पे पावर डिवाइडेड होती है top level to lower level, top level to lower level. तो बेसिकली यहाँ पे vertical division of power sharing की बात की जाएगी। तो भैया फेडरलिज्म में दो लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट पाई जाती है, क्योंकि 1992 से पहले ओरिजिनली सिर्फ दो टायर ऑफ गवर्नमेंट थी। असर्शन रीजन आ सकता है इसके ऊपर और ये बात सत्य है। 1992 के बाद कॉन्स्टिट्यूशन में लोकल गवर्नमेंट का जिक्र किया गया, उससे पहले नहीं किया गया था। टू लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट थी, सेंट्रल और state. Government for the entire country responsible for subjects of common nation. Basically central government उन सारी बातों पे जवाबदेही थी जो भी पूरे देश के इंटरेस्ट को लागू करती है। स्टेट गवर्नमेंट संभालेगी स्टेट को। Both sets of government enjoy powers independent of each other. आपस में एक दूसरे को संभालेंगे। सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट के बीच में आके नहीं कुछ भी बोलेगी, नहीं बीच में इंटरवीन करेगी। So unitary form of government is basically एक ऐसी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है, फेडरल में multiple levels of government, unitary में एक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है। फेडरल में टॉप लेवल होता है, यूनिटरी में सिंगल ही लेवल है, तो एक वही हो गया जवाबदेही। फेडरल में सबॉर्डिनेट्स होते हैं, लेकिन यहाँ पे अगेन कोई सबॉर्डिनेट है ही नहीं, तो यहाँ एक लेवल होता है। जो सब यूनिट्स होती हैं वो बेसिकली इनके सबॉर्डिनेट ही हैं। वहाँ पे फेडरल में पावर्स अलग-अलग हैं, लेकिन यहाँ पे जो भी और डिविजन्स हैं वो उनके अंडर आती हैं, उनके अंडर काम करती हैं। Okay, features of federalism is a very important topic. Features आ जाते हैं एग्जाम में, मैंने लास्ट में दिए भी हैं आपको। बेटा दो या दो से ज्यादा लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट होती है। हर एक टायर के पास अपनी लीगल अथॉरिटी होती है। हर टायर ऑफ गवर्नमेंट जो है वो authority of India, government of India के द्वारा ऑथराइज्ड है। Provision of the constitution can be changed only with the consent of both the houses, Lok Sabha and Rajya Sabha. कोई भी एक इंसान चेंज नहीं कर सकता है, दोनों लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट को चेंज करने के लिए मनाना पड़ेगा, पूछना पड़ेगा। कोर्ट्स के पास अपनी अथॉरिटी होती है। अगर कोई भी डिस्प्यूट हो जाए लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट में तो जज, सुप्रीम कोर्ट का जज ही इस पे डिसीजन लेगा। Both the levels of government enjoy finance autonomy, अपने हिसाब से देश चला सकते हैं। साथ ही साथ गवर्नमेंट यूनिटी ऑफ कंट्री को प्रमोट करती है, यूनिटी ऑफ कंट्री को प्रमोट करती है। So this is what the key features of federalism. Now the next topic is coming together federation and holding together federation. Coming together में ये पाँच फिंगर्स साथ में आएँगी और मुट्ठी बना लेंगी, साथ में आएँगी और मुट्ठी बना लेंगी। So this is what coming together. छोटे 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 यूनिट्स आके स्ट्रॉन्ग बनने के लिए मुक्का बन जाते हैं और मुक्का तेज लगता है।
होल्डिंग टुगेदर में ऑलरेडी एक मुक्का है, हर एक का रोल अपना है, पिंकी फिंगर का अलग है, इंडेक्स फिंगर का अलग है, सबका रोल अपना अलग अलग है। ठीक है, क्लियर है? इस तरीके से अगर हम समझेंगे तो याद रहेगा। कमिंग टुगेदर में इंडिपेंडेंट स्टेट साथ में आते हैं, छोटे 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 यूनिट साथ में आते हैं और बड़ी यूनिट बना लेते हैं। They pull up their sovereignty but retain their identity. Identity नहीं भूलते। Powers are equally divided between centre and state. Examples हैं USA, Switzerland, Australia. One marker में ये बेटा बहुत बार आता है, इनमें से कौन सा होल्डिंग टुगेदर का एग्जाम्पल है या नहीं है, ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं। तो कमिंग टुगेदर में यूएसए है, स्विट्जरलैंड है, ऑस्ट्रेलिया है। होल्डिंग टुगेदर में मैंने आपको बताया ऑलरेडी एक मुट्ठी है, ऑलरेडी एक लार्ज कंट्री है जिसने पावर्स को क्या कर दिया बच्चों, डिवाइड कर दिया अपने सब यूनिट्स में, पावर डिवाइड कर दी है। सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ पे ज्यादा पावरफुल होती है, जैसे कि India, Spain, Belgium. India, Spain, Belgium. India इसका बहुत बड़ा एग्जाम्पल है। India is a vast country, अलग अलग स्टेट बना रखी है, लेकिन central government is the most powerful institution of the nation. अब है इंडियन फेडरल सिस्टम के फीचर्स की बात कर लेते हैं। पावर जो है वो डिवाइडेड है ऑब्वियसली। अब इसके अंदर क्या किया गया ताकि कोई लड़ाइयां ना हो, लिस्ट बना दी गई कि भैया तू क्या करेगा, मैं क्या करूंगा, यहां से पैसा आएगा कौन रखेगा, लड़ाइयां हो जाएंगी क्योंकि मल्टीपल पार्टी सिस्टम है ना, मल्टी पार्टी सिस्टम है हमारे यहाँ पे, तो लड़ाइयां हो जाएंगी, यूनियन वाला लड़ेगा, स्टेट वाला लड़ेगा, सेंटर वाला लड़ेगा, तो वो लड़ाई ना हो इसीलिए क्या कर दिया गया, लिस्ट बना दी गई, सब्जेक्ट्स डाल दिए गए नेशनल इंपॉर्टेंस के, जैसे कि डिफेंस, फॉरेन अफेयर्स, करेंसी, ये सब आ गया यूनियन लिस्ट में। स्टेट लिस्ट में क्या क्या आ गया, स्टेट इंपॉर्टेंस की चीजें जैसे कि trade and commerce, police, agriculture and irrigation, ये भी वन मार्क करके आते हैं। साथ ही साथ कॉन्करेंट लिस्ट में क्या आ गया, कॉमन इंटरेस्ट की चीजें। कॉमन इंटरेस्ट में क्या आ गया बच्चों, एजुकेशन, मैरिज, अडॉप्शन, जो पता ही नहीं सेंट्रल में जाए या स्टेट में जाए। इसके बाद लास्ट आ गया रेजिडुअरी। रेजिडुअरी में एक ऐसे सब्जेक्ट्स आते हैं जो अभी अभी आए हैं, संविधान में नहीं लिखे गए हैं, जैसे कि आईटी सेक्टर, कम्युनिकेशन, ये नए नए ताजे ताजी कली खली है, तो हमें इस ताजी ताजी कली का नहीं पता कि कहाँ डालें, तो कॉम-, अभी तक सरकार ने इसे संविधान में नहीं डाला है, तो ये रेजिडुअरी बची कुची लिस्ट में आ जाता है। अब फाइनल डिसीजन कौन कहाँ लेता है, देखो यार यूनियन लिस्ट में तो सेंट्रल गवर्नमेंट ही लेगी, ऑब्वियसली बात है, सेंट्रल गवर्नमेंट ही लेगी यहाँ पे तो यूनियन गवर्नमेंट, यहाँ पे लेगी स्टेट गवर्नमेंट, ऑब्वियसली बात है। कॉन्करेंट में कौन लेगी, दोनों, लेकिन अगर क्रॉस हो जाए तो यूनियन, सेम रेजिडुअरी में यूनियन।
अब बात करते हैं संविधान में आए चेंजेस के बारे में। देखिए, अगर चेंजेस लेके आने हैं तो पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस से पूछना पड़ेगा और टू थर्ड मेजोरिटी चाहिए होगी अगर कोई भी चेंज लेके आना है तो। साथ ही साथ लेजिस्लेटिव के लेवल पे भी at least half of the total states मानने चाहिए। लेजिस्लेटिव मतलब यहाँ पे राज्यसभा की बात हो रही है, यहाँ पे राज्यसभा की बात हो रही है और यहाँ पे लोकसभा की बेसिकली बात हो रही है, टू थर्ड वाली, टू थर्ड और हाफ ऑफ द स्टेट। जुडिशरी का रोल क्या है? एम्पायर ऑफ द नेशन है बच्चों, जो भी मानेगा, जो भी कहेगा मानना पड़ेगा लोगों को। Allocation of resources, both the sets of government have the authority to raise resources. साथ ही साथ दोनों के दोनों सेट्स ऑफ गवर्नमेंट जो होंगे वो संविधान से जुड़े रहेंगे और बात मानेंगे। सेट्स ऑफ गवर्नमेंट मतलब central and state. Central is more powerful, residuary power भी सेंटर के हाथ में आती है, ये हमने अभी अभी आपको बता ही दिया, बची कुची पावर। फेडरलिज्म हमारे देश में कैसे प्रैक्टिस किया जाता है? तो बच्चों इसके ना तीन मेजर टेस्ट होते हैं। एक होता है linguistic states, how India is a federal country अगर आ जाए तो भी आप इसमें ये लिख सकते हैं। दूसरा होता है लैंग्वेज पॉलिसी और तीसरा होता है सेंटर स्टेट रिलेशन। तो यहाँ पे क्रिएशन ऑफ स्टेट्स में कुछ स्टेट्स ऐसे क्रिएट किए गए हैं इंडिपेंडेंस के बाद जो कि बेसिस ऑफ लैंग्वेज पे बनाए गए हैं, जैसे कि पंजाब, झारखंड, जो अलग-अलग कल्चर, geography और लैंग्वेज को दर्शाते हैं। दूसरा आता है लैंग्वेज पॉलिसी। आपको पता है हमारे भारत देश की कोई भी बच्चों, कोई भी नेशनल लैंग्वेज नहीं है। ऑफिशियल लैंग्वेज हिंदी और इंग्लिश दोनों की दोनों है। स्केड्यूल्ड लैंग्वेजेस 22 हैं, हिंदी के अलावा 21 और, और इंग्लिश का भी यूज किया जाएगा ऑफिशियल पर्पसेस के लिए। सेंटर स्टेट रिलेशन के अकॉर्डिंग सेंट्रल लेवल पे बैठी हुई सरकार और स्टेट लेवल पे बैठी हुई सरकार के बीच में एक रिश्ता होना चाहिए और वो रिश्ता लोगों की समझ में आना चाहिए, यानी कि इन लोगों को मिल के देश चलाना चाहिए। मैं हमेशा सेंटर स्टेट में निब्बा निब्बी माता पिता का एग्जाम्पल देती हूँ कि बच्चों अगर माता पिता में लड़ाई होगी तो बच्चे उसका फायदा उठाएँगे, तो बच्चे फायदा ना उठाएँ इसलिए माँ बाप को प्यार से रहना चाहिए और यहाँ पे सेंटर स्टेट को भी प्यार से रहना चाहिए, तभी देश उनकी बात सुनेगा, देश उनकी बात मानेगा। तो बेटा जी यहाँ पे ये लोग बात करते हैं agreement to live together and mutual trust की। दो बेसिस हैं बच्चों, म्यूचुअल ट्रस्ट और अग्रीमेंट टू लिव टुगेदर, साथ मरने जीने का वादा।
Now decentralisation biggest revolution in 1992, third tier of government लेके आया गया, लोकल लेवल गवर्नमेंट लेके आया गया, लोगों से क्लोजली बातचीत करने के लिए, डिस्कशन करने के लिए। अब जब ये आया बच्चों, तो इसके बाद इनके लिए कुछ अमेंडमेंट्स भी आई, जैसे कि, जैसे कि स्टेट और सेंट्रल के लिए यू नो, uh, रेगुलर इलेक्शंस होते हैं, लोकल के लिए भी रेगुलर इलेक्शंस होंगे। स्टेट कमीशन इनको देखेगी, इनको अलॉट करेगी। रिजर्व सीट रखी जाएँगी विमेन के लिए, लोकल लेवल पे रिजर्व सीट्स हैं विमेन के लिए, बाकी कहीं भी नहीं है। साथ ही साथ पंचायत म्यूनिसिपैलिटीज बनाई जाएँगी, panchayat in villages and urban areas में म्यूनिसिपैलिटीज, और ये सब ऑर्गेनाइज किया जाएगा स्टेट्स के द्वारा, स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा। नो रेगुलर इलेक्शंस वर कंडक्टेड, लेकिन यहाँ पे अमेंडमेंट में क्या होगा, रेगुलर इलेक्शन लाए जाएँगे। रिसोर्सेज जो है स्टेट गवर्नमेंट लोकल गवर्नमेंट के साथ क्या करेगी, शेयर करेगी, उनके साथ शेयर करेगी। पॉलिसी क्या हो गई, रेगुलर इलेक्शंस लाए जाएँगे, सीट्स रिजर्व की जाएँगी S C S T OBC women के लिए, 1/3 सीट्स विमेन के लिए। Setting up of independent state election commission लाई जाएगी लोकल इलेक्शंस को देखरेख के लिए। साथ ही साथ पावर और रेवेन्यू शेयर करेंगे स्टेट गवर्नमेंट लोकल गवर्नमेंट के साथ। तो बेसिकली लोकल गवर्नमेंट समझ लीजिए स्टेट गवर्नमेंट का बच्चा हो गया, उसको पूरा संभालना पड़ेगा, देख रेख करनी पड़ेगी, ये उसकी ड्यूटी है। अब मेन फीचर्स पढ़ लेते हैं, बच्चे हमेशा कंफ्यूज रहते हैं, मैम ग्राम पंचायत समझ नहीं आता, जिला परिषद समझ नहीं आता। आओ देखते हैं ग्राम सभा क्या होती है। सारे एडल्ट वोटर्स जो होंगे वो सारे मेंबर्स होंगे उसके। एनुअल बजट ग्राम पंचायत डिटरमाइन करेगी विलेज की। ग्राम पंचायत इलेक्ट किया जाएगा एंड ग्राम पंचायत के ऊपर लोग रिव्यूज भी देंगे। ग्राम पंचायत में आते हैं मेंबर्स और उनके सरपंच, साथ ही साथ ये सुपरवाइज किया जाता है ग्राम पंचायत के द्वारा। तो पंचायत इज अंडर हुम, ग्राम पंचायत। अब सारी पंचायत समिति जो मिलके क्या बना देंगी, ब्लॉक मंडल या ब्लॉक लेवल, इनको ग्रुप कर दिया जाएगा और ये सारे मेंबर्स इलेक्ट किए जाएँगे ग्राम पंचायत के द्वारा ही। अब बनता है जिला परिषद, जिला परिषद आ जाता है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। देखिए पंचायत मिलके बना रही है ब्लॉक और मंडल, ब्लॉक और मंडल मिलके बना रहे हैं जिला परिषद। एक यू नो लाइन बनी हुई है। जिला परिषद में लोकसभा के मेंबर्स भी होते हैं जिन्हें एमएलएस कहा जाता है और एमपीज भी होते हैं। Local level of government bodies urban areas में अगर देखें तो बच्चों मैंने तो ऐसे याद दिलाया है, एमसी है मेयर, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का हेड है मेयर, म्यूनिसिपैलिटी है एमसी। ध्यान एकदम स्वच्छ रखना है।
म्यूनिसिपैलिटी का हेड है म्यूनिसिपल चेयरपर्सन। कभी नहीं भूलोगे, मान जाओ मेरी बात, एमसी है मेयर, याद कर लो, यानी कि म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का हेड है mayor. This is the trick. So yes, ये आपको बता रखा है यहाँ पे। देन आ जाता है working of local bodies, democracy में काम करती है। कहा जाता है बच्चों, थोड़े थोड़े प्रॉज एंड कॉन्स देखे जा रहे हैं। कॉन्स की बात करें, रेगुलर इलेक्शंस नहीं होते हैं, रिसोर्सेज इनके साथ शेयर नहीं किया जाता है, जिसकी वजह से इन लोगों की लाइफ में काफ़ी हर्डल्स हैं और लोग फिर गालियाँ एमसीडी को ही देते हैं, लेकिन यहाँ पे लैक कर जाती है state government. So this was your federalism chapter. Let's talk about इसके रिपीटेड क्वेश्चन कौन-कौन से हैं। की फीचर्स ऑफ फेडरलिज्म, कोई भी पांच आप याद कर सकते हैं, मेमोराइज कर सकते हैं। Difference between coming together and federal और यूनिटरी गवर्नमेंट, वेरी इंपॉर्टेंट। ये वाला काफी अच्छा इंपॉर्टेंट है, दो नंबर में इसकी वेटेज बनती है, टू मार्क्स के अकॉर्डिंग ये आने के बहुत बहुत चांसेस भी हैं। स्टेप्स वर टेकन इन 1992। अभी एक बच्चे का लैंसर्स कॉन्वेंट का अभी अभी पेपर दे के गया है, कहाँ पड़ा है ये रहा मेरे हाथ में, अभी अभी वो दे के गया है, पेपर दे के आया था, पड़ोस में ही रहता, दिखाने आया था। क्वेश्चन तीन नंबर में आया हुआ है यही वाला, अमेंडमेंट्स क्या थे, तो ये आपको अभी अभी जो बताए मैंने लोकल बॉडीज वाले। ये दोनों क्वेश्चन के आंसर सेम है। लिंग्विस्टिक स्टेट्स, देखिए कई बार होता है इंडिया एक फेडरल कंट्री कैसे है, यहाँ पे आप तीन तो टेस्ट बताएंगे, लैंग्वेज पॉलिसी, लिंग्विस्टिक स्टेट्स और साथ ही साथ सेंटर स्टेट रिलेशन। उसके बाद आप इसके अंदर दो फीचर्स बता देंगे फेडरलिज्म के, तो ये पांच नंबर का बन जाएगा। दो फीचर्स ऐड ऑन कर देंगे कि कैसे इंडिया एक फेडरल कंट्री है। So that's all for federalism. हमारा फेडरलिज्म चैप्टर भी खत्म हो गया है। अब हम बढ़ेंगे किसकी तरफ, जेंडर रिलीजन की तरफ, जेंडर रिलीजन एंड कास्ट की तरफ। तो बच्चों शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के। जेंडर रिलीजन एंड कास्ट का मतलब क्या होता है? जेंडर का मतलब लिंग, लिंग। रिलीजन का मतलब हिंदी में क्या कहते हैं यार रिलीजन को, कमेंट्स में बताना। कास्ट का मतलब जाति, ठीक है, लिंग डैश जाति, मतलब लिंग रिलीजन जाति, रिलीजन धर्म, धर्म मेरे को आ गया याद, धर्म। लिंग, धर्म और जाति के बारे में हम यहाँ बात करेंगे। और चैप्टर में बड़े ही प्यार से इन लोगों को तीनों को डिवाइड किया गया है। पहले हम जेंडर के बारे में पढ़ेंगे। जेंडर डिवीजन क्या होता है? जेंडर डिवीजन का मतलब होता है ये एक हायरार्किकल सोशल डिवीजन है। लोगों ने दिमाग में सोच लिया है कि घर के काम करने के लिए बनी हुई है औरत और बाहर के काम करने के लिए बनी हुई है, बना हुआ है आदमी। औरतों ने तो बाहर का काम करना शुरू कर दिया है, लेकिन अभी भी कई घरों में आदमी तो प्लेट भी उठा के नहीं रख सकता, क्योंकि अगर उठाएगा तो सासू माँ या ससुर बहू को बड़ी ही गंदी निगाह से देखेंगे, टॉर्चर भरी निगाह से, तुझे शर्म नहीं आ रही तेरा पति प्लेट उठा रहा है, ऐसी वाली निगाह से। तो अभी भी ये चीज़ प्रिवेल करती है। बहुत घरों में अभी भी घूंघट डाले जाते हैं औरतों के द्वारा, ठीक है, उनके रिचुअल है, मैं कुछ भी उस पर बोल नहीं सकती हूँ, लेकिन यस, जैसे जैसे ज़माना एडवांस हो रहा है इन चीज़ों में धीरे धीरे चेंज आएगा, बदलाव आएगा। इस चैप्टर का कंप्लीट जो वन शॉट मैंने डाला है वहाँ पे आप मल्टीपल एग्जाम्पल्स मेरे देखेंगे, जहाँ मैंने आपको बहुत ही बर्थडे पार्टी का एग्जाम्पल, घर में काम ना करने का एग्जाम्पल, करने का एग्जाम्पल दिए हुए हैं, वो आप कंप्लीट वन शॉट में देखेंगे। यहाँ मैं एग्जाम्पल देने लगी तो ये चैप्टर तो मैं दो घंटे भी पढ़ा सकती हूँ, ये इतना एग्जाम्पल फुल चैप्टर है। लेकिन क्योंकि हम यहाँ पर रिविजन कर रहे हैं तो हम चलेंगे सिर्फ और सिर्फ किताबी भाषा पे। ये कंसीडर किया जाता है एक नेचुरल और अनचेंजेबल चीज, इट इज नॉट बायोलॉजिकल। देखिए बायोलॉजिकल क्या होता है? बायोलॉजिकल मतलब जो भगवान ने की है, वो तो सेक्स डिवीजन है, वो तो सेक्स डिवीजन है। जेंडर डिवीजन किया जाता है हम लोगों के द्वारा, लड़का ये कर सकता है, लड़की ये नहीं कर सकती है, ये हम कर रहे हैं। सेक्सुअल डिवीजन को कोई चेंज नहीं कर सकता, वो तो भगवान की देन है। मतलब आजकल scientifically we can change, medically we can change. In short stereotypes के ऊपर ये बेस्ड होती है। सेक्सुअल डिवीजन ऑफ लेबर एक ऐसी सिस्टम जहाँ पे घर का काम औरतें या डोमेस्टिक वर्क भी अगर करवाएँगी तो औरतें करवा रही होंगी। साथ ही साथ it is implied by minimum role in politics, women नहीं रोल प्ले करती हैं अच्छा। ऑर्गेनाइजेशनल मूवमेंट जो होंगी वो विमेन के लिए जो होंगी वो इक्वल राइट्स लेके आएँगी कहा जाता है। Beginning of feminist movement, feminist movement एक ऐसी मूवमेंट्स होती हैं जहाँ पे औरतों और आदमियों के लिए इक्वल राइट्स लेके आए जाएँगे कहा जाता है। Feminist who believes in equality. ये क्वेश्चन आ जाता है कि विमेन का क्या रोल है, लास्ट में मैंने दिया इंडियन सोसाइटी में। तो बेटा जी लिटरेसी रेट बहुत ही कम है, चौवन परसेंट है सेवेंटी सिक्स परसेंट के कंपैरिजन में। विमेन जो है वो हाईली पेड जॉब्स कम करती हैं आदमियों से। अनइक्वल वेजेज है, सेम काम कर रहे हैं लेकिन औरतों को कम पैसा मिल रहा है और आदमियों को ज्यादा पैसा मिल रहा है। गर्ल चाइल्ड रेशियो कम है, सेक्स रेशियो में डिफ्रेंसिएशन है। साथ ही साथ हरासमेंट, एक्सप्लॉयटेशन, वायलेंस औरतों के प्रति ज्यादा किया जाता है। ऑल ऑल दो बेटा समाज बहुत बदल रहा है, हरासमेंट, एक्सप्लॉयटेशन, डोमेस्टिक वायलेंस अब आदमियों के साथ भी भर चढ़ के की जाती है। मैंने अभी अपना टेडेक्स दिया था और वहां मैंने इसी बारे में बात भी किया था और यही चीज मैं आपसे भी कहूँगी। किताबी भाषा कहती है औरतों के साथ बहुत जुल्म किए जाते हैं और किए जाते भी थे, लेकिन अब ये जमाना बदल रहा है तो और आदमियों के साथ भी बहुत होता है जो किताबें नहीं लिखती हैं। ये सैड ट्रूथ है, सैड रियलिटी है कि नहीं लिखती हैं, और आप भी नहीं लिखेंगे एग्जाम में। हमें औरतों के ऊपर ही लाइमलाइट डालनी है। पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन में इनका बहुत ही कम है, पाँच परसेंट है स्टेट असेंबलीज में और सिर्फ बारह परसेंट है लोकसभा में। A bill demanding one third seats in Lok Sabha, although बेटा ये क्लियर हो चुका है लेकिन अभी किताबों में अपडेट नहीं किया गया है। अभी किताबों के अकॉर्डिंग विमेन को रिजर्व सीट सिर्फ और सिर्फ लोकल लेवल पे मिली हुई है। Granting of one third seats to women in local government bodies is accepted. Social differences religious basis पे, अब ये कास्ट के बारे में, सॉरी जेंडर के बारे में था। जेंडर के टॉपिक में से सिर्फ यही आ जाता है कि विमेन्स के साथ क्या-क्या डिस्क्रिमिनेशन किए जाते हैं, या कंटेम्प्रेरी इंडिया में, अ, अभी भी, अ, जेंडर डिवीजन होता है क्या, या फेमिनिस्ट मूवमेंट के बारे में आ जाता है, तो ये चीज़ें थोड़ी बहुत आ जाती हैं, अदरवाइज तो जेंडर से बस यही बनता है। मतलब अब बात करते हैं रिलीजन के बेसिस पे। गांधी जी ने कहा statement, politics can never be separated from religion. बेटा जी, पॉलिटिक्स में कहीं ना कहीं कैसे ना कैसे रिलीजन बीच में घुस ही जाता है। सेम रिलीजन वाले लोग एक दूसरे की रिलीजन पे, यू नो, अपने रिलीजन के बेसिस पे वोट्स मांगना, रिलीजन के बेसिस पे काम करना, रिलीजन के बेसिस पे, अ, अपनी, अ, पॉलिटिकल पार्टी बनाना, ये सब कॉमन है, ये नहीं हट सकता, ये बिल्कुल भी नहीं हट सकता है। So basically victimization of minorities, discrimination against women by all religion, ये सब तो कॉमन चीजें हैं। और इसी के बेसिस पे कंसेप्ट आता है कम्युनलिज्म। कम्युनलिज्म एक ऐसी सिचुएशन है जहां पे, जहां पे one religion is pitted against another, एक रिलीजन को नीचा और दूसरे रिलीजन को ऊंचा समझा जाता है। इसके तहत demand of the religious community is formed in opposition to another. वो कहता है मेरा रिलीजन ऊपर है, तेरा रिलीजन नीचे है, इसे कम्युनलिज्म कहा जाता है। और कम्युनलिज्म क्या फॉर्म लेता है बच्चों? या तो वो लेके आता है रायट्स, लड़ाइयां, झगड़े, या वो लेके आता है मैसेकर, मारकाट। ये दो क्या कहते हैं रिजल्ट्स हैं कम्युनलिज्म के। कम्युनल पॉलिटिक्स ने डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स को रिप्लेस कर दिया है। रिलीजन के बेसिस पे पॉलिटिक्स में बहुत खेला जाता है, रिलीजन के बेसिस पे वोट्स मांगे जाते हैं, सिमिलर बातें हर जगह की जा रही हैं। आइए देखते हैं। Religious prejudice, stereotypes and beliefs, the superiority of one religion, अपने रिलीजन को ऊपर लेके आना, efforts by the majority religious communities to dominate politics and religious minorities. कोशिश की जाती है पूरी की पूरी पॉलिटिकल पार्टी में एक ही रिलीजन चले, कोशिश की जाती हर जगह उनका ही रिलीजन प्रिवेलेंट हो। Political mobilization on religious grounds by use of sacred symbols, emotional appeals, भगवान के नाम पे। आपको पता है पहले तो लोग जो है ना वो अपने प्रोडक्ट्स की एडवर्टीजमेंट भी भगवान के उस पे करते थे। अ, अगर आप देखो एक ना ग्राइप वाटर आता है बच्चों के लिए, दांत निकाल रहे होते हैं ना जब बच्चे, तो उस पर कृष्ण जी की फोटो बनी हुई है। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जहाँ भगवान की फोटो लगी होती थी कि लोग रिलीजियस बेसिस पे, भगवान के बेसिस पे वो चीज खरीद लेंगे, और ऐसा होता भी था। लेकिन outbreak of violence, riots, massacre, ये सब कॉमन है कम्युनलिज्म में। इंडिया एक सेक्युलर स्टेट है, ये भी क्वेश्चन आ सकता है टू मार्कर में। कैसे है भैया, हाउ, हाउ कैसे है? हमारे देश में कोई भी ऑफिशियल लैंग्वेज नहीं है, हमारे यहाँ कोई भी रिलीजन प्रोफेस करने की पूरी आज़ादी है। आप हिंदू पैदा हुए हो, आप क्रिश्चियनिटी अपना सकते हो, आप मुस्लिम बन सकते हो, आपके पास पूरी आज़ादी है। Prohibition of discrimination on the grounds of religion, religion के बेसिस पे कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेगा, ना ही सरकार बीच में घुस के बोलेगी रिलीजियस मैटर्स में, सरकार भी नहीं बोल सकती है। क्लियर?
Features of caste system in India. अब आता है आपका last topic gender religion and caste का, और वो है कास्ट सिस्टम। एक क्वेश्चन आता है कि अभी भी कास्ट इनइक्वालिटी कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड से नहीं गई है। बेटा हेरिडेटरी है, इंटरकास्ट मैरिजेस अभी भी बहुत जगहों पे नहीं की जाती है, डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है, अनटचेबिलिटी फॉलो की जाती है, ये छोटी जात का है ऐसा बोला जाता है। सोशल रिफॉर्मर जैसे कि ज्योतिबा फुले, इन्होंने कास्टलेस सोसाइटी के ऊपर किताबें भी लिखी, प्रिंट कल्चर में आपने पढ़ा है, गुलामगिरी लिखी गई है, छोटे बड़े का सवाल लिखा गया है, ये सारी किताबें इन कास्ट डिस्क्रिमिनेशन के ऊपर ही लिखी गई है। कास्ट स्ट्रक्चर को चेंज कैसे किया जा रहा है? अर्बनाइजेशन हो रही है, लोग अब पढ़े लिखे हो रहे हैं, लोग काम धंधे के लिए इधर उधर जाते हैं, साथ ही साथ weakening of the position of zamindar, तो लोगों में अब समझदारी आ रही है, चेंज आ रहा है। आज हम लोग कूड़े वाले को यू नो ऐसे नहीं समझते, हम अपनी मेड को उन्हीं बर्तनों में खाने देते हैं जिसमें हम खाते हैं, वही गिलास यूज करने देते हैं, लेकिन कुछ घरों में अभी भी ये है। लेकिन धीरे धीरे माना जाता है लिटरेसी रेट बढ़ रहा है तो ये चीजें चेंज हो जाएँगी। बेटा ये बड़ा पुच्ची वाला चैप्टर है, ये आप खुद बना के लिख सकते हो चैप्टर में, खुद बना के, मार्क माय वर्ड्स। आपको लगता है डिफिकल्ट, लेकिन ये चैप्टर पेपर में, बोर्ड एग्जाम में डिफिकल्ट बिल्कुल भी नहीं आता है, बिल्कुल भी नहीं आता। चलिए, कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन को प्रोहिबिट करना है तो बच्चों सबसे पहले क्या करना है, indicators of communication of caste system, यानी कि continuance of marriages within the caste, practice of untouchability, ये कुछ सेगमेंट्स हैं सोसाइटी के जो अभी भी हैं। Upper caste system, lower caste system का होना अभी भी ये एनवायरनमेंट में एग्जिस्ट करता है। अब इस टॉपिक के दो मेजर टॉपिक्स आते हैं, caste in politics and politics in caste. Hindi में अगर देखो कास्ट इन पॉलिटिक्स, पॉलिटिक्स में कास्ट का क्या रोल है, कास्ट क्या करती है पॉलिटिक्स में, तो बच्चों कास्ट क्या करती है, कैंडिडेट्स को कास्ट के बेसिस पे सिलेक्ट करना, कास्ट के बेसिस पे वोट्स को मांगना, साथ ही साथ कास्ट के बेसिस पर ही एक से दूसरी पार्टी में स्विच करना, इसे कहा जाता है कास्ट इन पॉलिटिक्स, यानी कि कास्ट को ऊपर रखना पॉलिटिक्स में। लेकिन बच्चों ये चीज अभी भी ऐसा होता है कि फॉलो अप नहीं की जाती है। कैसे? अगर ऐसा होता बेटा लोकसभा में एक ही कास्ट के लोग बैठे होते, अगर ऐसा होता बच्चों तो एक ही कास्ट बार बार मेजोरिटी में जीत रही होती, ऐसा होता बच्चों तो नॉमिनेशन यानी कि कैंडिडेट भी सेम कास्ट के लोग बन रहे होते, है ना भाई। साथ ही साथ ये लोग हार ना रहे होते, जीत ही चले जा रहे होते, क्योंकि उनके पास तो सपोर्ट होता। Politics in caste, politics in caste में क्या है, तीन ही पॉइंट्स हैं इसके और ये दो नंबर में आ जाता है।
कि अपनी कास्ट को बड़ा करने के लिए क्या-क्या पॉलिटिक्स खेली जाती है। तो सबसे पहली चीज बच्चों, सब कास्ट को बड़ी कास्ट में इन्वॉल्व कर देना, अपनी कास्ट को सुपीरियर दिखाने के लिए। कोलेशन बना देना, छोटी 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 कास्ट क्या कर रही है, अपना कोलेशन बना रही है बिगर कास्ट बनने के लिए। फॉरवर्ड और बैकवर्ड सेक्शन बना दिया। अब ये नहीं है तू चौहान है या तू पंडित है या तू क्या है, अब क्या कर दिया, backward caste and forward caste, दो मेजर कास्ट ग्रुप बन गए ताकि अपने आप को बड़ा किया जाए। तो अपने आप को बड़ा करने के लिए कास्ट में क्या खेली जाती है, पॉलिटिक्स खेली जाती है। And this is what this topic says and that's how हमारा जेंडर, रिलीजन एंड कास्ट भी पूरा का पूरा खत्म हो चुका है। अब हम बात करेंगे इसके क्वेश्चन की। Women still lag behind men, तो यहाँ पे आप लिटरेसी रेट लिख सकते हो, वेजेस के बारे में लिख सकते हो, domestic work is done by women only and men के द्वारा नहीं, ये लिख सकते हो। कास्ट अलग अलग फॉर्म कैसे ले लेती है बच्चों पॉलिटिक्स में, तो कास्ट के बेसिस पे पॉलिटिक्स में क्या क्या किया जाता है। कम्युनलिज्म और इसके आफ्टर इफेक्ट्स वेरियस फॉर्म में राइट्स एंड मैसेकर आ जाएगा। कास्ट पॉलिटिसाइज कैसे होती है, कास्ट में पॉलिटिक्स का क्या रोल है, लास्ट टॉपिक। देन आ जाएगा सेक्युलरिज्म वाला question, no official religion, state intervene नहीं कर सकती है, कास्ट अभी भी डिसअपियर नहीं हुई है कंटेम्प्रेरी इंडिया से, ये भी क्वेश्चन अभी मैंने आपसे डिस्कस किया। यहाँ पे पॉलिटिक्स इन कास्ट भी आ सकता है। ये कुछ क्वेश्चन है इस चैप्टर के जो काफी रिपीटेटिव हैं। साथ ही साथ एक और क्वेश्चन लिख लीजिए आप, फेमिनिस्ट मूवमेंट के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है दो नंबर में अगर आना हो। दैट्स इट, आप यही क्वेश्चन कर लेंगे तो you will say thank you to me. बेटा ऑब्वियसली बात है लैंग्वेज चेंज हो सकती है, कंसेप्ट अंदर का सार वही रहेगा, यही क्वेश्चंस रहेंगे। पीपीटी कहाँ मिलेगी? पीपीटी मिलेगी आपको बेटा Telegram चैनल पे, तो इसीलिए कृपया मेरे को गालियां ना दे कि मैं अगर स्क्रीनशॉट नहीं लेने दे रही हूँ तो बच्चे कमेंट्स में बाद में लिखते हैं, लेकिन ये Telegram पे आपको पीपीटी मिल जाएगी। जैसे ही आपका लेक्चर आएगा वैसे ही आपको पीपीटी Telegram पे मिल जाएगी। चले आगे, चलिए अब बात करते हैं बच्चों चैप्टर नंबर फाइव पॉलिटिकल पार्टीज के बारे में। पॉलिटिकल पार्टीज का मतलब क्या होता है यार, इसके सिर्फ तीन से चार क्वेश्चंस हैं जो एग्जाम में आने वाले हैं। बस मैं तुमको कह रही हूँ ना, मेरे पे विश्वास कर लेना, अगर कर सकते हो तो, अगर कर सकते हो तो कर लेना, मैं तुमको बताऊंगी इस चैप्टर के खत्म होने पे। सबसे पहले पॉलिटिकल पार्टी का मतलब क्या होता है? पॉलिटिकल पार्टी का मतलब होता है group of individuals that come to contest election. जो इलेक्शंस करने आते हैं उन्हें कहा जाता है political party, group of people who contest elections. अब इनका फॉर्मुलेशन क्या होता है? ये लोग बनाते हैं policies and programmes for the people. साथ ही साथ ये लोग क्या करते हैं, इन पॉलिसीज से सपोर्ट एकत्रित करते हैं लोगों का। एंड इसमें आता है पार्टीजनशिप। पार्टीजनशिप का मतलब होता है a person who is loyal to his और her party. A person, partisan is a person who is loyal to his और हर पार्टी। आज का पेपर क्वेश्चन आता है, कंपोनेंट्स बता दीजिए और उसके फंक्शंस बता दीजिए, 5 नंबर का। कंपोनेंट्स 1 नंबर का, 4 फंक्शन बताने थे। कंपोनेंट्स मतलब leader, active member and follower. ये है 3 components of a political party. 3 components of a political party. Leaders जो लीड कर रहे हैं, एक्टिव मेंबर्स जो इनमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, और इनके फॉलोअर्स, इनको मानने वाले। फंक्शंस ऑफ पॉलिटिकल पार्टी, मैं कह रही हूं इसको तो रट लो, most important question of the chapter and the easiest one, easiest one. Headings बनाएंगे तो मजा आ जाएगा, मैम पप्पी कर देगी आपके पेपर को। सबसे पहली हेडिंग कंटेस्ट इलेक्शंस, इनका काम होता है इलेक्शंस करना। दूसरी heading formulate policies and programmes, policies and programmes बनाते हैं। तीसरी चीज important role in formulation of laws, laws बनाते हैं, मेकिंग लॉज। देन आप लिख सकते हो फॉर्म एंड रन गवर्नमेंट, देश चलाते हैं, भगाते हैं भैया। Role of opposition, opposition party का रोल भी प्ले करते हैं। जो पार्टीज हार जाती हैं उनमें से एक पार्टी जो सेकंड नंबर पे आती है उसको ओपोजिशन पार्टी का रोल दिया जाता है, जिसका मेन काम क्या होता है बच्चों, रूलिंग पार्टी की गलतियां खामियां लोगों के सामने प्रस्तुत करना ताकि वो बेहतर तरीके से काम करे। शेपिंग पब्लिक ओपिनियन, अब जो लोग मांग रहे हैं ऐसे ही थोड़ी परोस के थाल में दे देंगे, वो उन चीजों को मोल्ड करेंगे और मेजॉरिटी ऑफ सेक्शन को जिससे बेनिफिट हो वही रूल लेके आएंगे। साथ ही साथ party response to the needs and demands of the people. So these are the 7 functions of a political party. You have to learn just 5. Just 5. I'm telling you, her pre board में ये क्वेश्चन आया है। अगर ये बोर्ड में नहीं आएगा तो क्या आएगा वो भी मैं बताने वाली हूँ एंड में, वो भी मैं बताने वाली हूँ, बस याद कर लो ये आएगा। Role of political parties in representative democracy, तो यहाँ पे इनका क्या रोल है बेटा, ये लोगों को सपना दिखाते हैं, व्यूज दिखाते हैं अपनी फ्यूचर डेमोक्रेसी का। साथ ही साथ ये लोग हेल्प लेते हैं, अ, एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट बनने के लिए। ये लोग पूरा नजर रखते हैं लोग क्या मांग रहे हैं, लोगों की डिमांड क्या है, लोगों की डिमांड के अकॉर्डिंग उसको फुलफिल करते हैं। अब पार्टी नंबर्स के बेसिस पे वन पार्टी सिस्टम, जिसके अंदर सिर्फ कौन सी पार्टी होती है, एक ही party, no free competition of power, एक ही पार्टी है, कोई कंपटीशन ही नहीं है जीतने के लिए। चाइना में प्रिवेल करती है, कोई प्रिंसिपल्स फॉलो नहीं किए जाते, नाम की पॉलिटिकल पार्टी है, वैसे डिक्टेटरशिप चल रही है क्योंकि एक ही पार्टी है।
टू पार्टी सिस्टम, दो मेजर पार्टीज होती हैं, आपस में लड़ाई लड़ती हैं, जो जीत जाता है वो जीत जाता है, जैसे कि USA and United Kingdom. Multi party system जैसे कि इंडिया में है, मल्टीपल पार्टीज है, टू और मोर गवर्नमेंट है, लड़ती है जीतने के लिए और जीत जाती हैं जिसको जीतना होता है। India is an example of multiple party system. Very important coalition and alliance के बीच में डिफरेंस। कोलेशन का मतलब होता है जब अलग-अलग पार्टीज अलग-अलग लेवल्स पे पार्टीज एक साथ आती है गवर्नमेंट देश चलाने के लिए। सेंट्रल लेवल पे at present Modi ji BJP, state level पे at present Aam Aadmi Party coalition government का एग्जाम्पल है। लेकिन अलायंस क्या होता है? अभी इलेक्शन रिजल्ट नहीं आया है, उससे पहले छोटे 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 छोटी पार्टीज बीजेपी को सपोर्ट करने आ जाती हैं कि जो भी हमारे वोट्स मिलेंगे हमको, हम वो आपको दे देंगे। ये होता है अलायंस। अलायंस में पार्टीज इलेक्शन लड़ती हैं ताकि जिसके पास भी ज्यादा वोट्स एकत्रित हो वो जीत जाए। तो अलायंस में इलेक्शन होने से पहले ग्रुप बनाया जाता है और ये बाद की बात होती है। अब भैया एक पॉलिटिकल पार्टी यानी कि एक कंट्री किस तरीके का सिस्टम अपनाए, one party, two party, multiple party, कैसा अपनाए? तो बेटा जी वो तो कंट्री की नेचर पे डिपेंड करेगा, वहाँ की डिविजन्स पे। जैसे हमारे देश में बहुत कल्चरल और एथनिक डिफरेंसेस हैं, बहुत पॉपुलेशन है, तो हमने मल्टीपल पार्टी सिस्टम लिया। ऐसा थोड़ी है चाइना जिंदगी भर वन पार्टी सिस्टम चलाएगा। आप कहोगे मैम वहां पे तो बहुत ज्यादा पॉपुलेशन है, फिर बेटा वहां की सरकार को लग रहा है काम चल रहा है, अच्छे से चल रहा है, तो वो नहीं बदल रही इस चीज को। वहां नेशनल पीपल्स कांग्रेस से चल रही है, क्वांग वाओ रेनमिन दाई बॉय दिग बॉय पार्लियामेंट चल रहा है, है डेमोक्रेसी, पार्लियामेंट भी है, लेकिन सिंगल पार्टी सिस्टम है, चॉइस नहीं है लोगों के पास। कम्युनिस्ट पार्टी हिस्ट्री क्या है भैया, कैसे चलते आ रहे हो? तो इंडिया एक मल्टी पार्टी सिस्टम है जिसकी वजह से हमारे यहाँ पे बहुत, क्योंकि हमारे यहाँ पे बहुत ज्योग्राफिकल डाइवर्सिटी है। तो क्वेश्चन ऐसे ही आ सकता है घूमते फिरते कि इंडिया में मल्टी पार्टी सिस्टम क्यों है, तो यही कारण है सारे उसके, हमारी हिस्ट्री, हमारे नंबर ऑफ पॉपुलेशन, हमारी एथनिसिटी डिफरेंसेस। अब आते हैं बच्चों नेशनल पार्टीज और स्टेट पार्टीज पे। अब नेशनल पार्टी और स्टेट पार्टी में डिफरेंस भी पूछ सकते हैं कभी-कभी। नेशनल पार्टी में क्या होता है, ये कंट्री वाइड पार्टी होती है, पूरे नेशन की पार्टी होती है। अभी ये कैसे बनती है, इनको एटलीस्ट सिक्स परसेंट वोट्स एकत्रित करने होंगे लोकसभा में और चार सीटें जीतनी होंगी लोकसभा में। छह परसेंट वोट, चार सीटें, वहां छह परसेंट वोट दो सीटें होता है स्टेट में।
2018 में सात रिकॉग्नाइज पार्टी थी नेशनल पार्टी, जैसे कि Bharatiya Janata party, BJP, Indian National Congress और और भी पार्टीज। स्टेट पार्टीज, ये रीजनल पार्टीज है, इनको 6% वोट तो चाहिए लोकसभा में भी, लेजिस्लेटिव असेंबली में भी, लेकिन यहाँ पे दो सीटें चाहिए, वहाँ चार सीटें या दो सीटें। एग्जाम्पल अकाली दल, आम आदमी पार्टी, ये स्टेट पार्टी है, ये नेशनल पार्टी नहीं है, ये सेंट्रल लेवल पे नहीं आ रही है, ये स्टेट पार्टी है। क्लियर? थम्स अप दे दो यार कमेंट्स में यार, और जो भी यार देख रहा है मजे से, मैं पूरी किताब पढ़ाने वाली हूँ, तो लाइक तो बनता है सेशन पे, बनता है ना। और भाई मैं एक बात और बताऊंगी, रेगुलर लाइव सेशन चल रहे हैं हमारे चैनल पे, सुबह शाम सैंपल पेपर्स सब कुछ कर दो यार, मतलब जी जान लगा दो बोर्ड में एकदम, you know restart का बटन दबा दो और पढ़ना शुरू कर दो तेजी से। आप लोगों को पुच्ची ले लोगे आप इस स्लाइड की, एक ही स्लाइड के अंदर, मतलब दो स्लाइड होगी यार, हाँ दो स्लाइड के अंदर आपको सारी पॉलिटिकल पार्टी मिल जाएंगी। मैं आपको बता दूं मैम पॉलिटिकल पार्टी लर्न करनी है, नहीं मिला बच्चा, मैच द फॉलोइंग आएगा इसके ऊपर, वन मार्कर आएगा, या तो सिंबल से मैच करना होगा, या ईयर से मैच करना होगा, या फिलोसफी से मैच करना होगा। All India Trinamool party, Mamata Banerjee leader है, ये इसका सिंबल है, आइडियोलॉजीज ये फेस करता है, क्या जीता ये बता रखा है। आ गया ना मजा। बहुजन समाज पार्टी, कांशीराम जी हैं, हाथी इनका सिंबल है। कौन कौन है भैया दलित ओबीसी के ऊपर देखते हैं, क्वेश्चन आ जाता है यार, कौन सी पार्टी ऐसी है जो दलित को देख रही है? बहुजन समाज पार्टी। दो फीचर्स बता दो, ऐसे पूछ लेते हैं, कौन से ईयर में आई, कौन सा लीडर आई, ये लिख दो। भारतीय जनता पार्टी, बेटा ये था अलायंस भारतीय जनसंघ का। Communist party of India symbol कृषकों के लिए है, फार्मर्स के लिए। Communist party of India Marxist, देखो बेटा ये बनी 1964 में, 1923 में, लेकिन इस पार्टी में आ गई दरार, डाइवोर्स हो गया इसका, डाइवोर्स हो गया और दूसरी शादी कर ली इसने 1964 में, लेकिन रीजन बांट लिया अलग अलग। एक ही पार्टी थी, ये सीपीआई, ये सीपीआई एम। आईएनसी सबसे पुरानी पार्टी है बच्चों, 1885 से चलती आ रही है, अभी तक है। कांग्रेस सेक्युलर डेमोक्रेटिक है, सेंट्रिस्ट पार्टी है, सेक्युलरिज्म वीकर सेक्शन को प्रमोट करना कहती है, बावन सीटें जीती थी। नेशनल कांग्रेस पार्टी 1999 में बनी, ये भी इसका एक, एक डाइवर्जन है, बंटवारा हुआ हुआ है। So these are some of the political parties, one marker में आ जाता है, that's it. Next major five marker is this. अब पता है प्रॉब्लम क्या आ रही है? प्रॉब्लम ये नहीं आ रही, प्रॉब्लम ये आ रही है कि या तो पेपर में ऐसा आएगा कि explain the challenges faced by political party, या आएगा lack of internal democracy is the challenge that is faced by a political party, explain how, पांच नंबर में दे दिया।
लैक ऑफ इंटरनल डेमोक्रेसी में इंटरनली ये लोग क्या करते हैं, सिर्फ अपर लेवल लीडर लोगों के हाथ में ही सिर्फ पावर होती है। No maintenance of membership registered, no conduction of regular elections and meeting नहीं होती। इनसफिशिएंट इंफॉर्मेशन दी जाती है लोअर लेवल पे, भैया नाम भी नहीं पता होता इन लोगों को, तो, तो ये हो गया लैक ऑफ इंटरनल डेमोक्रेसी। अब आता है dynastic succession. Dynastic succession is the second challenge, यानी कि जो पॉलिसीज है वो किसके प्रति फेवराइज करती है, उनके ही मेंबर्स के प्रति, और साथ ही साथ मैनिपुलेशन होता है और अपनी फैमिली मेंबर्स को कोशिश की जाती है पावर में टॉप पोजीशंस पे बार-बार लेके आया जाता है। तीसरा, मनी एंड मसल पावर दिखाते हैं बच्चों, पैसे के दम पे कई बच-, कई लोग वोट्स खींचते हैं, पॉलिसीज अपनाते हैं, खूब पैसा बांटते हैं, support to criminals by the party. तो बेसिकली मनी और मसल पावर यूज करके पार्टीज में इलेक्शंस इलेक्ट करते हैं और जीतने का प्रयास किया जाता है। No meaningful choice to the voters, voters को कोई भी मीनिंगफुल चॉइस नहीं देते। हर पार्टी आती है same same laws same policies बोल के चली जाती है, तो लोगों के पास बिल्कुल भी यू नो अब एक चॉइस नहीं रह जाती है। तो these are the four major challenges formed by a political party. ये तीसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि 5 नंबर में इन तीन में से ही क्वेश्चन आने वाला है रिफॉर्म का, और मैं आया था आज वाले पेपर में इस बच्चे का। रिफॉर्म कैसे करें पार्टीज को, तो बेटा जी क्या स्टेप्स लिए गए, कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट्स की गई ताकि डिफेक्शन ना हो। डिफेक्शन क्या है बच्चों, इसके लिए आया एंटी डिफेक्शन लॉ, जिसके अकॉर्डिंग अगर कोई भी पार्टी मेंबर दूसरी पार्टी को सपोर्ट कर रहा है एक पार्टी में होते हुए, तो उस मेंबर की सीट्स को खारिज कर दिया जाएगा। लोग क्या करते हैं ना, पैसों के लिए, पावर के लिए छुप छुप के दूसरी पार्टी में सारी की सारी इंफॉर्मेशन पहुंचाते हैं, तो इसके लिए लाया गया एंटी डिफेक्शन लॉ। मैंडेटरी कर दिया गया कंटेस्टेंट्स के लिए एफिडेविट फाइल करना कि कोई भी उनके प्रति यू नो एसेट्स कितने हैं, लाइबिलिटीज कितनी है, क्रिमिनल केस पेंडिंग तो नहीं है। कंपल्सन कर दिया कि भैया वो लोग क्या करेंगे, पार्टी इलेक्शंस करेंगे, जिसके तहत हर एक इंसान को अपॉर्चुनिटी मिलेगी। सजेशन दिया गया पॉलिटिकल पार्टी काम कैसे करें, रजिस्टर मेंटेन करें प्रॉपर, रेगुलर इलेक्शंस करें, मैंडेटरी कर दिया गया 1/3 सीट्स विमेन को दी जाए, स्टेट फंडिंग दी गई कि भैया स्टेट जो होगी वो क्या करेगी, गवर्नमेंट जो होगी वो क्या करेगी, एक्सपेंसेस में कंट्रीब्यूट करेगी। लेकिन बच्चों यहाँ पे लोगों का क्या रोल है, लोगों को भी अगर ये कुछ अच्छा करते हैं तो बेनिफिट देना चाहिए। सिग्निफिकेंट रोल प्ले करती है मीडिया, हम लोग, इन लोगों की बढ़ोतरी के लिए।
So these is political parties chapter all over. पहला question functions of political parties बताना है, दूसरा क्वेश्चन रिफॉर्मेशन, तीसरा क्वेश्चन चैलेंजेस, चौथा क्वेश्चन स्टेट और रीजनल पार्टीज में डिफरेंस। ये मेरे अकॉर्डिंग इस चैप्टर के चार मेजर क्वेश्चंस हैं जो फाइव मार्कर या सब्जेक्टिव टाइप में आ सकते हैं। ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, पीओवी है मेरा ये। सो आई थिंक आप भी एग्री करोगे, बताना कमेंट्स में आपके प्री बोर्ड्स में इसमें से कौन-कौन से क्वेश्चंस आए। Last chapter of civics is outcomes of democracy. Now what is outcomes of democracy? Outcomes, results. Outcomes का मतलब क्या होता है बच्चों? Result of democracy. बहुत प्यारा सा चैप्टर है, मोस्ट इंपॉर्टेंट रिपीटेड क्वेश्चन। इसकी पीपीटी मेरे Telegram चैनल से उठा लेना। पीछे मात्र ग्यारह क्वेश्चंस दिए हैं, अगर उसके बाहर पेपर में आ जाए तो मेरे को डीएम करना कि मैं मेरा पेपर बाहर से आ गया, वही आएगा। लैंग्वेज चेंज हो सकती है, फिर बोल रही हूँ, आंसर वही रहेगा, वादा वादा। क्वेश्चंस तो आज ही मिल जाएँगे, आंसर्स आपको पीपीटी उठानी पड़ेगी जिसके अंदर सारे आंसर्स भी दे, वन शॉट भी डाला हुआ है। बहुत मेहनत की हुई है यार, टेंथ वालों के लिए तो सबसे ज्यादा मेहनत की हुई है। पहला क्वेश्चन, पहला टॉपिक कह रहे हैं कि डेमोक्रेसी बहुत ही अच्छी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, तो यहाँ क्या लिखोगे? फीचर्स ऑफ डेमोक्रेसी। क्या करती है डेमोक्रेसी? इक्वालिटी लेके आती है सिटीजन्स के लिए, डिसीजन, क्वालिटी डिसीजन लेके आती है लोगों के लिए। तीसरा, डिग्निटी ऑफ इंडिविजुअल्स बढ़ाती है। चौथा, अपनी मिस्टेक्स को ठीक कर सकती है। ठीक है, अब पेपर में ऐसे नहीं आएगा, पेपर में आएगा ऐसे, इलेबोरेट। इस चैप्टर से जो सवाल आएँगे वो स्टेटमेंट बेस्ड आएँगे, लिख के ले लो बेटा। टेंथ के बोर्ड में वैसे भी स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन ज्यादा आते हैं। इलेबोरेट ऐसे आते हैं पेपर में। डेमोक्रेसी अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग तरीके से प्रैक्टिस की जाती है। इलेक्शंस करना, पॉलिटिकल पार्टीज बनाना, लोगों को राइट्स देना, फॉर्मल कॉन्स्टिट्यूशंस चलाना। Steps to achieve the best outcome of democracy. सबसे पहले तो डेमोक्रेसी को समझिए एंड साथ ही साथ ऐसी कंडीशंस बनाइए जहां पे सिटीजन्स उसका बहुत ही अच्छे से इस्तेमाल कर सके। अभी सुनते जाओ, क्वेश्चन मैम बताएंगी। अब बताओ, क्वेश्चन आता है डेमोक्रेसी एफिशिएंट कैसे है? एफिशिएंट कैसे है डेमोक्रेसी? ज्यादा एफिशिएंट है क्योंकि यहाँ पे होते हैं डिस्कशंस एंड डेलिब्रेशंस। ये भी क्वेश्चन आ जाता है इसका, democracy is based on deliberation and negotiation, explain. तो यहाँ पे यही है कि रेगुलर मीटिंग्स होती हैं जिसके अंदर बहुत बातचीत की जाती है एक कंक्लूजन पे आने के लिए, काफी डिबेट्स होती हैं, काफी डिस्कशंस होती हैं, तब जाके रिजल्ट सामने आता है लोगों के।
डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट फॉलोज प्रोसीजर, जिसकी वजह से डिसीजन तो डिले होता है लेकिन बच्चों इफेक्टिव होता है और क्वालिटी वाइज अच्छा डिसीजन लिया जाता है। यार सिंपल सी बात है, अगर आ जाए कि एफिशिएंट है तो अच्छा ही लिख दो, आ जाए लेस इफेक्टिव है तो बुरा ही लिख दो, लेस इफेक्टिव आ जाए तो बुरा ही लिख दो। दिमाग लगाओ, बस दिमाग से खेलो। डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट ट्रांसपेरेंट है बच्चों, डिसीजन प्रोसीजर्स पे बेस्ड है और सारे प्रोसीजर्स जो हैं वो सिटीजन्स जान सकते हैं, पूछ सकते हैं, देख सकते हैं। Democratic government is accountable. Accountable का मतलब क्या होता है? फ्री एंड फेयर इलेक्शंस चलाती है, लोगों के प्रति जवाबदेही है, लोगों के प्रति जवाबदेही है। ट्रांसपेरेंट का मतलब अकाउंटेबिलिटी में ही आता है। नीड्स ऑफ पीपल को फुलफिल करती है हमारी democracy. Democratic government is not attentive to the needs of people. Really? ये कभी-कभी, अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन क्या आ जाता है, लेस इफेक्टिव है, इसका आंसर ये है कि भैया वो क्या करती है, इग्नोर कर देती है डिमांड्स को लोगों की। इतने सारे लोग हैं ना, बोल रहे हैं, इग्नोर हो जाती है चीज। करप्टिव है, सिटीजन्स के पास राइट टू वोट तो है लेकिन कोई प्रोसीजर नहीं है, लोग जानते भी नहीं होते हैं पॉलिसीज कोई परफॉर्म कर रहा है कि नहीं कर रहा है। डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट एक एफिशिएंट, सॉरी, एक लेजिटिमेट गवर्नमेंट है। लेजिटिमेसी का मतलब होता है सरकार, लोगों की अपनी सरकार। पॉपुलर सपोर्ट मिलता है लोगों से, लोग बीच में आराम से बोल सकते हैं थ्रू वोटिंग, वोटिंग के प्रति अपना पूरा का पूरा इन्वॉल्वमेंट दिखा सकते हैं। अब बात करते हैं डेमोक्रेसी और इकोनॉमिक डेवलपमेंट की। बेटा जी, डेमोक्रेसी में इकोनॉमिक डेवलपमेंट नहीं होती, असर्शन रीजन आ जाता है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट नहीं होती है। डिक्टेटरशिप के मुकाबले डेमोक्रेसी में कम इकोनॉमिक ग्रोथ है, कम इकोनॉमिक डेवलपमेंट है। इकोनॉमिक डेवलपमेंट डिपेंड करती है लोगों की पॉपुलेशन साइज पे, ग्लोबल सिनेरियोज पे, लेकिन डेमोक्रेसी में जो कि डिसीजन बहुत लेट होते हैं और काफी डिस्कशंस होती है, इसकी वजह से इकोनॉमी लेवल पे, इकोनॉमिक लेवल पे, मनी लेवल पे डेमोक्रेसी एफिशिएंट नहीं है। डेमोक्रेसी इनइक्वालिटीज को और पॉवर्टी को क्या इरेडिकेट कर देती है, खत्म कर देती है। तो बच्चों डेमोक्रेसी पॉलिटिकल इक्वालिटी तो कहती है लेकिन इकोनॉमिक इक्वालिटी नहीं कहती। ये आया था रीजन में और ये रॉन्ग था। There is concentration of wealth in the hands of rich people. Democratically elected government. देखो यार, अब सरकार ये थोड़ी कह सकती है अंबानी जी अपना पैसा बांट दो, आप इतने रिच कैसे हो, वो थोड़ी बोल सकती है। तो डेमोक्रेसी इकोनॉमिक इक्वालिटी नहीं लेके आ सकती है।
सोशल डाइवर्सिटी की बात कर लेते हैं बच्चों। यहाँ पे ये लोग सोशल डिफरेंसेस को हैंडल कर लेते हैं क्योंकि सरकार जो है वो म्यूचुअल है। मेजॉरिटी वर्किंग लेवल पे, पॉलिटिकल लेवल पे, एजुकेशन लेवल पे रिजर्व कर दिया गया एरियाज। इन लोगों को अपर सोसाइटी में लाने के लिए एफर्ट्स किए गए बाय द सरकार। तो डेमोक्रेटिक जो है गवर्नमेंट वो अकोमोडेटिव है हर एक सिटीजन के लिए और हर एक सिटीजन को इक्वालिटी प्रोवाइड करने की पूरी पूरी कोशिश करती है। मेजॉरिटी माइनॉरिटी को एक साथ काम भी करवाती है। ये लोगों की डिग्निटी ऑफ फ्रीडम को भी इंश्योर करती है। अब देखो बच्चों, आंसर आपकी पीपीटी के अंडर ही आ गए सारे के सारे। विमेन की डिग्निटी को बढ़ाती है, इक्वल ट्रीटमेंट देती है औरतों को, साथ ही साथ इनके स्ट्रगल को वेस्ट नहीं जाने देती है डेमोक्रेसी। अब तो धीरे-धीरे पॉलिटिकल प्रेजेंटेशन भी लोकसभा लेवल पे भी विमेन्स के प्रति आ रहा है। Caste inequalities, democracies also provide equal opportunities and status to lower caste. Socially deprived classes के लिए भी बहुत कुछ किया जाता है। मॉरल एंड लीगल फाउंडेशंस लगाए गए जिससे सोशल इनइक्वालिटीज को कम किया जाएगा। Again I am saying education level पे ये नहीं होता तू एस सी एस टी है मैं तेरे को नहीं इन्वॉल्व करूंगा, मैं तेरे को नहीं आने दूंगा, ऐसा नहीं होता। सो बेसिकली डेमोक्रेसी जो है वो लोगों की एक्सपेक्टेशंस के अकॉर्डिंग काफी इंप्रूव कर रही है, उनको फुलफिल भी करती है और लोग जो है अब काफी ज्यादा रिस्पॉन्सिबल भी हो रहे हैं डेमोक्रेसी के प्रति। So this is the conclusion of outcomes of democracy. This is the conclusion. And these are some of the questions that are most repeatedly coming in exam. First one is democracy accommodates social diversity. अभी हमने पढ़ा, देखा आप लोगों ने, अभी हमने पढ़ा, सारे क्वेश्चन हमने अभी पढ़े हैं। बेटर है बाकी से, तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे, फीचर्स लिखोगे, पॉजिटिव फीचर्स लिखोगे। डिफरेंस बिटवीन डेमोक्रेटिक एंड, देखो सबके आंसर मेरी पीपीटी में है और इसमें भी है और वो वन शॉट वाली पीपीटी में भी है। मेन आउटकम क्या है डेमोक्रेसी का? इनइक्वालिटी और पॉवर्टी हटाती है, बताओ भाई, दो आर्ग्यूमेंट्स बताओ। तीन फीचर्स जिसकी बेसिस पे मैक्सिमम नंबर ऑफ कंट्रीज जो है वो डेमोक्रेसी है। बेटा एग्जाम ऑफ डेमोक्रेसी कभी भी खत्म नहीं होता है। बेटा हम लोग हमेशा डेमोक्रेसी के प्रति क्वेश्चनेबल रहते हैं, क्वेश्चंस पूछते रहते हैं। वो एक चीज पूरी करती है, हमारा दूसरा सवाल सामने खड़ा हो जाता है। ये साफ दर्शाता है बच्चों, साफ साफ दर्शाता है कि हम लोग क्या है, क्वेश्चनेबल है और डेमोक्रेसी को हर बार हमारी जरूरतों को पूरा करना पड़ता है। ये क्वेश्चन पांच थे ना, छठा, सातवां, आठवां, Accountable, responsive, legitimate को एक्सप्लेन करना है दो दो पॉइंट्स में। Merits and demerits of dictatorship, few factors that determine the economic growth of a country, population, geographical diversity, इनके बारे में आप एक्सप्लेन करेंगे। सो, यहाँ पे हमारी पूरी civics जो है बच्चों खत्म होती है। हमने पांच के पांच चैप्टर मात्र अप्रोक्सीमेटली एक घंटा पांच मिनट में कर लिए हैं। अब मैं आप लोगों, पहली बात तो आप civics में अगर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट्स में लिखते जाइए, मैं सेशन के बाद हर एक कमेंट पढ़ती हूँ और मैं आपको उस पर रिप्लाई करने की भी पूरे पूरे प्रयास करूंगी। मैं एक और सेशन अभी बनाऊंगी बल्कि जिसमें सारे इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव्स डालूंगी विद आंसर्स, ठीक है। तो अब हम शुरू करने जा रहे हैं हमारी इकोनॉमिक्स का सेशन, जिसके अंदर हम कवर करने वाले हैं। तो भाई अब बारी है बच्चों इकोनॉमिक्स शुरू करने की। पूरी civics हमने समाप्त कर ली है, एक घंटा पांच मिनट लगे और हमने पांच के चैप-, पांच चैप्टर्स खा लिए विद इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो अब बारी है इकोनॉमिक्स को हजम करने की। और इकोनॉमिक्स में बच्चों हम लोगों के हैं चार चैप्टर्स। एक है डेवलपमेंट, दूसरा है सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी, तीसरा है मनी एंड क्रेडिट, चौथा है ग्लोबलाइजेशन। एक्चुअली चैप्टर तो मात्र सवा तीन ही है, तीन पूरे और, अ, like only 25% of the globalisation chapter is left now, बाकी सब डिलीट हो चुका है। तो बस फिर बिना देर किए शुरू करते हैं हमारा chapter number 1 of economics, that is development. Of course जैसे civics में आपको एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस बताए, वैसे ही इकोनॉमिक्स के हर चैप्टर के एंड में आपको एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस मिलेंगे और इसके भी सॉल्यूशंस आपको मेरी जो वन शॉट वाली पीपीटीज हैं उसके बैक में लास्ट में मिल जाएंगे। तो डेवलपमेंट का मतलब क्या होता है बच्चों? डेवलपमेंट का मतलब होता है बढ़ोतरी, इंप्रूवमेंट, डेवलपमेंट। अब डेवलपमेंट जैसे आप में होती है, आपने अपने मार्क्स में इंप्रूवमेंट लेके आया, आपकी इनकम में इंप्रूवमेंट आई, आपकी बॉडी में इंप्रूवमेंट I, it is known as development. तो ऐसे ही इस चैप्टर में हम बात करेंगे देश की डेवलपमेंट के बारे में और देश की डेवलपमेंट को जांचने पड़तालने के लिए हम लोग यूज करते हैं concept of per capita income. और बच्चों पर कैपिटा इनकम का दूसरा नाम होता है एवरेज इनकम। एवरेज इनकम क्या होती है? जब हम टोटल इनकम को डिवाइड करते हैं उसकी पॉपुलेशन से तो निकल के आती है पर कैपिटा इनकम, यानी कि एवरेज इनकम निकल के आती है। और यही दो देशों, जैसे कि अगर कंट्री ए है और कंट्री बी है, इसमें से कौन ज्यादा डेवलप्ड है, तो हम निकालते हैं इसके लिए पर कैपिटा इनकम। जिसकी भी पर कैपिटा इनकम ज्यादा होगी, अधिक होगी, वो कंट्री होगी डेवलप्ड कंट्री। ठीक है बच्चों, अब हम बात करते हैं इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट। पहले हम कंसेप्ट्स की बात करेंगे। इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट का मतलब होता है ऐसे बच्चे जो अभी एक साल के भी नहीं होते और उससे पहले ही उनकी हो जाती है मृत्यु, death, because of improper vaccinations, because of any other reason.
तीसरा है बच्चों literacy rate. Literacy rate is basically सात साल और उससे ऊपर के बच्चे जो लिटरेट पॉपुलेशन में आते हैं, और हमारे देश में बच्चों लिटरेट वही है जो अपने नाम को तीन अलग-अलग भाषा में लिखना जानता है। चौथा कंसेप्ट है बच्चों नेट अटेंडेंस रेशियो। आगे जब ये शब्द यूज होंगे तो आपको ये सारे शब्द पता होंगे, इसलिए सबसे पहले हम सारे शब्दों को जान रहे हैं। नेट अटेंडेंस रेशियो का मतलब होता है ऐसे सभी चौदह से पंद्रह साल के एज ग्रुप के बच्चे जो स्कूल अटेंड कर रहे हैं, जो स्कूल जा रहे हैं, उसके परसेंटेज को बोलते हैं नेट अटेंडेंस रेशियो। फिर आता है body mass index. Body mass index एक इंसान का निकाला जाता है वेट अपॉन में हाइट के स्क्वायर से। वेट होता है केजी में और हाइट जो होती है वो होती है मीटर में, ठीक है, केजी अपॉन मीटर स्क्वायर। इससे पता चलता है एक बंदा नरिश्ड है, अंडर नरिश्ड है, ओवरवेट है, ओबीज है, क्या है। Next is life expectancy. This is the average amount of years a person lives. पहले लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट मात्र पैंतालीस साल हुआ करता था, लेकिन अब क्योंकि बहुत सारी बीमारियों का तोड़ और इलाज आ चुका है तो ये अटेंडेंस रेशियो जो है वो बढ़ के पहुंच चुका है पैंसठ पर, पैंसठ ईयर, पैंसठ साल। अब बच्चों एक स्टेटमेंट आती है कि different people have different development goals, explain कीजिए, और ये गोल्स जो होते हैं वो कंफ्लिक्टिंग भी हो सकते हैं। इस सवाल का जवाब आप लोग ncert के एक एग्जाम्पल से देंगे बच्चों, और वो एग्जाम्पल है, और वो एग्जाम्पल है, कमेंट्स में बताइए जरा। यस, वो एग्जाम्पल है डैम का एग्जाम्पल। देखिए बच्चों, जब भी डैम बनाया जाता है वो बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, राइट। डैम बनता है जब तो देश की बढ़ोतरी होती है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन होती है, जो भी डैम्स के फायदे हैं वो सब होते हैं, लेकिन उसके आसपास रहने वाले लोगों को क्या होना पड़ता है, डिस्प्लेस होना पड़ता है, वहां की फ्लोरा एंड फौना को भी अफेक्ट पहुंचता है। तो basically what may be development for one, यानी कि पूरी कंट्री के लिए जो डेवलपमेंट है वो वहां के आस पड़ोस के लोगों के लिए डेवलपमेंट नहीं है। So this statement is proved and always explained by giving an example. Example आप और भी दे सकते हो, एग्जाम्पल आप दे सकते हो किसी मॉल का दे सकते हो, या आप घर में जैसे दो बच्चे हैं वो पढ़ रहे हैं, एक को शिक्षा मिल रही है और शिक्षा मिलना उसके लिए डेवलपमेंट है, लेकिन दूसरे के लिए नहीं है, उसको शिक्षा मिल रही है उसके लिए डेवलपमेंट नहीं है। तो आप ऐसे एग्जाम्पल्स देके भी इसको कर सकते हो explain. People want more income to get material goods. Yes बेटा, अगर आपको मटेरियलिस्टिक चीजों का बहुत शौक है, कपड़े, गाड़ियां और साथ ही साथ घूमना और यूटेंसिल्स और machineries, tools, technologies, iPhone, machineries etcetera etcetera, then you need money for that. बाप बड़ा ना भैया, सबसे बड़ा रुपया आज के टाइम की बहुत ही महत्वपूर्ण स्टेटमेंट है और लागू भी होती है, क्योंकि आजकल रिश्ते, प्यार, मोहब्बत, दुश्मनी सब टिका है एक ही नींव पे, और वो है पैसा।
सो बेसिकली पैसों से हम मटीरियलिस्टिक चीजें तो खरीद सकते हैं, लेकिन क्या सिर्फ बेटा मटीरियलिस्टिक चीजों से जिंदगी बिता लोगे? नहीं, मटीरियलिस्टिक चीजों से आप जिंदगी नहीं बिता पाओगे। इसीलिए बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो हमें बिना पैसों, मतलब पैसों के अलावा भी चाहिए होती हैं। रिस्पेक्ट, फ्रीडम, सिक्योरिटी, लव, ये सारी चीजें ऐसी हैं जो नॉन मटीरियलिस्टिक चीजें हैं और जिसको खरीदने के लिए पैसे की आवश्यकता नहीं होती है। इसीलिए लोगों के अलग-अलग गोल्स होते हैं। Similarly different people have different and conflicting notions of development for the country. So yes, जो मेरा पर्सपेक्टिव है जरूरी नहीं है वो आपका भी पर्सपेक्टिव हो। हो सकता है मेरे लिए डेवलपमेंट हो, मेरे पास अच्छी गाड़ी, बंगला, नौकर चाकर हो, लेकिन आपके लिए डेवलपमेंट हो सकता है अच्छी शिक्षा हो, अ, देश को पॉल्यूशन फ्री करना हो, पॉवर्टी फ्री करना हो, अनएम्प्लॉयमेंट हटानी हो, हो सकता है आपके लिए ये डेवलपमेंट हो। तो हम लोगों की डेवलपमेंट गोल्स जो होते हैं वो अलग-अलग हो सकते हैं और वो कन्फ्लिक्टिंग भी हो सकते हैं। हो सकता है मेरे लिए डेवलपमेंट है, मुझे कूड़े की बदबू बहुत पसंद है, कूड़ा फैला रहे, और आपके लिए साफ सफाई, तो हमारे में लड़ाई हो जाएगी। मैं चाहती हूँ मेरे घर के बाहर कूड़ा पड़ा रहे, तुम चाहते हो मेरे घर के बाहर कूड़ा, अ, मतलब मेरे पड़ोसी हो तुम और तुम चाहते हो मेरे घर के बाहर कूड़ा ना पड़ा रहे, तो हम में लड़ाई हो जाएगी, है ना भाई। बहुत गंदा एग्जाम्पल था, आई नो, ही ही। चलिए, मेथड से स्टडी द कंपैरेटिव। अब देखो देश की डेवलपमेंट को कंपेयर करना है, नेशनल इनकम। नेशनल इनकम क्या होता है? पूरे देश की इनकम, पूरे देश की इनकम। लेकिन मैम हम पर कैपिटा इनकम क्यों इस्तेमाल करते हैं, हम टोटल इनकम इस्तेमाल क्यों नहीं करते हैं? देखिए बेटा, फॉर एग्जाम्पल एक है कंट्री ए, एक है कंट्री बी। देखिए बच्चों, कंट्री ए की टोटल इनकम कह सकते हैं हम है पांच लाख रुपए, ठीक है, और कंट्री बी की टोटल इनकम है बच्चों सात लाख रुपए। आप बताओ कौन सी कंट्री ज्यादा डेवलप्ड है? जल्दी जल्दी बताओगे कमेंट्स में, जल्दी से बताना है, देखो देर नहीं करनी है क्योंकि हम लोग यहाँ पे एकदम कॉम्पैक्ट सेशन बना रहे हैं, तो I will not wait that much. जल्दी जल्दी आंसर करना है टाइम स्टैम्प डाल के कि कौन सी कंट्री ज्यादा डेवलप्ड है। Okay, as my experience multiple answers are with country B, but कुछ लोग कह रहे हैं, कुछ लोग मेरी बात समझ गए हैं कि बच्चों अगर मैं आपको बोलूं कंट्री ए में जो पॉपुलेशन है वो है पांच लाख लोगों की, ठीक है, कंट्री बी में जो पॉपुलेशन है वो है साढ़े तीन लाख लोगों की, तो इसकी पर कैपिटा इनकम निकल के आई वन रुपी और इसकी पर कैपिटा इनकम निकल के आई दो रुपया। अब बताओ कौन ज्यादा डेवलप हुआ? अच्छा, मैंने एग्जाम्पल गलत ले लिया, रुको मैं प्रूफ करती हूँ। ये तो आपका प-, कंट्री बी आ गई ना, लेकिन अगर मैं पॉपुलेशन की बात करूं, अगर मैं पॉपुलेशन की बात करूं कि इसकी पॉपुलेशन है ढाई लाख और इसकी पॉपुलेशन है चौदह लाख। लो भाई अब बोलो, इसकी पर कैपिटा इनकम निकल के आई दो रुपए और इसकी पर कैपिटा निकल के आई जीरो पॉइंट फाइव रुपीज। तो कौन ज्यादा डेवलप्ड हो गया? कंट्री ए। कहने की बात, प्रूव करने की बात इतनी सी है कि टोटल इनकम जिसकी ज्यादा है हर बार वही डेवलप्ड हो, it is not a compulsion. Population के हिसाब से पर कैपिटा इनकम बदल जाती है और हम लोग पर कैपिटा इनकम को ही इस्तेमाल करते हैं दो देशों को कंपेयर करने में। तो टोटल इनकम को जब हम डिवाइड करते हैं पॉपुलेशन से तो निकल के आती है पर कैपिटा इनकम। बस this criteria does not tell us how this income is distributed among people. बेटा है कुछ अच्छाई तो मुझ में बुराई भी। पर कैपिटा इनकम कंपैरिजन का बेस्ट मेथड तो नहीं है, जैसे democracy is not the best form of you know dictating a country, इसी तरह ये बेस्ट मेथड नहीं है, लेकिन बेटर मेथड है बाकी सारे मेथड से, बेटर मेथड है। ठीक है, तो भैया वर्ल्ड बैंक यूज करती है क्या क्राइटेरिया? वर्ल्ड बैंक यूज करती है पर कैपिटा इनकम का क्राइटेरिया। रिच कंट्रीज कौन सी हैं? पर कैपिटा इनकम जिसकी यूएस डॉलर बारह हजार छप्पन पर एनम है और थ्री थर्टी फोर से अबव है। लो इनकम कंट्रीज कौन सी होती है? पर कैपिटा इनकम जिसका नाइन फिफ्टी फाइव से कम है। इंडिया जो है वो लो मिडल इनकम कंट्रीज में क्लासीफाई किए गए हैं। वन मार्कर क्वेश्चन आ जाता है कि किसमें क्लासीफाई हुई है? लो मिडल इनकम कंट्रीज में क्लासीफाई हुई है according to its per capita income. लेकिन वही बच्चों UNDP, United Nation Development Programme, criteria use करती है एचडीआई का to compare to different countries. अब एचडीआई में और भी एलिमेंट्स जुड़ जाते हैं। कौन-कौन से एलिमेंट्स जुड़ जाते हैं? लिटरेसी रेट, नॉलेज, लॉन्जिविटी और पर कैपिटा इनकम भी। ये कहते हैं पर कैपिटा इनकम के साथ-साथ ये तीनों चीजें भी इसके अंदर इन्वॉल्व होनी चाहिए। Overall the people in Kerala are more developed क्योंकि वहां पे लो इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट है, हाई लिटरेसी रेट है और साथ ही साथ नेट अटेंडेंस रेशियो भी काफी बेहतरीन है, बच्चे वहां स्कूल अटेंड करते हैं। केरला में लो पर कैपिटा इनकम तो है, लेकिन बाकी सारे क्राइटेरिया के बेसिस पे देखा जाए तो केरला बहुत अच्छा स्टेट है। Kerala has been able to provide basic health and education facilities too. तो यूएनडीपी तो मेजर कर रहा है कौन सा criteria? Per capita income, HDI वाला। ये एचडीआई के एलिमेंट्स हैं, ये एचडीआई के एलिमेंट्स हैं।
Life expectancy, net attendance ratio, साथ ही साथ आपका लॉन्जेविटी। सस्टेनेबिलिटी डेवलपमेंट का मतलब क्या होता है? एक ऐसी डेवलपमेंट जहां पे हम प्रेजेंट जनरेशन की नीड को फुलफिल करें और फ्यूचर की नीड्स को बिल्कुल भी हार्म ना पहुंचाएं। So basically fulfilling the needs of present generation without compromising the needs of future generation. And that's all for development chapter. प्यारा सा छोटा सा नन्हा सा चैप्टर है। मैम क्वेश्चन क्या आ जाते हैं? देखो वैसे ये चैप्टर 2 से 3 नंबर में आने की उम्मीद है, क्वेश्चन सब्जेक्टिव वाइज 1 मार्कर तो आएंगे ही, लेकिन उसमें मैंने जितने भी एक्सपेक्टेड थे आ, 7 सवाल डाल दिए हैं। जैसे कि पहले बात तो वो एक्सप्लेन वाला जिसमें आप डैम्स का एग्जाम्पल देके एक्सप्लेन करोगे। Why do people look at mix goal? Mix goal में आ जाएगा आपका इनकम एंड अदर गोल्स वाला टॉपिक, कि जैसे कि लव, रिस्पेक्ट, ये सब हम पैसों से नहीं खरीद सकते हैं। Why is the issue of sustainability important? क्योंकि हम लोग अगर रिसोर्सेज को ऐसे ही बेइंतहा यूज करते जाएंगे तो फ्यूचर जनरेशन के लिए बिल्कुल भी रिसोर्स नहीं बच पाएंगे। ये क्वेश्चन काफी ज्यादा मैंने प्री बोर्ड्स में देखा कि और मिड टर्म में देखा, मिड टर्म में देखा। क्रूड ऑयल रिजर्व जो है वो लिमिटेड है पूरे वर्ल्ड में। अगर लोग इसको इसी तेजी से यूज करते रहे तो एक समय ऐसा आएगा कि ये बहुत ही ज्यादा, मतलब ये खत्म हो जाएंगे। तो 3 चीजें ऐसी बताइए सॉल्व दिस प्रॉब्लम। पहला, मिनिमाइज कीजिए इसका यूज, जुडिशियसली यूज कीजिए, सोच समझ के यूज कीजिए, और तीसरा इसका सब्सटीट्यूट ढूंढिए। चौथा आप ये भी लिख सकते हो, पूलिंग कीजिए, जहां भी क्रूड ऑयल इस्तेमाल होता है उस, उस एस्पेक्ट को छोड़ दीजिए। चलिए, what is the main criteria use by World Bank? World Bank क्या यूज करता है? Per capita income. इसकी लिमिटेशंस क्या क्या है बच्चों? इसकी लिमिटेशंस क्या क्या है? ये करता है डिस्पैरिटीज को हाई, यानी कि किस, आपने एक टेबल देखा होगा आपकी ncert में है जिसमें ना पर कैपिटा इनकम निकालना है। देखो बच्चों वहां पे ना इनकम कैसे डिस्ट्रीब्यूटेड थी, एक फैमिली की 500, 500, 500, 48,500, टोटल 50,000 बन रहा था, ऐसे कुछ करके था, और 5 से डिवाइड कर रहे थे, उसकी एवरेज इनकम भी 10,000 आ रही थी, और ऊपर इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन थी तब भी 10,000 आ रही थी। पर कैपिटा इनकम सेम थी, लेकिन per capita income income distribution नहीं बताता है, ठीक है ना। तो डिस्पैरिटीज हाई करता है, हाइड करता है, डिस्ट्रीब्यूशन नहीं बताता है, है ना, इक्वालिटी नहीं है। National development of a country depends on the availability of public facilities. देखिए बच्चों, पब्लिक फैसिलिटीज का होना बहुत अनिवार्य है। क्यों? देखिए, public facilities are those facilities which are owned and controlled by the government. सरकार बहुत सारे एस्पेक्ट्स में अभी भी जिंदा है। माना हमारे देश में प्राइवेटाइजेशन आ चुका है, लेकिन सरकार अभी भी गवर्नमेंट ओन्ड सेक्टर को ओन कर रही है। क्यों? क्योंकि बेटा अब हर यू नो पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती, हर इंसान महंगी एजुकेशन नहीं ले सकता, हर इंसान महंगी हेल्थ सेक्टर पे नहीं जा सकता, इसीलिए सरकार उन सभी बेसिक फैसिलिटीज के ऊपर से अपना हाथ नहीं हटाती है, बेसिक फैसिलिटीज में अपना हाथ बना के रखती है। तो एजुकेशन हो गया, हेल्थ हो गया, तो इन सारी जगहों पे तो गवर्नमेंट अभी भी प्रिवेल करती है। How does HDI stand for? HDI stands for Human Development Index. और हमारा देश अभी इस पे वन थर्टी फर्स्ट रैंक पे है या वन थर्टी एट्थ पे है, अभी चेंज हुआ है। एंड साथ ही साथ इसके एलिमेंट्स बताने हैं। So that's all for development chapter. We have done this chapter in 15 minutes. Next 15 minutes we are giving to the second chapter of economics, that is sectors of economy. Sectors of economy. Sectors of economy chapter में बच्चों हम लोग बात करने वाले हैं अलग-अलग सेक्टर्स की। सेक्टर्स बोले तो प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी। अब सवाल तो इसमें से बहुत ही कॉमन, रिपीटेटिव एक आ रहा है और वो है rising importance of tertiary sector. इतना ज्यादा ये क्वेश्चन आ रहा है, चाहे किसी भी तरीके से मोल्ड होके आए, लेकिन क्वेश्चन तो ये बहुत ज्यादा आ रहा है। टर्शरी सेक्टर की इंपॉर्टेंस बताने वाला, बाकी करेंगे तो हम सारा ही। तो बच्चों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट की। ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट होता है sum total of all the final goods and services. बच्चों फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज कौन से होते हैं? फाइनल का मतलब होता है कंज्यूमेबल, ऐसे गुड्स जो अब लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। कुरकुरे का पैकेट, ब्रेड, मैगी, आटा, बिस्किट्स की पैकिंग। अब बच्चों सवाल ये है कि हम लोग फाइनल गुड्स क्यों लेते हैं? तो बच्चों एक बात बताओ, एक खेत है, खेत पे 100 किलो गेहूं उगी, 100 किलो गेहूं उगी, आपने 100 किलो को काउंट कर लिया, ठीक है, आपने 100 किलो को काउंट कर लिया। अब 10 किलो गई इसमें से मैगी फैक्ट्री में, चलो जी आपने अब मैगी फैक्ट्री के भी 10 किलो काउंट कर लिए। 20 किलो गई यहाँ पे भैया आटा फैक्ट्री में, आटा बन रहा है उसका, आपने 20 किलो आटा भी काउंट कर लिया। अब आपने 30 किलो यहाँ पे बिस्किट्स फैक्ट्री में गई, आपने बिस्किट भी काउंट कर लिए। कहने की बात यह है बच्चों, यहाँ पे डबल काउंटिंग हो जाएगी अगर हम इंटरमीडिएट गुड्स को यू नो कंसर्न करेंगे, इंटरमीडिएट गुड्स को बीच में घुसाएँगे तो डबल काउंटिंग हो जाएगी। 100 किलो ऑलरेडी है लेकिन बाकी 100 किलो दोबारा आ जाएगा, तो डबल काउंटिंग ऑफ गुड्स को प्रिवेंट करने के लिए हम लोग लेते हैं final goods. Now what are intermediary goods? Intermediary goods का प्यारा सा सिंपल सा नाम है रॉ मटेरियल्स। जो भी गुड्स एक फाइनल गुड को बनाने में इस्तेमाल किए जाते हैं, प्रोडक्शन में इस्तेमाल होते हैं, उन सभी गुड्स को कहा जाता है इंटरमीडिएटरी गुड्स, बीच में काम आने वाले गुड्स। अंडर एम्प्लॉयमेंट क्या है? Under employment is a situation in which a person is working less than his or her capability. For example, if I am able to teach 8 hours a day, मैं 8 घंटे पढ़ा सकती हूँ बच्चों, लेकिन मैं जो भी रीजंस हैं उस वजह से सिर्फ 4 घंटे पढ़ा रही हूँ, तो मैं अंडर एम्प्लॉयड हूँ, मैं अपनी कैपेबिलिटी से कम काम कर रही हूँ। दिस सिचुएशन, मतलब मैं एम्प्लॉयड तो हूँ लेकिन मैं अपनी कैपेबिलिटी को फुली यूटिलाइज नहीं कर रही हूँ। डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट का दूसरा नाम होता है बच्चों हिडन अनएम्प्लॉयमेंट। ये एम्प्लॉयमेंट जो होती है ना वो छुपी हुई होती है। छुपी हुई क्यों? क्योंकि आप नजर में तो आते हो कि आप काम कर रहे हो, लेकिन एक्चुअली में आप छुपे होते हो। और ये ज्यादा होती है रूरल एरियाज में। बेसिकली एक फार्म की, मतलब एक फार्म पे सपोज आप 100 क्विंटल गेहूँ उगा रहे हो और उस गेहूँ को उगाने के लिए 4 आदमी बहुत हैं, लेकिन आप अपनी बीवी, बच्चे, चाचा, ताया को लेके आ जाते हो और 8 लोग अब उस खेत पे काम कर रहे हैं। मेरे को एक बात बताओ, उस जमीन पे उग ही 100 किलो सकता है, उन 4 जनों के आने से 200 किलो तो नहीं हो जाएगा, उगेगा तो 100 किलो ही। यानी कि वो आके कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट्स नहीं कर रहे, उल्टा वो तो आपको अंडर एम्प्लॉयड कर रहे हैं। अब वो बाकी के 4 लोग अपनी कैपेबिलिटी से कम काम करेंगे। सो यहाँ पे एक सिचुएशन होती है डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट की, कि rest of the 4 people are disguise unemployed, वो किसी और फील्ड पे जाके काम करके वेजेस कमा सकते हैं, पैसा कमा सकते हैं, और वो ऐसा नहीं करते हैं। तो डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट कभी भी आपको एक्सप्लेन करना आएगा तो always explain with an example, example जरूर दीजिएगा। चलिए प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी को समझ लेते हैं। Primary sector is the basic sector, basic और की सेक्टर। यहाँ से देखिए ये भी क्वेश्चन आता है कि how all the 3 sectors are interdependent. तो यहाँ पे आपको रोल बताना है कि प्राइमरी अगर सेकेंडरी सेक्टर को रॉ मटेरियल नहीं देगी तो वो मैन्युफैक्चर क्या करेगी। तो इसका काम होता है रॉ मटेरियल जनरेट करना, और यानी कि ये, अ, नेचुरल चीजों को एक्सप्लॉइट करके रॉ मटेरियल्स फॉर्म करती है। और इसके अंदर क्या-क्या आता है, fishing, agriculture, forestry, dairy, mining भी इसके अंदर ही आता है, क्योंकि यहाँ पे भी नेचुरल रिसोर्सेज आते हैं ना, तो माइनिंग भी इसके अंदर आता है। सेकेंडरी सेक्टर की बात की जाए, ये नेक्स्ट स्टेप है प्राइमरी का। ये प्राइमरी से आए हुए गुड्स को क्या करता है, मैन्युफैक्चर करता है। फिश आई यहाँ से, फिश ऑयल बन रहा है, फिश टैबलेट्स बन रही है, कॉस्मेटिक्स में उसके ऑयल डल रहे हैं, एटसेट्रा एटसेट्रा।
तो यहाँ पे अदर फॉर्म्स में कन्वर्ट किया जाता है, इसीलिए इसको इंडस्ट्रियल या फिर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर भी कहा जाता है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर। ऑल्सो बच्चों यहाँ पे शुगर केन को कन्वर्ट किया जा रहा है शुगर में, कॉटन फाइबर को कन्वर्ट किया जा रहा है कॉटन क्लोथ्स में, ठीक है। फिर आता है tertiary sector. Tertiary sector is also known as service sector, इसको हम कहते हैं सर्विस सेक्टर। यहाँ पे बच्चों आपको कोई भी गुड्स बिकता हुआ नजर नहीं आएगा। क्या आपको मेरे मुंह से निकले हुए शब्द ऐसे दिख रहे हैं चलते हुए, आपके कानों तक आते हुए चल रहे हैं? नहीं। तो यहाँ पे मैं आपको दे रही हूँ services. Teaching is a service activity. Doctor जो आपको चेकअप करता है वो सर्विस एक्टिविटी है। बैंकर जो आपको सर्विस दे रहा है वो सर्विस एक्टिविटी है। तो यहाँ पे सारे प्रोफेशनल चीजें आती हैं, lawyer, doctor, teacher, engineer, architect, ये सब टर्शरी सेक्टर में आता है, IT sector. चलिए मुझे कमेंट्स में बताइए आप बड़े होकर क्या बनना चाहते हैं, और आप लोग अपने आपस में ना कमेंट्स देखिएगा, आपको ज्यादातर क्या कमेंट्स नजर आएंगे कोई भी टर्शरी सेक्टर का, गेमर, यूट्यूबर, आर्मी। आर्मी में भी तो आप देश की सेवा कर रहे हो, कोई गुड्स थोड़ी बेच रहे हो। तो हम लोग अब सर्विस सेक्टर की तरफ ज्यादा मुड़ चुके हैं, तो इसीलिए यहाँ पे सर्विस सेक्टर आता है और उसमें सारी ऐसी एक्टिविटी जैसे कि transportation, communication, banking, trade, teacher, doctor, ये सब इसमें आते हैं, ठीक है। सो कुछ चेंजेस आए हैं बच्चों हिस्टोरिकली। सबसे पहले सबसे ज्यादा प्रोडक्शन और एम्प्लॉयमेंट बनाने वाला सेक्टर हुआ करता था प्राइमरी सेक्टर। धीरे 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 लोगों ने शिफ्ट किया सेकेंडरी सेक्टर की तरफ और वहां पे एम्प्लॉयमेंट काफी जनरेट होने लगी। लेकिन आज के टाइम पे जब लोग ज्यादा पढ़े लिखे हो चुके हैं तो वो पहुंच चुके हैं टर्शरी सेक्टर की तरफ। Now tertiary sector is the biggest employer of all the three sectors. बेटा क्वेश्चन एक और भी आता है कि सबसे ज्यादा लोग एंगेज्ड है प्राइमरी सेक्टर में because of disguise unemployment, लेकिन जीडीपी सबसे ज्यादा कहां से आ रही है? टर्शरी सेक्टर से। क्यों? क्योंकि प्राइमरी सेक्टर में है डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट, लोग वहां पे दिख रहे हैं काम करते हुए, लेकिन एक्चुअली में प्रोडक्शन उतनी की उतनी है। वहीं टर्शरी सेक्टर में प्रोडक्शन जो है वो काफी बढ़ चुकी है। क्लियर? चलिए, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब मैं कह रही हूं ये तो कर ही लेना, रट ही लेना, खा ही लेना, पी ही लेना। तो बेसिकली यहाँ पे basic services, hospital, education, police station, banking, ऐसी सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं और इनकी इंपॉर्टेंस बढ़ रही है क्योंकि लोग अब समझदार हो रहे हैं। जैसे ऐसे लोगों का इनकम लेवल बढ़ रहा है, उनकी डिमांड फॉर सर्विसेज बढ़ती जा रही है। आज मुझे कुछ खरीदना होता है तो मैं क्या करती हूँ? ऑनलाइन शॉपिंग।
मेरे पास कैश होता ही नहीं है, पेटीएम, फोन पे, ये सब हम इस्तेमाल करते हैं, जीपे नहीं बोलूंगी मैं। Rise in production of services based on information and technology. अब लोग जो है वो ज्यादा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सेक्टर साइड जा चुके हैं। लेकिन बच्चों देखो पार्शियल ग्रोथ है, yes, everybody in the tertiary sector is not growing. If a person, पहले वो रिक्शा पुलर था, अब वो किसी एमएनसी में रेड़ा पुलर है, लोगों के फ्रिज लेके जा रहा है, लोगों की, अ, वॉशिंग मशीन लेके जा रहा है, वो रिक्शा चला रहा था अब रेड़ा चला रहा है। तो हर एक के लिए टर्शरी सेक्टर एक स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इंप्रूव करने के लिए ना आके कई जो सेक्टर्स हैं, कई जो ग्रुप ऑफ पीपल है, वो अभी भी उससे ग्रोथ नहीं ले पाए हैं, नहीं कर पाए हैं। नाउ अंडर एम्प्लॉयमेंट मैंने आपको बताया एग्रीकल्चर सेक्टर में सबसे ज्यादा है, अर्बन एरियाज में प्लम्बर्स, स्ट्रीट वेंडर्स, पेंटर्स, ये सब इसमें आते हैं। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आ जाता है कि आप एम्प्लॉयमेंट जनरेशन कैसे कर सकते हो। अब ये दोनों तरीके से आ सकता है, या तो आ सकता है बेटा अर्बन एरियाज में कि आप अर्बन एरियाज में ऐसा क्या करो जिससे एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो, या आ सकता है रूरल एरियाज में कि आप रूरल एरियाज में ऐसा क्या करें जिससे एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो। तो बच्चों employment generation by government through public work, जैसे कि कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज, डैम्स बनाना, रूरल रोड्स बनाना, साथ ही साथ एक्सटेंशन ऑफ चीप एग्रीकल्चर, लोगों को क्रेडिट प्रोवाइड किया जाए जिससे वो क्या कर सके, स्मॉल स्केल बिजनेसेस स्टार्ट कर सके। एजुकेशन इंप्रूव करो, हेल्थ सेक्टर इंप्रूव करो, ट्रेनिंग प्रोवाइड करो। मनरेगा एक्ट लेके आए, Mahatma national rural employment guarantee act, 625 जगहों पे ये लागू किया गया और साथ ही साथ इसमें 100 दिन की एम्प्लॉयमेंट दी गई और साथ ही साथ अगर आपको एम्प्लॉयमेंट नहीं मिलती है, आपने एप्लीकेशन डाली हुई है, तो आपको वो क्या देंगे, फ्री में 3 महीने वेजेस देंगे। Very important again, organise unorganised में difference. There are two sectors बच्चों, देखिए organised and unorganised on the basis of hold. Organised sector और अनऑर्गेनाइज सेक्टर में डिफरेंस क्या है? ऑर्गेनाइज में जो भी, अ, एरिया है वो रिकॉग्नाइज बाय द गवर्नमेंट होता है, गवर्नमेंट जानती होती है उसको। अनऑर्गेनाइज रिकॉग्नाइज नहीं होता। यहाँ पे टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट रेगुलर होती हैं, वहां पे नहीं होती। यहाँ पे लॉज जैसे कि minimum wages act, factory laws, ये सब माने जाते हैं। यहाँ पे सिक्योरिटी, जॉब सिक्योरिटी होती है। ऐसा नहीं बोलेंगे कि कल से काम पे मत आना, आपके कॉन्ट्रैक्ट होता है, उसके बेसिस पे आपको एक महीना पहले बताया जाएगा कि आप कोई और काम ढूंढ लीजिए, अगले इस महीने से आप हमारी जॉब पे नहीं आएंगे। प्रोविजन, और ये बात ये नहीं है सिर्फ एम्प्लॉयर के ऊपर लागू होती है, ये वर्कर के ऊपर भी लागू होती है। उसको भी पहले एप्लीकेशन देनी पड़ती है कि नहीं जी मैं काम छोड़ना चाहता हूँ, अब मैं जाना चाहता हूँ, एक महीना है, आप कोई और मेरी जगह ढूंढ लीजिए।
प्रोविजन ऑफ एडिशनल बेनिफिट जैसे कि पेड लीव मिलती है, प्रोविडेंट फंड मिलता है। प्रोविडेंट फंड मतलब होता है जब आप, अ, जब आप, अ, रिटायर हो जाओगे तो आपको कुछ अमाउंट ऑफ पैसा मिलेगा। प्रोविडेंट फंड बेसिकली आपकी सैलरी से ही कटता है। हर महीने की अगर आपकी सैलरी 1 लाख है तो आपकी सैलरी आएगी ninety one, ninety two thousand. बाकी के सात आठ हजार में से कुछ तो आपका जीएसटी जाएगा और कुछ आपका सेव हो रहा है पीएफ अकाउंट में। ग्रेचुटी, मेडिकल फैसिलिटीज ये सब प्रोवाइड की जाएँगी। अनऑर्गेनाइज में ऐसा कुछ नहीं होता। नो कंट्रोल ऑफ गवर्नमेंट, कोई रूल्स रेगुलेशंस नहीं है, लो पेड जॉब्स है, कोई जॉब सिक्योरिटी नहीं है, कोई एडिशनल बेनिफिट्स नहीं है। तो भैया रीजन क्या है for the employment of people in unorganised sector? देखो बेटा, लोग क्यों चले जाते हैं अनऑर्गेनाइज सेक्टर में? भाई उनको, उनके पास डॉक्यूमेंटेशन नहीं है, उनके पास जॉब्स नहीं है, वो लोग ऐसे छोटी-मोटी जॉब्स करने को तैयार हैं, वो लोग एंटर कर जाते हैं इसके अंदर, उनको नॉलेज नहीं होती कॉन्ट्रैक्ट क्या है, कम दामों पे काम करना शुरू हो जाते हैं और एक्सप्लॉइट होते हैं, पढ़े लिखे नहीं होते हैं, सिंपल सी बात है। अब कौन से लोग हैं workers in organised sector? Organised sector में कौन-कौन से लोग हैं? स्मॉल स्केल इंडस्ट्री वाले, कैजुअल वर्कर, स्ट्रीट वेंडर। यहाँ पे अनऑर्गेनाइज सेक्टर में कौन-कौन है? Landless labour, marginal factors, weavers, artisans, ये सब अनऑर्गेनाइज तरीके से काम कर रहे हैं। ओनरशिप के बेसिस पे दो एक्टिविटीज हैं, पब्लिक एंड प्राइवेट। जो हमने अभी डेवलपमेंट में पब्लिक वाला क्वेश्चन, अ, पढ़ा वो एक्चुअली इस चैप्टर में आना चाहिए और इस चैप्टर का ही है, मैंने शायद वहाँ गलती से डाल दिया। Private sector is owned by the private individuals, public sector is owned by the government. Private sector का मेन मोटिव क्या होता है? प्रॉफिट कमाना। इनका मेन मोटिव क्या होता है? सोशल वेलफेयर करना। इनका मेन एग्जाम्पल क्या है? Tata iron, Tata iron and steel company, Reliance. यहाँ पे रेलवे, पोस्ट ऑफिस, एमटीएनएल। भैया अब लोग गवर्नमेंट सेक्टर में क्यों जाना चाहते हैं? अगेन वही, ये लोग वहाँ पे इन्वेस्टमेंट करेंगे जहाँ लोगों की बढ़ोतरी हो। प्रो-, इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करना कम दामों पे, लोगों को पीडीएस सिस्टम, खाना प्रोवाइड करना, एजुकेशन और हेल्थ। अब देखो ना, ये चीजें अगर प्राइवेट के हाथ में आ गई तो लोग भूखे मर जाएँगे, लोग इलिटरेट रह जाएँगे, लोग टूटे पज्जे रह जाएँगे अगर हेल्थ फैसिलिटी सरकार के हाथ में ना हो या एजुकेशन फैसिलिटी सरकार के हाथ में ना हो तो। So these are some of the most important and repeated question from this chapter. Why is the tertiary sector becoming so important? इसका वही आ जाता है, rising importance of tertiary sector. ठीक है, why there is a need to protect workers in unorganized sector? Need क्या है बच्चों? क्योंकि वहाँ पे वो एक्सप्लॉइट हो रहे हैं, मिनिमम वेजेस एक्ट नहीं लिया जा रहा है, उनको मैक्सिमम नंबर ऑफ आवर्स काम कराई जा रहा है। Differentiate between organise, unorganised, public, private. और एम्प्लॉयमेंट कैसे आप जनरेट कर सकते हो, अर्बन में या रूरल में। क्रेडिट फैसिलिटीज लेके आओ, लोगों को लिटरेट करो, ट्रेनिंग प्रोवाइड करो, हेल्थ सेक्टर को बेटर करो। ठीक है, क्लियर है? चले अगले चैप्टर की तरफ। Okay, so next chapter is money and credit. As I said, बाप बड़ा ना भैया, सबसे बड़ा रुपया। तो आज हम बात करने जा रहे हैं पैसा और उधार की, यानी कि पैसे के बिना तो भैया कुछ नहीं चलता। आज के टाइम पे पैसा इतना इंपॉर्टेंट है कि अगर आपके पास पैसा नहीं है तो रिश्ते भी टूट जाते हैं, रिश्ते भी खत्म हो जाते हैं। आजमाई हुई बात है बच्चों, गहरी बात है बच्चों। आज अगर पैसा है तो दुनिया करेगी सलाम, अगर पैसा नहीं है तो दुनिया नहीं देगी आप पे ध्यान। ये बात आजमाई हुई बात है। आज आपको लॉस हो जाए, सारे रिश्ते नाते देख लेना दूर भागेंगे। वही आपके पास दोबारा से पैसा आ जाए, वही रिश्तेदार आपको फोन कर करके डिनर लंच पे बुलाएंगे। मैं फिर बोलूंगी, आजमाई हुई बात है और ये फैक्ट बात है, इसीलिए अच्छे से पढ़ो लिखो और खूब पैसा कमाओ। सच में, मतलब, मतलब पढ़ो। देखो यार, क्यों पढ़ रहे हैं हम? एजुकेटेड होने के लिए नहीं, पैसा खूब कमाना है भाई। मैं सही बता रही हूँ, लाइफ में पैसे का वो इंपॉर्टेंस है जो आजकल रिश्तों में नहीं है। ये कड़वा सच है, कलयुग है ना भाई, कलयुग है। तो पैसा तो बहुत कमाना है, इसलिए जी तोड़ मेहनत कर दो, ऐसा पढ़ो, ऐसे नंबर लाओ, ऐसी जॉब पाओ कि बस दुनिया आपको, आपके माँ बाप को सलाम करती रह जाए। क्योंकि मैं फिर बोलूंगी, अगर आज आपके पास पैसा है तो मतलब अगर आपके पास पैसा नहीं है तो दुनिया आप पे नहीं देगी ध्यान, और अगर पैसा है तो भैया दुश्मन भी करेंगे आपको सलाम। चलिए शुरू करते हैं, बहुत हो गया ज्ञान, मनी एंड क्रेडिट की बात। यूज ऑफ मनी की सबसे पहले बात कर लेते हैं। देखो यार, सबसे पहले तो कहानी सुन लो, कहानी बड़ी प्यारी सी है, ये तो मैं कहानी के तौर पे चैप्टर पूरा बता सकती हूँ आप लोगों को। कहानी इतनी सी है। एक समय ऐसा था जब पैसा नहीं था और पैसे से पहले इस्तेमाल किया जाता था बार्टर सिस्टम। बार्टर सिस्टम एक ऐसा सिस्टम था जिसके तहत goods were exchanged with goods, ठीक है, गुड्स को गुड्स के बदले किया जाता था एक्सचेंज। पहले यू इस्तेमाल होते थे काउ, डंकीज, I am चोरी, धीरे धीरे करके भैया आपकी जो भी फसल है, पोटैटो है, शूज है, जो भी है, वो सामान के बदले सामान बेचा खरीदा जाता था। तब पैसा नहीं था, यूज ऑफ मनी तो बात की बात है, पैसा नहीं था तब, तब बार्टर सिस्टम था। लेकिन बच्चों बार्टर सिस्टम के ना कुछ कुछ नुकसान थे, कुछ ड्रॉबैक्स थे। क्या ड्रॉबैक्स थे? सबसे पहला, डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स, यानी कि बच्चों मेरे पास एक पेयर जूते हैं, ठीक है, वन पेयर, मतलब मैं शूज रखती हूँ अपने पास और मुझे लेने हैं पटैटोज। ये मैं हूँ, ये पटैटो वाला है, मैं उसके पास जाती हूँ, मैं कहती हूँ एक पेयर शूज ले ले, मुझे दो किलो पटैटोज दे दे। वो कहेगा मुझे तो पटैटो चाहिए ही नहीं, मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए कपड़े। अब यहाँ पे है क्लोथ्स बेचने वाला, क्लोथ्स बेचने वाला कहता है मुझे तो भैया आलू चाहिए ही नहीं, मुझे आलू नहीं चाहिए, मुझे तो जूते चाहिए। अब यहाँ पे ये बहुत ही कंफ्यूजिंग सिचुएशन हो जाएगी, because if I need potatoes I need to find a potato वाला जिसको चाहिए होंगे जूते। अब ये कहलाता है डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स। ऐसा इंसान ढूंढो जिसको मेरा भी सामान चाहिए और मुझे उसका चाहिए हो। समझ रहे हो ना बात को? तो यहाँ पे ये आती थी दिक्कत। और दूसरी, दूसरी दिक्कत देखना, स्टोर ऑफ वैल्यू, कितना सामान स्टोर कर लोगे, मैं कितने जूते स्टोर कर लूं, चलो जूते कर लिए, पोटैटोज कर लिए, किसी के पास टमाटो है वो कितना स्टोर कर लेगा, पेरिशेबल है, खराब हो जाएँगे, सड़ जाएँगे, कोई नहीं खरीदेगा। तीसरी चीज, आप कैसे आइडेंटिफाई करोगे कि एक पेयर ऑफ शूज के बदले दो किलो आलू मिले, चार किलो आलू मिले या आधा किलो आलू मिले? तो आप वो मेजर, क्या कहते हैं उसको, आइडेंटिफिकेशन ऑफ द मेजर, कितना मेजर लिया जाए। ये तीन बड़े-बड़े ड्रॉबैक्स थे बार्टर सिस्टम के। इसीलिए बच्चों आता है मनी। मनी भी ऐसे नहीं आई, धीरे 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 आई। पहले के जमाने में राजाओं महाराजाओं ने इस्तेमाल करने शुरू किए गोल्ड और सिल्वर के कॉइन्स, कॉपर के कॉइन्स, लेकिन वो कॉइन्स खुद में ही उनकी वैल्यू काफी अच्छी हुई करती थी। धीरे धीरे उनको समझ में आया कि भैया सरकार इज वेरी चालाक ब्रो, ये तो बर्बाद हो जाएंगे हम। फिर निकले बच्चों सिक्के, नोट, करेंसीज, हमारी इंडियन रुपी करेंसी जो लाई गई by father of all the banks, Reserve Bank of India. अब मनी का काम क्या है? पहली बात तो मनी का काम क्या है? मनी का काम है भैया वो गुड्स एंड सर्विसेज को एक्सचेंज करती है, और साथ ही साथ सबसे बड़ा drawback of barter system, double coincidence of wants को एलिमिनेट कर देती है, गायब कर देती है। अब मुझे जूते चाहिए, अब मुझे आलू चाहिए, मैं जाऊंगी आलू वाले के पास, कितने के दिए भैया, 2 किलो आलू, पैसे दूंगी और आलू लेके आ जाऊंगी। डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स मुझे नहीं चाहिए कि वो मेरे पैसे लेगा कि नहीं लेगा। तो पहले की बार्टर सिस्टम की कहानी हमने पूरी की पूरी पढ़ ली। अब मॉडर्न करेंसी देखो बच्चों, जवानी सिर्फ हमें ही थोड़ी चढ़ती है, हमारा फोन ही थोड़ी अपडेट होता है, अपडेट तो भैया पैसे भी हुए। आप में से कौन कौन है जिसने 500 वो 1000 के नोट्स देखे थे, पुराने वाले 500 के नोट्स देखे थे? आप में से कौन कौन है? है भाई? हाँ, 2016 में गायब हुए थे ना वो डिमोनेटाइजेशन, तो भैया आपके सामने ही है, 2000 का पिंक पिंक नोट आया, वो भी बंद हो गया। तो कितने ज्यादा इनोवेशन आए। हमने, मैंने अपने टाइम पे बेटा 25 पैसे भी देखे हुए मेरे सामने बंद हुए थे, 50 पैसे भी देखे मेरे सामने बंद हुए थे, यूज होने ही। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे आते हैं पेपर नोट्स और coins. It is not made up of precious metals और इनकी खुद की कोई वैल्यू नहीं है। असर्शन रीजन में ये आता है और आप लोग इसको गलत करके आते हो। बेटा ये बात बिल्कुल सही है, 10 रुपए का नोट यहाँ पड़ा पड़ा 10 का 1000 नहीं हो जाएगा, उसकी अपनी आप में कोई वैल्यू नहीं है, कोई मतलब नहीं है उसका अपने आप में। ओके जी, reason for the acceptance of modern currency, क्यों हर कोई उसको एक्सेप्ट करेगा? क्योंकि it is issued by papa of all the banks RBI, this is authorised by Indian law, इसीलिए ये इस्तेमाल किया जाता है as a medium of exchange. Clear? Deposits in the bank. Now देखिए यार, फॉर्म्स ऑफ मनी में, फॉर्म्स ऑफ मनी में अलग-अलग होते हैं। एक होता है जैसे आपका paper note, currency, credit card, debit card, deposit with banks, crypto currency. अब people deposit extra cash in the bank, वो बैंक में डालते हैं, अकाउंट खोलते हैं और अपने नाम में डाल देते हैं पैसे। इससे उनको क्या मिलता है? सिक्योरिटी मिलती है और साथ ही साथ उनको इंटरेस्ट भी मिलता है डिपॉजिट पे। These deposits are demand deposit. क्यों? क्योंकि all these deposits can be withdrawn on demand. जब आप चाहोगे आप इनको विड्रॉ कर सकते हो, तो इसलिए क्या कहलाएंगे बच्चों? Demand deposits. Money that can be withdrawn on demand is known as demand deposits. तो आप यहाँ पे चेक के थ्रू भी पेमेंट कर सकते हो और यहाँ पे निकलवा के पैसे भी दे सकते हो।
क्लियर बच्चों? अब भैया मैं तो बचपन में बैंक को समझती थी देवता, मैं कहती थी अरे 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 ये तो बिल्कुल एनजीओ का काम कर रहे हैं, एक तो हमारे पैसे की सेफ्टी कर रहे हैं, दूसरा हमारे पैसे को you know interest भी दे रहे हैं। तो वाओ पापा, मैं अपने पापा को बोलती थी पापा बैंक तो भगवान हुए, हमारी सेवा कर रहे हैं, इतना रिस्क उठा रहे हैं, उनके यहाँ तो चोर आ सकते हैं, डाकू आ सकते हैं डाका डालने। लेकिन भैया जैसे जैसे मैं बड़ी हुई, पढ़ाई करी, मैंने कहा यार रीमा तू तो बड़ी लल्लू थी, ये बैंक तो भैया धंधा कर रहे हैं, और ऐसा वैसा नहीं तगड़े वाला धंधा कर रहे हैं भैया ये तो। बाद में कहानी समझ में आई, तुम्हें भी कहानी बताऊंगी मैं। पहले फंक्शंस ऑफ बैंक कर लेते हैं, ये भी आ सकता है बच्चों, इंपॉर्टेंट है। आरबीआई के फंक्शंस बता दीजिए, ये भी आ सकता है, सिर्फ बैंक के फंक्शन बता दीजिए, ये भी आ सकता है। तो बैंक क्या करता है, बैंक एक्स्ट्रा कैश को डिपॉजिट करता है, ये अपने पास पंद्रह परसेंट होल्ड भी करके रखता है, बाकी सारा ये लोन पे दे सकता है लोगों को, बाकी पंद्रह परसेंट होल्ड करके रखता है कि बाय चांस कोई उठ के आ जाए सोता जागता कि मुझे मेरा पैसा दो तो दे सकूं। Bank extend loans to the people and charge higher rate of interest. देखो यार बच्चों, क्वेश्चन आता है कि how do banks earn, bank पैसा कैसे कमाते हैं। अरे बाबा कहाँ पे हूं मैं, यहाँ पे, यहाँ पे मैं डालती हूँ एक नई स्लाइड प्यारी प्यारी, और यहाँ पे इस नई स्लाइड पे मैं आपको पूरा एक्सप्लेन करना चाहूंगी बच्चों, how do banks earn. Compact है तो क्या हुआ, पता तो होना चाहिए, है ना भाई। How do banks earn, आओ देखते हैं how do banks earn देखते हैं। ई नोट पे पढ़ा रही थी ना तुमको और मजा आता है यार। यहाँ पे मैं करेक्टर ले लेती कोई, अब करेक्टर मुझे लेना नहीं आता, मुझे ना ज्यादा यूज करना नहीं आता, माइंड मत करना। देखो जी, पहले तो मैं यहाँ पे ड्राइंग बना लेती हूँ अपनी प्यारी सी। ड्राइंग कहती है कि ये है बच्चों एक बैंक, बैंक ठीक है, ये है बच्चों डिपॉजिटर, पैसे डिपॉजिट करने वाला, और ये है बच्चों बोरोअर, पैसे उधार लेने वाला। अब डिपॉजिटर गया बैंक के पास और बैंक में जमा करा दिए दो हजार रुपए, दो हजार रुपए जमा करा दिए। बैंक ने कहा मैं तुझे एक परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट दूंगा। भैया डिपॉजिटर हैप्पी हो गया, मेरा पैसा भी सेव और भैया मुझे इंटरेस्ट भी मिल रहा है। दो हजार का एक परसेंट कितना हो गया बच्चों, बीस रुपया। तो भैया यहाँ पे बैंक ने इसको बीस रुपया इंटरेस्ट रेट दे दिया, दो हजार बीस रुपए मिल गए।
डिपॉजिटर आया बैंक के पास, मुझे लोन दे दो, बैंक ने दिया 2000 लोन इसको। बैंक ने कहा मैं तुझसे लूंगा 10% रेट ऑफ इंटरेस्ट। अब बोरोअर ने इनको कितना दिया? 200 रुपया, है ना? एक मिनट यार, मैं गलत किए ना, 1% 20 हो गया, ठीक है, और 10% 200 रुपया, ठीक तो हो गया। हम भी कंफ्यूज जा रहे हैं, ठीक किया हमने, 200 रुपया। अब आप देखो बैंक की इनकम क्या हो गई, बैंक की इनकम क्या हो गई, इंटरेस्ट रेट में डिफरेंस, यानी कि 200 माइनस 20, 180 रुपया बैंक 2000 रुपए से ही कमा गया। And that's how bank earn, banks कमाते हैं ऐसे। क्लियर बच्चों, एकदम क्लियर? तो ऐसे बैंक कमाते हैं। आइए आरबीआई के फंक्शंस पढ़ लेते हैं। आरबीआई क्या करती है, इंपॉर्टेंट है बेटा ये क्वेश्चन, 5 नंबर में मनी एंड क्रेडिट से क्वेश्चन आ रहा है हर प्री बोर्ड में। Every pre board has 5 marker from money and credit. How do banks earn? RBI के फंक्शंस इंपॉर्टेंट। सारे बैंकों को देखता है बेटा कि वो अपने पास वही 15% रिजर्व करके रख रहा है कि नहीं रख रहा। इंश्योर करता है कि बैंक सिर्फ गरीब अमीरों को लोन थोड़ी दे रहा, गरीबों को भी दे रहा है कि नहीं दे रहा। सारे के सारे ये भैया सबमिट करता है, बैंक की सारी रिपोर्ट्स देखता है। अब बात, अब देखो मनी वाला टॉपिक खत्म, अब हम बात करेंगे क्रेडिट वाले की बात। उधार, बेटा उधार भी है ना आपकी लाइफ में एक पॉजिटिव रोल भी प्ले करता है, एक नेगेटिव रोल भी प्ले करता है। पॉजिटिव रोल भी प्ले करता है भैया, उधार से लोग कहां से कहां पहुंच गए, और नेगेटिव रोल भी प्ले करता है कि उधार से लोग कहां से कहां पहुंच गए। दोनों एक्सप्रेशन में फर्क है, <laughs> दोनों एक्सप्रेशन में बहुत फर्क है। क्रेडिट एक ऐसा एग्रीमेंट होता है जहां पे एक लेंडर वादा करता है कि मुझे अभी आप गुड्स दे दो, मैं इसका पैसा आपको चुका दूंगा फ्यूचर में। Credit can play a positive role when it enables the borrower in increase his earnings, और एक नेगेटिव रोल भी प्ले करता है। पॉजिटिव की बात करें तो आपकी कहानी में सलीम की कहानी है आपकी किताब में। सलीम एक शू मेकर था, उसने लोन लिया, उसने लोन लेके बढ़िया शू का ऑर्डर पूरा किया, लोन भी चुका दिया और उसको पैसा भी प्रॉफिट भी हो गया। वही कहानी थी नेगेटिव रोल में स्वप्ना जी की। स्वप्ना ने लोन लिया लेकिन उसकी खेती खराब हो गई, खेती खराब हो गई, उसने एक और लोन लिया पुराने लोन को चुकाने के लिए, और वो फंसती चली गई डेट ट्रैप में, उधार के जाल में फंसती चली गई वो। तो बस ये बहुत बड़ा एग्जाम्पल है किसका, कि credit plays a positive and a negative role. Okay, it can play any role. Now terms of credit, आप उधार लेने जाओगे ऐसे तो है नहीं वो आपको यूँ ही उधार दे देंगे, कुछ पूछेंगे ही नहीं। तो कुछ टर्म्स होती हैं, वो आपसे इंटरेस्ट रेट बताएँगे कि कितना इंटरेस्ट आपका लगेगा भैया, अगर आप लोन लेते हो तो कितना इंटरेस्ट आपको पे करना पड़ेगा। दूसरा, क्या कोलेटरल रख रहे हो? कोलेटरल का मतलब होता है गिरवी क्या रख रहे हो आप, क्या गिरवी रख रहे हो आप? लोन लेने आए हो, आप क्या गिरवी रखोगे? ऐसी थोड़ी लोन दे दूँगी मैं आपको। आप अगर भैया गोल्ड पे लोन लेने आए हो गोल्ड गिरवी रखोगे, घर पे लोन लेने आए हो घर गिरवी रखोगे, गाड़ी पे लोन लेने आए हो गाड़ी की चाबी गिरवी रखोगे, उसकी आरसी गिरवी रखोगे। Documentation proper, your Aadhaar card, your PAN card, your address proof, your salary and mode of repayment. How will you pay, what will be the EMIs, equitable monthly instalments क्या होंगी आप। नाउ हम लोन कहाँ से ले सकते हैं? दो सोर्सेज हैं, formal and informal. Formal sources वो सारे सोर्सेज होते हैं जो कि आरबीआई के अंडर आते हैं। इनफॉर्मल में कोई सुपरविजन के लिए बॉडी नहीं बैठी हुई। यहाँ पे कौन होता है? आरबीआई। यहाँ पे कौन होता है? आरबीआई के द्वारा सुपरवाइज्ड होती है, वहाँ कोई नहीं होता। लो रेट ऑफ इंटरेस्ट है, इनफॉर्मल में ज्यादा होता है। साथ ही साथ यहाँ पे एग्जाम्पल्स में आते हैं बैंक, कोऑपरेटिव्स, और वहाँ पे एग्जाम्पल में आते हैं कौन? Friends, family, relatives, money lenders, ये सब इसमें आते हैं। रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा होता है, कोई सुपरवाइज नहीं करता और अनफेयर मीन्स इस्तेमाल किए जाते हैं लोन वापस लेने के लिए। Formal sector meets only partially credit needs of rural India, तो इसलिए इनको एक्सपैंड होने की बहुत बहुत ज़रूरत है और ये एक्सेसिबल रहे रूरल एरियाज के लिए भी, ताकि वो लोग एक्सप्लॉइट ना हो। और इस चीज़ के लिए एक चीज़ की शुरुआत की गई, पाँच नंबर का 80% आने वाला ये सवाल, 80% चांसेस है इस सवाल के आने के, role of self help groups. ध्यान से सुनिएगा, बहुत आसान है। सेल्फ हेल्प ग्रुप्स में 15 से 20 लोगों का ग्रुप होता है, औरतें होती हैं मेजॉरिटी में, कई आदमी भी होते हैं। 25 से 100 रुपए कंट्रीब्यूट करते हैं मंथली आके, और जिसको भी नीड होती है, इस्तेमाल होता है, उसको दे देते हैं। कोई कोलेटरल नहीं लगता, कोई डॉक्यूमेंटेशन नहीं लगता, विश्वास के दम पे ऐसा किया जाता है। सेव करते हैं इसके अंदर 25 से 100 रुपए, 15 से 20 लोग होते हैं। रेगुलर सेविंग्स की वजह से ये लोग एलिजिबल हो जाते हैं बैंक से भी लोन लेने के। बहुत सारे ऐसे सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं जो बैंक की नजरों में आ जाते हैं और बैंक इनको फिर लोन दे देता है। साथ ही साथ रीपेमेंट जो होती है वो लोन की, वो पूरी ग्रुप के द्वारा बॉन्ड की जाती है कि अगर कोई इंसान बाय चांस ना रीपे कर पाया तो हम सब मिलके कर देंगे। विमेन सेल्फ रिलायंट हो जाती हैं और साथ ही साथ इनको अपॉर्चुनिटी मिलती है to discuss about their health, nutrition और डोमेस्टिक इश्यूज।
बेटा इसी के अंदर कॉपरेटिव्स का भी काफी अच्छा रोल है, जिसमें ग्रामीण बैंक एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, मोहम्मद यूनुस के द्वारा, अ, स्टार्ट किया गया और काफी सारे लोग इसमें इन्वॉल्व हुए। ऐसे ही बहुत सारे कॉपरेटिव्स बनाए जाते हैं फार्मिंग फील्ड में, कृषक, अ, कॉपरेटिव है जैसे, सारे फार्मर्स उसमें जुड़े हुए हैं और ये लोग अपनी कम्युनिटी में लोन्स प्रोवाइड करते हैं बहुत ही कम rate of interest, no collateral के बेसिस पे। तो ये कुछ एफर्ट्स हैं जो लोगों के द्वारा किए गए हैं, अ, क्रेडिट के सेक्टर में। That's all for money and credit. Now the most repeated question, how do banks mediate between those जिनके पास एक्स्ट्रा पैसा है और जिनके पास नहीं है। तो एक्स्ट्रा पैसा वाला वो डिपॉजिटर हो गया और जिसके पास नहीं है वो बोरोवर हो गया। तो इनके बीच में क्या करते हैं, ये मीडिएट करते हैं। दूसरा, functions of RBI, positive negative role of credit, then differentiate between formal and informal, role of SHGs, terms of credit के बारे में एक्सप्लेन करना आ जाता है। So these are the all 6 questions that are most expectedly coming from money and credit chapter. And that's how we have finished our money and credit. Now we are moving towards the last chapter of economics, that is globalization. Now what is globalization बच्चों? ग्लोबलाइजेशन का मतलब देखो, ग्लोबल वर्ल्ड एक आपका किसमें है, एक हिस्ट्री में भी है, और यहाँ पे हम बात करने लगे हैं इको के ग्लोबलाइजेशन की। ग्लोबलाइजेशन का मतलब होता है अपने प्रोडक्ट को वर्ल्ड वाइड अवेलेबल कराना, दुनिया भर में आपका वर्ल्ड ट्रैवल करे, आपका सामान ट्रैवल करे, आपका काम ट्रैवल करे, this is known as globalization. Globalization से देश प्रॉस्परस होता है, देश की डेवलपमेंट होती है, फॉरेन इन्वेस्टमेंट ट्रेड की बढ़ोतरी होती है, और इस सबको कैपेबल बनाया हमारे देश के आईटी सेक्टर ने, टेक्नोलॉजी ने और साथ ही साथ मल्टीनेशनल कंपनीज ने। आइए शुरू करते हैं इस चैप्टर को। बहुत ही छोटा सा चैप्टर ये बचा है। So what is globalization? Globalization is the process of rapid integration of production between the countries. आपस में कंट्रीज का रैपिड इंटीग्रेशन को ग्लोबलाइजेशन कहा जाता है। There is a movement of goods, services, technology and साथ ही साथ लोगों की अलग-अलग कंट्रीज में, जिसकी वजह से ग्लोबलाइजेशन इनेबल हुआ है। Now what factors have enabled globalization in India is, पहली बात रोल ऑफ टेक्नोलॉजी। देखिए रोल ऑफ टेक्नोलॉजी में ट्रांसपोर्टेशन ने, कम्युनिकेशन ने बहुत ही अच्छा रोल प्ले किया है, जिसकी वजह से ग्लोबलाइजेशन बहुत सक्सेसफुल रहा है। ट्रांसपोर्टेशन से गुड्स की डिलीवरी बहुत ही जल्दी और कम कॉस्ट पे हो जाती है। इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन के बेसिस पे देखा जाए तो टेलीकम्युनिकेशन ने बहुत ही स्पीडी और ट्रांसपोर्टेशन करना शुरू कर दिया देश भर में। इंटरनेट ने बहुत ही इजी बना दिया कम्युनिकेट करना। आज हम वीडियो कॉल पे कोई भी डील फाइनलाइज कर सकते हैं, ऑनलाइन बैठे-बैठे कितने दूर-दूर बैठे हुए बच्चों को पढ़ा सकते हैं। ये सब पॉसिबल हुआ बिकॉज ऑफ ग्लोबलाइजेशन। अब ग्लोबलाइजेशन में एक और कंसेप्ट आता है बच्चों, अ, एक सेकेंड, मैंने यहाँ पे एक स्लाइड छोड़नी भूल गई, मैंने आपको कुछ कंसेप्ट्स खुद समझाने थे इसलिए।
हाँ, तो जैसे कि ग्लोबलाइजेशन के साथ साथ एक और चीज लाई गई बच्चों, लिबरलाइजेशन। बेटा इसका कंप्लीट वन शॉट ऑलरेडी इसी चैनल पे है, you can search globalisation by Reema ma'am, my name is Reema, repeating again, आप सर्च कर सकते हो, जिसके अंदर अपडेटेड सिलेबस के साथ मैंने पूरा ये चैप्टर पढ़ाया हुआ है। लिबरलाइजेशन का मतलब होता है removal of restrictions on trade. Trade के ऊपर से रिस्ट्रिक्शंस हटाने को लिबरलाइजेशन कहा जाता है। एंड साथ ही साथ बच्चों, ये जो लिबरलाइजेशन है इसने भी हमारे देश में ग्लोबलाइजेशन को काफी सक्सेसफुल बनाया है। इसी के साथ पॉसिबल हुआ फॉरेन इन्वेस्टमेंट। फॉरेन इन्वेस्टमेंट का मतलब क्या होता है? Investments made by MNCs. अभी एमएनसीज एक्सप्लेन कर रही हूं मैं आपको। और यहीं पे फॉरेन ट्रेड का मतलब क्या होता है? ऑल्दो एमएनसीज वैसे नहीं आता है, लेकिन एक प्री बोर्ड में आया हुआ था तो मैंने कहा मैं बताऊंगी आप लोगों को। फॉरेन ट्रेड क्या होता है? ट्रेड बिटवीन टू कंट्रीज। और ये भी पॉसिबल कैसे हुआ? Because of globalisation. History वाला ग्लोबलाइजेशन का भी वन शॉट मैंने डाला हुआ है और वो भी मैं अभी आपको ऑब्वियसली बात है आगे एक्सप्लेन करूंगी इसी सीरीज में, इसी लेक्चर में, तो वो भी मैं आपको बताऊंगी। लेकिन वहां पे हिस्ट्री ऑफ ग्लोबलाइजेशन है, कैसे ग्लोबलाइजेशन की शुरुआत हुई। अब हम बात करते हैं एम एन सीज की। एम एन सीज की फुल फॉर्म होती है मल्टी नेशनल कंपनी या फिर कॉरपोरेशन भी बोलते हैं। ये जो बेटा कंपनीज होती हैं, कॉरपोरेशंस होती हैं, इनका हेडक्वार्टर तो एक ही जगह पे होता है, हेडक्वार्टर एक कंट्री में होता है, बाकी कंट्रीज में इनके क्या होते हैं? आउटलेट्स होते हैं। ऐसा क्यों किया जाता है बच्चों? देखो पहले क्या करते हैं कि लोग ना पहले ट्राई करते हैं। जैसे आपने कोका कोला बनाई, अब कोका कोला आपने पहले भारत भेजी, भारत भेजी, वहां पे लोगों को बहुत पसंद आई, इन्होंने वहां पे भी अपना एक आउटलेट खोल दिया। इन्होंने साउथ अफ्रीका भेजी, साउथ अफ्रीका में वहां पे भी लोगों को पसंद आई, इन्होंने वहां पे भी अपना आउटलेट खोल दिया। धीरे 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 करके पूरे वर्ल्ड पे, पूरे ग्लोब पे इन्होंने कैप्चर कर लिया। कोका कोला को कौन नहीं जानता, पेप्सी को कौन नहीं जानता। तो ये एक ग्लोबलाइज आइटम बन चुका है। नेस्कैफे, मैगी, ये सब ग्लोबलाइज आइटम है। कैडबरी ग्लोबलाइज आइटम है। तो ये सारी चीजें ग्लोबलाइज क्यों हुई? ये एमएनसीज की वजह से। ये एमएनसीज एक जगह पे हेडक्वार्टर रखे बैठी होती हैं और बाकी जगहों पे इनके क्या होते हैं? आउटलेट्स होते हैं। This is MNC.
इस चैप्टर में से क्या क्या क्वेश्चन मैंने देखे हैं, पहली बात तो दो से तीन नंबर के इसके क्वेश्चंस आ रहे हैं। सबसे पहला क्वेश्चन मैंने देखा, how globalization and MNCs have a great impact on life of workers. Yes बेटा, ग्लोबलाइजेशन के आने की वजह से कंज्यूमर पे क्या इफेक्ट पड़ा या प्रोड्यूसर पे क्या इफेक्ट पड़ा, ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं, तो आप ये आराम से बना के लिख सकते हो। देखिए बच्चों, कंज्यूमर पे क्या इफेक्ट पड़ा, उनको मिली, यहाँ पे वर्कर्स की है, वर्कर्स को जॉब अपॉर्चुनिटीज मिली, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन हुई, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इंप्रूव हुआ, लेकिन कई जगहों पे स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इंप्रूव नहीं भी हुआ। अगेन वही रिक्शा पुलर वाला एग्जाम्पल आप दे सकते हो। How is the competition affecting workers, मतलब इंडियन एक्सपोर्टर्स को क्या फर्क पड़ा बेटा, इनको they faced competition, competition face करना पड़ा, कई लोग कोप अप भी नहीं कर पाए। एमएनसीज ने आके, देखो यार एमएनसीज का पूरा टॉपिक नहीं है आपके में, लेकिन अगर होता तो मैं आपको बता दी कि एमएनसीज कैसे घुसती हैं। एमएनसीज लोकल कंपनी को या तो पूरा एक्वायर कर लेती हैं या उनके साथ जॉइंट सेक्टर बना लेती हैं, ऐसा होता है। ग्लोबलाइजेशन को क्या इनेबल किया, तो ग्लोबलाइजेशन को इनेबल क्या क्या किया बच्चों, आईटी सेक्टर ने, लिबरलाइजेशन ने और एमएनसीज ने। फॉरेन इन्वेस्टमेंट, फॉरेन ट्रेड की मैंने आपको डेफिनेशन ऑलरेडी बता दी। Effect on consumers and producers भी आप कर सकते हो। जैसे कंज्यूमर्स पे क्या प्रभाव पड़ा, तो बेटा कंज्यूमर्स को क्या मिल गई, ग्रेटर चॉइस मिल गई, उनको क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट मिलने लगा, उनको लो कॉस्ट पे गुड्स मिलने लगे कंपटीशन की वजह से। प्रोड्यूसर्स में क्या लिख सकते हो आप, हैवी कंपटीशन फेस करना पड़ रहा है, बेटर टेक्नोलॉजी को एक्सेस करना पड़ रहा है। तो ऐसे आप कंज्यूमर्स और प्रोड्यूसर्स के बेसिस पे भी क्वेश्चन आ सकता है। तो this is all for economics. चार चैप्टर हम लोगों ने पूरे निपटा लिए हैं। अब हम शुरू करेंगे geography. तो अब आ जाती है हमारी geography की बारी, हमारे भूगोल की बारी, हमारे देश को समझने की बारी। इसको शुरू करने से पहले पहले तो मैं आपको बता दूं कि इस बार लाइफ लाइंस डिलीटेड है और लाइफ लाइन से आने वाला है सिर्फ और सिर्फ मैप, पोर्ट्स आ जाएंगे एटसेट्रा एटसेट्रा। ऑल्सो मैं इस सेशन में हिस्ट्री के मैप तो कवर करूंगी, लेकिन मैप geography का कवर नहीं करूंगी, रीजन भी बताऊंगी एट द एंड। लेकिन पहले आप मेरी बात सुन लीजिए ध्यान से। पांच चैप्टर्स, छह chapters, resources, forest, water, agriculture, mineral, manufacturing, छह चैप्टर्स, छह के छह चैप्टर्स हैं लर्निंग। आप मुझे कहते हो मैम क्रॉप्स याद नहीं होती, आप मुझे कहते हो मैम इंडस्ट्रीज याद नहीं होती, मिनरल्स याद नहीं हो रहा, मेरी जान कोई ट्रिक बता दो। मेरी जान, मेरे बच्चों, आप कितनी ट्रिक्स याद कर लोगे, एग्रीकल्चर की याद कर लोगे, मिनरल्स, आप बताओ एक चीज को याद करने के लिए तुम्हें और दूसरी चीज याद करनी पड़े तो मुश्किल है। इसीलिए इस प्रॉब्लम का थोड़ा सा सोल्यूशन मैं आज लेके आई हूँ, और वो है जितने पॉसिबल थे मैं टेबल्स बना के आई हूँ, टेब्यूलर फॉर्म में लेके आई हूँ, ताकि आप लोगों को quick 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 revise and recall करने में मदद मिले। तो बिना समय व्रत, व्यर्थ, व्यर्थ किए let's begin with the first chapter of geography, and that chapter is resources and development. देखिए बच्चों, डेवलपमेंट नाम का चैप्टर आपने इकोनॉमिक्स में पूरा पढ़ लिया। अब पहले हम बात करने वाले हैं रिसोर्सेज के बारे में। तो रिसोर्सेज क्या होते हैं बच्चों? ऐसी कोई भी चीज जो हमारी नीड को सेटिस्फाई कर दे उसे कहा जाता है रिसोर्स। भूख लगी है खाना खा लिया, रिसोर्स। प्यास लगी है पानी पी लिया, पानी रिसोर्स। गर्मी लग रही है एसी चला लिया, एसी रिसोर्स। सर्दी लग रही है जैकेट पहन ली, jacket resource. Everything and anything which satisfies human need is known as a resource. तो बेसिकली रिसोर्स जो है वो टेक्नोलॉजिकली एक्सेसिबल होना चाहिए, हम उसको पकड़ सके, इकोनॉमिकली फीजिबल होना चाहिए, within the you know pocket friendly होना चाहिए, और बेटा कल्चरली एक्सेप्टेबल होना चाहिए। ऐसी कोई भी चीज ना हो जो आपकी नीड को सेटिस्फाई कर रही है जो इलीगल हो, जो भैया इलीगल हो, ठीक है ना। चलिए, इंटरडिपेंडेंस, ऑब्वियसली हम लोग डिपेंड करते हैं रिसोर्सेज पे, और रिसोर्स भी अपने किसी काम के नहीं है अगर हम ह्यूमन बींग्स उसको इस्तेमाल ना करें। So basically human beings interact with the nature through technology and create institutions to speed up the economic development. और इसी तरीके से हम लोग एक दूसरे के साथ क्या हैं, कनेक्टेड हैं। तो basically resources are of two types, natural and human made. Natural वो होते हैं जो रीन्यूएबल हैं, नॉन रीन्यूएबल हैं। रीन्यूएबल यानी कि जो हमारे पास ऑलरेडी अवेलेबल है, रिन्यू हो जाते हैं जल्दी जल्दी। नॉन रीन्यूएबल जो कि रिन्यू होने में बहुत समय लगाते हैं। और कुछ होते हैं ह्यूमन बेस्ड। ह्यूमन बेस्ड मतलब हम उसका कितना क्वालिटी क्वांटिटी इस्तेमाल कर रहे हैं और किस किस इंस्टीट्यूशंस में वो बन रहे हैं, बनाए जा रहे हैं, जो हम लोग अपने केमिकल्स, फर्टिलाइजर्स एटसेट्रा जो भी हम यूज करके बना रहे हैं। Majorly classification of resources is deleted, but one marker आ सकता है, इसलिए मैं कराऊंगी। क्लासिफिकेशन ऑफ रिसोर्सेज में ओरिजिन के बेसिस पे दो हैं, बायोटिक एंड अबायोटिक। बायोटिक में आते हैं सारे के सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स और अबायोटिक में आते हैं सारे के सारे नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म। देखो मैं सारा एक्सप्लेन तरीके से लाई हूं, ये देख लो कि भैया ओरिजिन के बेसिस पे बायोटिक अबायोटिक, लिविंग सिस्टम है, नॉन लिविंग सिस्टम है। लिविंग बोले तो फ्लोरा फौना, नॉन लिविंग बोले तो रॉक मेटल। इजीली गूगल पे डालो, आराम से ये टेबल्स मिल जाते हैं।
एग्जॉस्टिबिलिटी के बेसिस पे रीन्यूएबल है, नॉन रीन्यूएबल है। रीन्यूएबल कौन से, अभी मैंने आपको बताया, जो रिसोर्सेज हम बार बार इस्तेमाल कर सकते हैं वो रिन्यू हो जाते हैं इजीली, जैसे कि सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी। फिर आता है आपका रिसोर्सेज जो बहुत समय लेते हैं बनने में दोबारा या बनने बहुत मुश्किल होते हैं, जैसे फॉसिल फ्यूल्स। फॉसिल फ्यूल्स में आपका आ सकता है कोल, पेट्रोलियम, ठीक है। अब आता है बच्चों ओनरशिप, कौन ओन कर रहा है रिसोर्सेज को, क्या वो इंडिविजुअल रिसोर्सेज हैं, अभी ये स्टाइलस मेरा है तो ये ओनरशिप होगी इंडिविजुअल की। कम्युनिटी रिसोर्सेज जो एक कम्युनिटी मिलके यूज कर रही है, जैसे कि हमारी science and fun की ऐप के पेड कोर्सेज, उसमें जिसने एक्सेस लिया हुआ है, जिसने खरीदा हुआ है क्रैश कोर्स या कोई भी कोर्स, वो वाले कोर्स वो एक्सेस कर पा रहे हैं, तो वो कम्युनिटी, उसी कम्युनिटी को मिलेगा। नेशनल जो पूरे नेशन का है, अब कम्युनिटी में आप जैसे अपार्टमेंट का कर सकते हो, जैसे अपार्टमेंट में मंदिर होता है वो अपार्टमेंट वाले यूज कर सकते हैं, या मंदिर होता है वो यूज कर सकते हैं, जिम होता है वो यूज कर सकते हैं अपार्टमेंट वाले। नेशनल जो नेशन से बिलोंग करते हैं, इंटरनेशनल जो इंटरनेशनल यानी कि हमें परमिशन लेनी पड़े। ओशन का एरिया बिहाइंड 12 नॉटिकल माइल्स हमें अगर लेना है तो हमें पूछना पड़ेगा उससे जुड़ती हुई कंट्री से, ठीक है। Last is status of development. Status of development के बेसिस पे number 1 potential, number 2 developed, number 3 stock, number 4 reserves. Potential वो होते हैं जिसकी टेक्नोलॉजी अवेलेबल है लेकिन रिसोर्सेज अभी भी यूज नहीं किए गए हैं उस लेवल पे जिस लेवल पे हम कर सकते हैं, अभी रखे हुए हैं, जैसे सोलर और विंड एनर्जी। डेवलप्ड जो अभी हम यूज कर रहे हैं, कोल पेट्रोलियम हम यूज कर रहे हैं। स्टॉक टेक्नोलॉजी अवेलेबल नहीं है, गाड़ी खड़ी है घर के नीचे लेकिन चलानी नहीं आती है, वो वाली बात हो गई। Hydrogen from water, H two O में से हम हाइड्रोजन का इस्तेमाल कर सकते हैं, कैसे, अभी उसकी टेक्नोलॉजी नहीं है। रिजर्व्स पार्शियली यूज हो रहे हैं, हमने उसको भैया फ्यूचर के लिए रख रखा है, सेव करके रख रखा है कि भैया रिवर वाटर हो गया, अब रिवर वाटर को हम लोग इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन में भी यूज कर सकते हैं, लेकिन अभी नहीं कर रहे, अभी नीड नहीं है। बेसिकली रिवर वाटर मतलब लेक वाटर, जो स्टिल वाटर है उसमें भी स्पीड अप करके हम यूज कर सकते हैं, लेकिन हम नहीं कर रहे हैं। डिलीटेड पोर्शन है लेकिन एक नंबर में ना आ जाए इसलिए मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए। Impact of indiscriminate use of resources, अगर हम रिसोर्सेज को इनडिस्क्रिमिनेटली यूज करेंगे तो क्या होगा, डिप्लीट हो जाएँगे बेटा रिसोर्सेज, रिसोर्सेज कुछ ही हाथों में रह जाएँगे, ग्लोबल क्राइसिस आ जाएगा, ओजोन लेयर डिप्लीशन हो जाएगी अगर हम ज्यादा यूज करते चले जाएँगे। इसीलिए आता है कंसेप्ट ऑफ सस्टेनेबल डेवलपमेंट, जो हमने डेवलपमेंट चैप्टर में भी पढ़ा था।
ऐसी डेवलपमेंट जो हम लोग प्रेजेंट जनरेशन की नीड को फुलफिल करते हैं और फ्यूचर के लिए बचा के रखते हैं, सेव करके रखते हैं, उसे कहा जाता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट। अब बात करते हैं एक अर्थ समिट की। ये बेटा या तो मतलब वन मार्कर में भी देखा है मैंने प्री बोर्ड में बच्चों के, उसी में देखा है एजेंडा 21 पे question. Rio de Janeiro Brazil में हुई एक मीटिंग, कब हुई? 1992 में हुई। 100 से अधिक कंट्रीज आई इसके अंदर। एम क्या था? इन्वायरमेंट को और हमारी सोशल इकोनॉमी को बढ़ाना है। इसको कहा गया agenda 21। Simple. Basically environmental damages, poverty, diseases से लड़ना है। ग्लोबली उसमें सहयोग चाहिए अलग-अलग कंट्रीज का, इसीलिए एजेंडा 21 सभी कंट्रीज ने माना और उसको लागू किया गया। नाउ हमारे देश में बहुत अलग-अलग तरीके के रिसोर्सेज पाए जाते हैं, काफी डाइवर्सिटी है। अब डाइवर्सिटी अगर देखा जाए तो स्टेट्स जैसे कि छत्तीसगढ़, झारखंड, मध्य प्रदेश, ये सब मिनरल्स में, कोल डिपॉजिट्स में काफी रिच है। अरुणाचल प्रदेश बहुत ज्यादा रिच है वाटर में, इंफ्रास्ट्रक्चर में। राजस्थान में है बहुत ही अधिक विंड एनर्जी और साथ ही साथ सोलर एनर्जी, लेकिन भैया वहां वाटर की कमी है। यार ऑब्वियस सी बात है, हमारे पास कुछ है तो सामने वाले के पास दूसरा कुछ है। लद्दाख में काफी कल्चरल हेरिटेज है, but it is deficient in water, लेकिन यहाँ पे भी पानी की समस्या है बच्चों, ठीक है। अब रिसोर्स प्लानिंग देखो यार, अभी अभी बताया कि resources are limited in nature, अगर हम उसको ऐसे इस्तेमाल करते रहेंगे तो भैया बहुत दिक्कत आ जाएगी, इसीलिए हम करेंगे रिसोर्स की प्लानिंग। रिसोर्स की प्लानिंग के स्टेप्स आपको एज इट इज लर्न करने हैं। Step number one, step number one कहता है आइडेंटिफाई करो कि कितने रिसोर्सेज हैं, कितने रिसोर्सेज हैं। आप बेटा जब भी कुछ इन्वेस्टमेंट करते हो, आप अपने पॉकेट देखते हो ना, पैसे देखते हो ना, सिमिलरली। दूसरी चीज आपको क्या करना है, प्लांट बेसिकली एक ऐसा स्ट्रक्चर बनाना है जहां पे आप लोग रिसोर्स डेवलपमेंट को, प्लान को लागू करोगे, आइडेंटिफाई करोगे। जैसे आपने देखा अरुणाचल प्रदेश में वाटर की कमी है, राजस्थान में वाटर की कमी है। अब आप जो आपने रिसोर्स प्लान बनाया है और जो आपका डेवलपमेंट प्लान है उसको मैच जरूर करोगे, क्योंकि ऐसा ना हो ना डेवलपमेंट प्लान कह रहा है कि भैया नहीं नहीं अभी हमारे पास इतना रिसोर्स है, आप कोल को यूज करो। रिसोर्स प्लान कह रहा है कोल तो पड़ा ही नहीं है, कहाँ से यूज करो? तो आपस में आपकी हो जाएगी लड़ाई, किसकी माने किसकी ना माने, लोग कंफ्यूज ही आ जाएंगे और भैया रिसोर्सेज वेस्ट होंगे। तो इसलिए हमेशा डेवलपमेंट प्लान को रिसोर्स प्लान से मैच कर लेना चाहिए। लास्ट स्टेप है ये, यह है स्टेप नंबर 2, ये स्टेप स्टेप्स में ही लिखने होंगे। और यह है स्टेप नंबर 3।
अब रिसोर्स डेवलपमेंट के factors, technology we all know, हम लोगों के पास टेक्नोलॉजी, इंस्टीट्यूशंस, क्वाल, ये हमने पहले ही पढ़ लिया, वही वाला है। गांधी जी क्या कहते हैं? गांधी जी कहते हैं we have enough for anybody's need but not for anybody's greed. भैया हम लोगों के पास उतना रिसोर्स है कि हम लोगों की डिमांड को फुलफिल कर सकते हैं, लेकिन उनकी लालच को फुलफिल नहीं कर सकते हैं। और वो एक और बात कहते हैं, वो कहते हैं हमें मास प्रोडक्शन नहीं चाहिए कि भैया भर भर के सामान बन रहा है बन रहा है, हमें प्रोडक्शन बाय मासेस चाहिए कि उस प्रोडक्शन में बहुत सारे अलग-अलग लोग इन्वॉल्व भी हो, जुटे भी हो, काम भी कर रहे हो, एम्प्लॉयमेंट भी हो। तो वो ये डिमांड करते थे। अब ये था आपका रिसोर्सेस का टॉपिक। अब हम चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ, इसके वो है लैंड रिसोर्स। देखो बेटा geography का सेक्शन थोड़ा सा बड़ा होने वाला है। लैंड रिसोर्स, लैंड रिसोर्स क्या कहता है? इंडियन लैंड रिसोर्स जो है वो डिस्ट्रीब्यूटेड है। 43% प्लेन एरिया है, नदर्न प्लेन्स जिसे कहा जाता है बेसिकली, हाँ ठीक है। 30% माउंटेनियस रीजन है, 27% प्लेट्यू एरिया पाया जाता है, ठीक है। लैंड यूटिलाइजेशन की बात करें तो बच्चों लैंड यूटिलाइज किया जा रहा है फॉरेस्ट की फॉर्म में, होना चाहिए 33%, लेकिन कम है। Land not available for cultivation, बेटा क्यों होगी कल्टीवेशन, हम क्यों नहीं कर रहे होंगे? या तो वो जमीन बंजर होगी या हम उसको किसी और पर्पस के लिए इस्तेमाल कर रहे होंगे, रोड बनी होगी, बिल्डिंग बनी होगी, कुछ भी बना होगा। Other uncultivated land, permanent pasture land है, या फिर उसको भैया क्रॉप ग्रूव्स के आगे यूज किया हुआ है, या फिर वो कल्चरेबली वेस्ट लैंड है, ज्यादा न्यूट्रिएंट्स नहीं है। फैलो लैंड, खाली लैंड, करंट फैलो, आपने अप टू 1 ईयर उसको खाली छोड़ा हुआ है। Other than current fallow 1 to 5 year तक खाली छोड़ा हुआ है, 1 से 5 साल तक खाली छोड़ा है। खाली छोड़ना मतलब या तो कोई डिस्प्यूट है या फिर वहां पे आपने न्यूट्रिएंट्स रीगेन करने के लिए उसको छोड़ा हुआ है। नेट सोन एरिया, कितना आप एरिया पर एग्रीकल्चर ईयर में सो कर रहे हो, ग्रो कर रहे हो। अब लैंड यूज पैटर्न बहुत 2-3 नंबर में अगर आ जाए तो आ जाए, और उसमें सिर्फ परसेंटेजेस है कि भैया फॉरेस्ट जो है वो 33% होना चाहिए, लैंड अंडर परमानेंट पैस्चर जो है वो भी कम हुई है, other than current fallow land जो है वो पुअर क्वालिटी की अवेलेबल है। साथ ही साथ नेट सोन एरिया 54% देखा गया है टोटल ज्योग्राफिकल एरिया के। अब लैंड में कमी क्यों आ रही है, लैंड डिग्रेड क्यों हो रही है कि भैया बहुत ज्यादा माइनिंग साइट्स बनती चली जा रही हैं। माइनिंग तो कर लेते हैं, उसके बाद लैंड को ठीक ठाक नहीं करते।
ओवर ग्रेजिंग, इतनी ज्यादा ओवर ग्रेजिंग हो रही है। अब देखो यार, हम लोगों को अगर मोमोज की प्लेट दोगे, हम मोमोज खाएँगे, चटनी खाएँगे, प्लेट फेंक देंगे, ऐसा ही करेंगे। लेकिन अगर किसी जानवर को दोगे वो प्लेट भी खा जाएगा, थैली खा जाती है ना गाय अगर आप थैली में रोटी फेंकते हो तो, तो वही वाली बात होगी। तो यही फर्क है ना बच्चों, ग्रेजिंग में वो क्या करते हैं, घास के साथ साथ उसकी जड़ें निकाल लेते हैं, तो लैंड डिग्रेड हो जाती है। वाटर लॉगिंग, वाटर इकट्ठा हो ही जा रहा है, लैंड को खराब करी जा रहा है। Mineral processing, grinding, dumping of industrial influence, ये सभी कारण है बच्चों लैंड के डिग्रेड होने के, खराब होने के। कैसे आप इनको कंजर्व कर सकते हो? पेड़ लगाओ, ग्रेजिंग को मैनेज करो, शेल्टर बेल्ट्स लगाओ, अभी पढ़ेंगे इसके बारे में, सैंड ड्यून्स लगाओ, मिट्टी के टीले ताकि मिट्टी उड़े ना, वेस्ट लैंड को मैनेज करो, माइनिंग एक्टिविटीज को कंट्रोल करो, प्रॉपर इंडस्ट्रियल इन्फ्लुएंस को डिस्पोज करो ट्रीट करने के बाद। अब ये था लैंड का टॉपिक, अब आता है सॉइल का टॉपिक। सॉइल का टॉपिक क्या कहता है भैया? सॉइल भी बेटा एक non renewable kind of thing है, काफी ज्यादा समय लगता है सॉइल को भी बनने में। पहली बात तो नेचुरल है, ऑर्गेनिक है, और आपको लगे मैं बार बार महँगी हूँ, यहाँ क्या देख रही हूँ, तो यहाँ हमारी स्क्रीन लगी होती है जिसपे हम मतलब ये बोर्ड दिखता है, स्क्रीन लगी होती है, आपके कमेंट्स दिखते हैं लाइव क्लासेस में। Soil formation is influenced by micro organisms, animals, humus, साथ ही साथ टेम्परेचर भी, वेदर भी वहां की सॉइल टाइप को अफेक्ट करता है। और तो और रनिंग वाटर, विंड, ये सब सॉइल इरोजन भी करती हैं और सॉइल की फॉर्मेशन भी करती हैं। आइए सॉइल की क्लासिफिकेशन को पढ़ लेते हैं। बहुत ही आसान कर दिया आप लोगों के लिए, बहुत ही आसान। देखिए ये या तो ये टेब्यूलर फॉर्म में वन मार्कर आ रहा है, या फिर आ रहा है भैया उसकी फीचर्स दे रखे हैं, आपको बताना है सॉइल का नाम क्या है, आपको बताना है सॉइल का नाम क्या है। तो एल्यूवियल कहती है ये कहाँ पाई जाती है? Punjab, Haryana, UP, Bihar. Soil texture sandy, loamy, clay, deficient है नाइट्रोजन फास्फोरस में। क्रॉप उगती है sugar cane, paddy, wheat, cereal, और काफी हाई फर्टाइल इन नेचर है, नदर्न प्लेन्स में पाई जाती है। देखो बहुत आसान हो जाएगा इस टेबल से पढ़ना। ब्लैक सॉइल कहाँ कहाँ पाई जाती है? रीगढ़ सॉइल इसका दूसरा नाम है, क्ले मटेरियल है, कॉटन बहुत अच्छे से बनाती है। Red and yellow soil, red and yellow soil Odisha, Chhattisgarh वगैरह में पाई जाती है। Fine grind clay to loam, basically इसमें आयरन के पार्टिकल्स है इसलिए रेड इन कलर है, है ना भाई। Laterite soil reddish brown in colour है, अगेन आयरन ऑक्साइड की होने की वजह से, और कैश्यूज वगैरह पाए जाते हैं यहाँ पे। एरिड सॉइल राजस्थान में सूखा है, वाटर कंटेंट कम है, सॉल्ट ज्यादा है, कैल्शियम कोबाल्ट ज्यादा है। फॉरेस्ट जो सारा माउंटेनियस रीजन में पाया जाता है, एसिडिक सॉइल होती है, और स्पाइसेस, टीक, एप्पल इस पे उगने वाली क्रॉप्स हैं।
Last topic is soil erosion. Soil erosion का मतलब होता है removal of top soil. Top soil अगर हट जाती है, टॉप सॉइल को फर्टाइल सॉइल माना जाता है, वो हट जाती है तो क्रॉपिंग में आते हैं बहुत सारे इश्यूज। अब सॉइल इरोजन की बात करें तो denudation of the soil cover, उड़ जाना, बह जाना, कारण क्या क्या है? नेचुरल फैक्टर्स, विंड, बहुत तेज हवा चल रही है, बहुत तेज पानी आ गया, ह्यूमन एक्टिविटीज जैसे कि डिफॉरेस्टेशन, ओवरग्रेजिंग, जो लैंड वाले हैं ऑलमोस्ट वही, सारे वही। कैसे आप इरोजन को कंट्रोल कर सकते हो? Contour ploughing, terrace farming, strip cropping, shelter belts. Strip cropping धारियों में प्लांटिंग करना, बीच में बड़े-बड़े पौधे लगा देना ताकि हवा बट जाए। टेरेस फार्मिंग, सीढ़ियां लगा देना, पानी का फ्लो कम हो जाए। शेल्टर बेल्ट्स, ऐसे डब्बों में खेती करना, अगेन पानी का फ्लो कम हो जाए, विंड का बहाव कम हो जाए। कॉन्टोर प्लोइंग, कॉन्टोर्स में खेती करना, again level of water and wind will decline. So basically gullies क्या होते हैं, गलीज क्या होते हैं? जब बहुत तेज बहता हुआ पानी सॉइल को काट देता है और गड्ढे बना देता है, उसे कहा जाता है गली इरोजन। ओके, और तो और इसे रिवाइंस भी कहा जाता है, deep channels created by fast flowing water. And this is, this was our resource and development chapter. And यहाँ पे इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की बात कर लेते हैं। इंडिया बहुत ही ज्यादा अच्छी है अलग-अलग रिसोर्सेज में, लेकिन कुछ रिसोर्सेज में लैक करती है। बताओ, मैंने बताया था अरुणाचल प्रदेश वाला, राजस्थान वाला। Describe any three factors of any soil, किसी भी फैक्टर, किसी भी सॉइल के आ सकते हैं। Why there is a need for resource planning? Resource are limited in nature, that's we have to, that's why we need to plan. Steps बताने हैं फिर उसके। Uh, indiscriminate use of resources की वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो जाएंगी। शुरू में बताया एक्यूमुलेशन हो जाएगा किसी के हाथों में। What is soil erosion, उसके तीन मेथड्स बताने हैं प्रिवेंट करने के। That's it, this was your most important question. Let's move to our chapter number 2, forest and wildlife. बच्चों, मैंने हर चैप्टर का वन शॉट बनाया हुआ है कंप्लीट डिस्क्रिप्शन में, आई मीन डिस्क्रिप्शन नहीं, क्या कहते हैं उसको, डिटेल में, वो भी आप देख सकते हो। ये आपके क्विक रिवीजन का सेशन है। फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ चलेंगे। फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ में सबसे पहले बात करेंगे, हमने बहुत सारा कुछ डिलीट हो गया इसमें से, flora, fauna, natural habitat, vegetation सब डिलीट, इकोसिस्टम सब delete. Indian wildlife protection act लाया गया 1972 में, जिसमें इन्होंने हंटिंग को किया बैन, लीगल प्रोटेक्शन दी हैबिटेट्स ऑफ एनिमल्स को, ट्रेड रोक दिया वाइल्ड लाइफ में। Publication of all India list of protected species, red book बनाई गई जिसके अंदर सारे इंडेंजर्ड स्पीशीज का नाम लिखा गया। नेशनल पार्क्स बनाए, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज बनाई। बेटा ये आपके मनोरंजन के लिए तो है, लेकिन मेन मोटिव इनका है फ्लोरा एंड फौना को रिजर्व, प्रोटेक्ट करना। अनाउंसमेंट ऑफ प्रोजेक्ट्स, जैसे कि प्रोजेक्ट टाइगर 1973 में, जिसमें कॉर्बेट नेशनल पार्क उत्तराखंड में, सुंदरबन नेशनल पार्क वेस्ट बंगाल में, ये सब डिक्लेयर किए गए as tiger reserve. Tiger is our national animal, बचाना तो बनता है। आपको पता है India is the only country where tigers and lion both are found. आपको पता है हम लोग वो भी करते हैं, ट्रेड भी करते हैं। अगर हमारे पास कोई स्पीशीज की कमी है तो हम वो मंगवा सकते हैं। हम लोग कहाँ गए थे? उदयपुर गए थे। वहाँ पे एक महल के नीचे एक ना, मेरे व्लॉग में भी है, मैंने द घई फैमिली चैनल पे ना व्लॉग डाला था जयपुर का, उसमें भी आप देख सकते हो। वहाँ पे ना थंबनेल में भी होगा, हमें पता नहीं क्या दिखा, लेपर्ड दिखा, क्या दिखा, ऐसे कुछ करके थंबनेल था, जिसके अंदर मैंने डाला था कि वहाँ पे, अ, एक आधी स्पीशीज थी जो उन्होंने इम्पोर्ट करवाई थी, मंगवाई थी। तो ये भी होता है। So there are 39 tiger reserves. Legal protection दी जाएगी ब्लैक बक को, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को, because they are limited in nature. Also wild life act of 1980-86 में काफी सारे butterflies, moths, Beatles, dragon fly को भी एड ऑन किया गया। एक्ट ऑफ 1991 के तहत अब ऑल एडिशन ऑफ प्लांट्स भी किए गए सारी उसमें, अ, लिस्ट में। फॉरेस्ट के टाइप की बात करें तो रिजर्व फॉरेस्ट, जिनको रिजर्व किया गया है, बहुत वैल्यूएबल है, कोई उससे कोई सामान ले नहीं सकता है, और ये पाए जाते हैं जम्मू एंड कश्मीर, आंध्र प्रदेश, उत्तराखंड जैसी जगहों पे। प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट होते हैं जो फर्दर डिप्लीशन से बचाने के लिए होते हैं। उसमें आप लोग कभी-कभी अपने पर्सनल पर्सपेक्टिव के लिए जा सकते हो, लेकिन प्रॉपर रीजन वैलिडेट करके। ये ब्रिटिशर्स के टाइम से ही हमारे देश में आ गया था। क्लास 9 में फॉरेस्ट सोसाइटी चैप्टर में ये पढ़ाया भी गया है। लास्ट इज अनक्लास, जो ओपन टू ऑल होता है, वहाँ कोई भी जाए, कोई भी कोई भी सामान ले, लोकल कम्युनिटीज इनको देखती हैं। Gujarat, northern eastern states and इनके पास काफी ज्यादा फॉरेस्ट की, इन फॉरेस्ट की अवेलेबिलिटी है। परमानेंट फॉरेस्ट में रिजर्व एंड प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट को परमानेंट फॉरेस्ट भी कहा जाता है। ये मेंटेन किए जाते हैं जिसके अंदर टिम्बर, साल, ओक ऐसी चीजें उगाई जाती है। मध्य प्रदेश का 75% टोटल एरिया इन्हीं तरीके के फॉरेस्ट के अंडर आता है। Very important topic, community and conservation. देखिए बच्चों, फॉरेस्ट को कंज्यूम, कंजर्व करने के लिए लोकल कम्युनिटीज ने काफी साथ दिया। सेक्रेड ग्रूव्स वाला क्वेश्चन भी आ जाता है। तो भैया लोकल कम्युनिटीज ने काफी एक एक्टिव रोल प्ले किया, जैसे कि सरिस्का टाइगर रिजर्व, यहाँ पे विलेजर्स लड़ पड़े माइनिंग के अगेंस्ट। अलवर में 1200 हेक्टेयर ऑफ फॉरेस्ट को डिक्लेयर किया गया भैरवदेव दाकव सेंचुरी, जिसमें कोई भी नहीं आ सकता, मतलब हंटिंग और पोचिंग के चक्कर में। नेचर वर्शिप को एक यू नो, एक वेपन लिया गया, एज अ वेपन लिया गया, जिसके अंदर इन लोगों ने क्या किया, अ, जैसे ये ट्री है इसको आप काट नहीं सकते, ये तो भैया पीपल महादेव है, इनको नहीं काट सकते। लास्ट में चिपको मूवमेंट, औरतें जकड़ गई थी पेड़ों को। हाँ सोच लो तुम, तुम पेड़ होते हैं ना, सोचो सोचो, औरतें जकड़ गई थी पेड़ों को कि नहीं हम नहीं काटने देंगे, हमें काट दो उससे पहले। सो बेसिकली बीज बचाओ आंदोलन, बीज बचाओ आंदोलन, सेव द सीड आंदोलन and Navdanya aim to crop production बिना सिंथेटिक केमिकल्स को यूटिलाइज किए, ऑर्गेनिकली उगाना है। जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट के अंदर एक जॉइंट वेंचर था लोकल विलेज कम्युनिटी का और साथ ही साथ फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का, मिलके इन लोगों ने फॉरेस्ट को बचाया था। तो चिपको मूवमेंट, बीज बचाओ आंदोलन, जेएफएम, ये कुछ ऐसे स्टेप्स हैं जो लोकल कम्युनिटीज के द्वारा लिए गए फॉरेस्ट वाले चैप्टर में। So we are done with the forest resources. इतना सा चैप्टर है, क्वेश्चन क्या आ सकते हैं, बहुत आसान आसान कि फॉरेस्ट की इंपॉर्टेंस बता दो, कितने टाइप के फॉरेस्ट हैं जी, नेचर वर्शिप को एक वेपन कैसे लिया, एग्जाम्पल दे दो, क्या स्टेप्स लिए गवर्नमेंट ने कि भैया फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट करने के लिए नेशनल पार्क्स बनाए, इन एक्ट्स लेके आए, प्रोजेक्ट्स लेके आए, फॉरेस्ट पॉलिसी आए और ये रिजर्व किए फॉरेस्ट को। कुछ कंजर्वेशन मूवमेंट्स का नाम दे दो। तो यहाँ पे जेएफएम, बीज बचाओ आंदोलन, चिपको मूवमेंट, आप ऐसे लिख सकते हो। So this was your second chapter of geography. Now third chapter of geography is water resources. पानी जिसके बिना हम जी नहीं सकते, हम मर भी नहीं सकते, ये एक ऐसी नेसेसिटी है बच्चों हमारी ह्यूमन लाइफ की कि हमें इसको प्रोक्योर, प्रिजर्व करने की बहुत बहुत आवश्यकता है। तो आइए इसके बारे में पढ़ते हैं। एज वी ऑल नो कि 96.5% of the total geographical area is basically filled with water, जिसमें से मात्र 2.5% है जो फ्रेश वाटर है। हमारे अर्थ का तीन चौथाई हिस्सा पानी से घिरा हुआ है। हाइड्रोलॉजिकल साइकिल, वाटर ये एक रीन्यूएबल रिसोर्स है जो रिन्यू होता है बच्चों। इंडिया में प्रेसिपिटेशन यानी कि रेनफॉल की मात्रा 4% है। वन थर्टी थर्ड नंबर पे आते हैं हम वाटर अवेलेबिलिटी के मामले में। प्रिडिक्ट किया जा रहा है 2025 में बहुत सारे ऐसे एरियाज होंगे जो वाटर स्कार्स हो जाएँगे, जहाँ वाटर की कमी हो जाएगी, क्योंकि water is a limited resource. Fresh water, fresh water को हम रनिंग, अ, रेनिंग वाटर से भी ले सकते हैं और ग्राउंड वाटर से भी, लेकिन अगर यही कंटेमिनेट हो गए तो क्या किया जाएगा बच्चों?
कारण क्या है वाटर के स्कैर्स होने के? पहली बात, water is available in limited quantity, not water actually fresh water. Growing population से डिमांड ऑफ वाटर बढ़ती ही चली जा रही है। धीरे धीरे एरियाज बढ़ रहे हैं तो धीरे धीरे वाटर की नेसेसिटी बढ़ती चली जा रही है। Wells, tubewells, hand pumps, इन सबसे ग्राउंड वाटर का लेवल, वाटर टेबल भी डिप्लीट होता जा रहा है। साथ ही साथ जितना हम पानी को यूज कर रहे हैं वो इंडस्ट्रियलाइजेशन में भी काफी इस्तेमाल किया जा रहा है। इंडस्ट्रीज बहुत बड़ी यूजर्स हैं फॉरेस्ट की, साथ ही साथ ये लोग इलेक्ट्रिसिटी भी काफी यूज करती हैं जिसकी जनरेशन में भी पानी का इस्तेमाल होता है। ऑल्सो अर्बन एरियाज में भी बहुत सारे सेंटर्स खुलते चले जा रहे हैं जहां पानी की यूसेज होती है। बैड क्वालिटी ऑफ वाटर है बच्चों, वाटर पॉल्यूट हो गया है डोमेस्टिक और इंडस्ट्रियल की वजह से। जब हम खेती करते हैं, खेती में, खेत में फर्टिलाइजर्स का इस्तेमाल करते हैं, वो फर्टिलाइजर्स जमीन को, जमीन के नीचे के पानी को कंटामिनेट कर देता है। साथ यही आपको लिखा हुआ है, हम लोग क्या करते हैं, खराब कर रहे हैं पानी को। अब आता है हाइड्रोलिक स्ट्रक्चर। हमारे एंशिएंट इंडिया में भी पानी को कंजर्व करने के बहुत सारे मेथड्स थे, ये उसके कुछ एग्जाम्पल है। Shrinagvipera had water harvesting system, Chandragupta Maurya ने लेक्स बनाई, डैम्स बनाए, इरिगेशन वर्क्स कलिंगा में, नागार्जुन में हुए। भोपाल लेक एक आर्टिफिशियल लेक बनाई गई वाटर कंजर्वेशन के लिए। Tank in Hauz Khas Delhi for supplying water to Siri Fort area. ये कुछ एंशिएंट टाइम के हैं। अब हम बात करते हैं the biggest revolution of water resources chapter, that is multipurpose project. Multipurpose projects का नाम होता है डैम्स, और डैम्स बनाए जाते हैं हम लोगों की बेनिफिट के लिए। लेकिन क्या सिर्फ इसके बेनिफिट्स ही होते हैं? नहीं, इसकी पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स दोनों तरीके की, you know, अ, दोनों तरीके होते हैं। पॉजिटिव्स की बात कर लेते हैं। सबसे पहले देखिए, ये एक बहुत अच्छा सोर्स ऑफ वाटर है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता है, फ्लड को कंट्रोल करता है क्योंकि पानी को ये बांध के रखता है। डैम्स तो पता है ना आप लोगों को, फ्लोइंग वाटर पे गेट लगाए जाते हैं जहां फ्लोइंग वाटर का बहाव और बढ़ा के टरबाइंस घुमाए जाते हैं और उससे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है। डैम्स रिक्रिएशन होता है, इनलैंड नेविगेशन, आना जाना आसान हो जाता है, फिश ब्रीडिंग की फैसिलिटी है जो रुके हुए पानी में फिश ब्रीड कर सकती है। साथ ही साथ ये लोग गांव में इरिगेशन फैसिलिटीज भी प्रोवाइड करते हैं, अ, कैनाल्स बना के। लेकिन बच्चों जैसा मैंने कहा इसके डिसएडवांटेजेस भी हैं। डिसएडवांटेजेस क्या है? ये भैया नेचुरल फ्लो ऑफ वाटर को रोकता है, सेडिमेंटेशन करता है, रॉकी स्ट्रीम बेड, पत्थर इकट्ठे होते रहते हैं, एक्वाटिक लाइफ जी नहीं पाते खुल के, वेजिटेशन डिकम्पोज हो, मतलब दब जाती है गेट्स के नीचे। Water intensive and commercial crops जो है, मतलब बेसिकली ये लोग प्रोवाइड करते हैं अर्बन एरियाज को। साथ ही साथ रिच और पुअर में गैप क्रिएट हो जाता है। रिच लोग तो यहाँ से पानी ले लेते हैं, पुअर तक पहुंचता नहीं है, वो अभी भी रेनफॉल पे डिपेंड करते हैं। काम तो इनका फ्लड्स कंट्रोल करना है, लेकिन कभी-कभी ये फ्लड्स आने का कारण भी बन जाता है। और ये क्वेश्चन आता भी है क्योंकि वैसे इनको बनाया जाता है फ्लड कंट्रोल करने में, लेकिन अगर वो बांध टूट गया, वो गेट खुल गया, तो इतनी तेज पानी आएगा कि आसपास के सारे इलाके को बहा ले जाएगा। मोहनजोदारो नाम की मूवी में भी ये दिखाया गया है, बांध टूटता है और पूरा मोहनजोदारो डूब जाता है। हैवी सेडिमेंटेशन और कभी-कभी तो ये अर्थक्वेक और वाटर बॉर्न डिजीज के भी कारण बनते हैं, क्योंकि भारी अमाउंट में इन पे दबाव डाला जाता है धरती पे, तो वो अर्थक्वेक का भी एक कारण बनता है। इसके लिए काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट भी किए गए, जैसे नर्मदा बचाओ आंदोलन, टेहरी डैम आंदोलन, जिनमें लोगों ने ये कहा कि हम लोगों को यहाँ पे डैम नहीं बनवाना क्योंकि इससे ये सारे नुकसान होते हैं। सो रेन वाटर हार्वेस्टिंग कर सकते हैं हम, ये एक बहुत अच्छा मेथड है पानी को सेव करने का। हम लोग माउंटेनियस रीजन्स में गल्स और कुल्स बनाते हैं। गल्स और कुल्स आर बेसिकली चैनल्स, गड्ढे। बंगाल में इन्यूंडेशन चैनल्स, ये भी गड्ढे होते हैं। राजस्थान में खादन, ये भी बड़े-बड़े टैंक्स, टंकाज होते हैं, अंडरग्राउंड टैंक्स होते हैं, ये ना ड्रिंकिंग वाटर को सेव किया जाता है। साथ ही साथ राजस्थान में हो रहा है ये rooftop rain water harvesting काफी कॉमन है। एंड मेघालय में बैम्बू ड्रिप इरिगेशन, क्या किया जाता है, ऐसे बैम्बू के ना ऐसे ट्रैक सा बनाया जाता है और ढलान में होता है ये, एक जगह पे जाके पानी वहां पे इकट्ठा होता है रेन वाटर हार्वेस्टिंग करने का। तमिलनाडु में हर घर में rooftop rain water harvesting compulsory है, फाइन लगता है अगर कोई नहीं करता, तो बहुत अच्छा स्टेप है जो तमिलनाडु में लिया गया है। And that's our water resources chapter. इसमें आता है how does urbanization lead to over exploitation of resources. Three fourth मतलब बेसिकली कैसे अर्बनाइजेशन से ओवर एक्सप्लॉइट हो रहा है। इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर आप बना के भी लिख सकते हो। नेक्स्ट है जैसे कि three fourth of the earth surface area पानी है, लेकिन क्या कारण है स्कार्स है, पॉपुलेशन बढ़ रही है, अर्बनाइजेशन है, एग्रीकल्चर कमर्शियलाइज हो चुकी है। बेसिकली ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है। मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट्स, लार्ज डैम्स बहुत स्क्रूटनी के अंडर आए हैं, क्या कारण है, लोग इनको क्यों अपोज कर रहे हैं, इनके डिसएडवांटेजेस, इसके एडवांटेजेस भी आ सकते हैं। मैनी सोशल मूवमेंट्स चलाई गई मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट्स के खिलाफ, डिसएडवांटेजेस, कुछ सोल्यूशन, कुछ आंदोलन के नाम, टेहरी डैम, नर्मदा बचाओ, rooftop rain water harvesting system को एक्सप्लेन करो। अभी अभी जो किया, छतों के ऊपर, छतों के ऊपर अंदर जाती हुई पाइप, टंका। पहली बारिश टंके को साफ करने के लिए और पाइप को साफ करने के लिए होती है, उसको स्टोर नहीं करते। उसके बाद सारा पानी स्टोर किया जाता है। क्लियर? चले आगे। चलिए बच्चों, अब चलते हैं अपने चौथे चैप्टर की तरफ, जो कि है एग्रीकल्चर। ओहो, why I am writing the name, how stupid. हाँ, एग्रीकल्चर, खेती बाड़ी, प्राइमरी सेक्टर। आओ भाई जल्दी जल्दी निपटाते हैं इसको भी, फिर क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो भी देखते हैं। आपको पता है हमारे देश में two third of the total population is working under agriculture sector. ये खाना प्रोवाइड करती है और साथ ही साथ इंडस्ट्रीज को रॉ मटेरियल्स भी प्रोवाइड करती है, जिससे ये काम कर सकते हैं। फार्मिंग तीन तरीके की होती है, एक होती है प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग, एक होती है इंटेंसिव सबसिस्टेंस फार्मिंग और एक होती है कमर्शियल फार्मिंग। कमर्शियल फार्मिंग का टाइप होता है प्लांटेशन। प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग होती है छोटे स्केल पे। एक फार्मर है, उसके पास छोटी सी लैंड है, वहां पे वो करता है खेती बाड़ी, जहां काम करते हैं उसके घर के मेंबर्स, यूज करता है टूल्स बहुत ही छोटे छोटे, हाउ डाउ दिया, स्टिक्स, एंड साथ ही साथ ये मानसून पे डिपेंड करता है पानी के लिए, रेनफॉल के लिए। साथ ही साथ स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर भी कहा जाता है इसको, फॉलोज द टेक्निक नॉट कहा जाता है, फॉलो फॉलोज द, वो तो उसमें हो गया ना। Slash and burn, no use of fertilizers, इसलिए प्रोडक्टिविटी थोड़ी सी लो है। साथ ही साथ अलग अलग जगहों पे इसको झुमिंग, दीपा, it is known as milpa in Mexico, अलग अलग नाम से इसको जाना जाता है। स्लैश एंड बर्न का मतलब होता है जब आप एक फील्ड ऑफ लैंड को क्लियर कर देते हो और आप दूसरी फील्ड ऑफ लैंड पे चले जाते हो, तो ये कहलाता है स्लैश एंड बर्न। बर्न क्यों? क्योंकि वो खाली छोड़ी हुई जमीन को आप आग लगा देते हो, वो जल जाती है और वो उसके अंदर न्यूट्रिएंट्स को पैदा करती है, न्यूट्रिएंट्स को रीगेन करवाती है। अब आता है इंटेंसिव। इंटेंसिव थोड़ी सी लेबर यूज करती है, लैंड होल्डिंग यानी कि फ्रेगमेंटेशन ऑफ लैंड्स। देखिए जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ी, बाप के चार बेटे, चार हिस्से हो गए जमीन के, तो ये वहां पे की जाती है। लेकिन इसके अंदर बायोकेमिकल इनपुट्स इस्तेमाल होते हैं और काफी अच्छे लेवल पे प्रोडक्टिविटी की जाती है। कमर्शियल में तो भैया मार्केट के लिए कर रहे हो, मार्केट में बेचने के लिए कर रहे हो। मार्केट में बेचा जाता है सामान, मॉडर्न इनपुट यूज किए जाते हैं, H Y V seeds, chemicals, pesticides, काफी अच्छी प्रोडक्टिविटी करता है और क्रॉप्स ग्रो करते हैं प्रॉफिट के लिए। इसी का एग्जाम्पल है प्लांटेशन एग्रीकल्चर। एक लैंड पे एक ही क्रॉप उगाई जाएगी लार्ज स्केल पे, उसे कहा जाता है plantation. Single crop, migrant labour यहाँ पे काम करते हैं, साथ ही साथ ये लोग कम्युनिकेशन सिस्टम, ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम के साथ बना के रखते हैं, क्योंकि ये पूरा का पूरा ट्रेडिंग पर्पसेस के लिए होता है। पर्पसेस नहीं, पर्पस। क्लियर? अब हम बात करते हैं, आई डोंट नो, ये पूरा geography is लाइक बस पढ़ते रहो और हिंदी करते रहो। क्रॉपिंग पैटर्न्स, क्रॉपिंग पैटर्न्स तीन होते हैं, rabi, kharif and zaid. Rabi is from October to December and harvest in, rabi मतलब आफ्टर रेनफॉल, रेनफॉल के बाद अक्टूबर दिसंबर, अप्रैल से मई में हार्वेस्टिंग होती है। क्रॉप्स है वीट, बार्ले एग्जाम्पल में। खारिफ की बात मई से जुलाई, रेन से पहले, हार्वेस्टिंग सितंबर अक्टूबर, और क्रॉप्स आपकी हो गई बच्चों यहाँ पे पैडी और मेज। जायद होता है short season between rabi and kharif season, यहाँ पे उगाए जाते हैं क्यूक्यूम्बर, वाटरमेलन एंड साथ ही साथ ये जून में हार्वेस्ट भी किया जाता है। One marker, one marker, one marker आ सकते हैं। मेजर क्रॉप्स इन इंडिया, मैं हर एक क्रॉप बिल्कुल भी एक्सप्लेन नहीं करूंगी, इसमें टेबल में बताऊंगी और मैंने इस पीपीटी में एक्सप्लेन्ड मैनर में भी दिए हुए हैं। वैसे फूड क्रॉप जैसे कि wheat, maize, rice, millet, pulses, ये सारी फूड क्रॉप्स हैं। Cash crop, sugar cane, coffee, cocoa, sorry sugar cane, tobacco, cotton. Plantation जो एक ही क्रॉप उगती है, coffee, coconut, tea, rubber. Horticulture में आते हैं फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स। देखिए, this is your table, this will help you. मैं आपको बार बार राइस, उसका ये टेम्परेचर, उसका ये एरिया, ऐसे कुछ समझाने वाला इस क्रॉपिंग सिस्टम, मतलब इस क्रॉप्स में अलग अलग में नहीं है, तो इसीलिए this is the table, consider कीजिएगा इस टेबल को एंड दैट्स इट, क्योंकि इसमें वन मार्कर आ रहा है, टेबुलर फॉर्म में आपका मैचिंग आ रहा है, सारा बताया, ऑयल सीड्स बताया, सारा का सारा बताया है, मैराथन में भी कराया है, शॉर्ट वाले में भी कराया है, सारा कराया है, ठीक है। ये देखो मैंने सारा दे रखा है, मैंने डिलीट नहीं किया था कि तुम्हें पीपीटी में सब मिले कि कैसा है, स्टेपल फूड है जी, सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, टेम्परेचर क्या है, रेनफॉल क्या है, ये सारा मैंने इसमें आपको आगे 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 बता दिया है।
पूरा टेबल में। अब हम चलेंगे रिफॉर्म वाले टॉपिक की तरफ डायरेक्टली। पांच नंबर का क्वेश्चन यही से बनता है। रिफॉर्मेशन में अगर हम बात करें तो इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स, जैसे कि कुछ रिफॉर्म मतलब चेंजेस, एग्रीकल्चर में कुछ चेंजेस लाए गए, जैसे कि कलेक्टिवाइजेशन। कलेक्टिवाइजेशन मतलब जमीन को कलेक्ट करना और उस पर लार्ज स्केल पे खेती करना। कंसोलिडेशन ऑफ होल्डिंग्स, रोकना, कोशिश करना कि लैंड्स के बंटवारे ना हो। जमींदारी सिस्टम को हटाना, फार्मर्स को क्रॉप इंश्योरेंस प्रोवाइड करना, अगर ड्रॉट आ जाए, फायर लग जाए, साइक्लोन हो जाए, डिजीज हो जाए तो उनको इंश्योरेंस मिले, लोन्स दे उनको कम दामों पे, किसान क्रेडिट कार्ड प्रोवाइड किया जाए फार्मर्स को, personal accidental insurance scheme provide की जाए कि अगर कुछ भी हो जाए तो आपको उसकी भरपाई मिल जाए। साथ ही साथ मिनिमम सपोर्ट प्राइस, यानी कि अगर फार्मर के पास सरप्लस बचा है तो सरकार उसको एमएसपी पे खरीद ले और उनको रेम्यूनरेशन यानी कि पैसा दे दे। टेक्नोलॉजिकल रिफॉर्म क्या क्या लाए गए? Green revolution, white revolution, weather prediction बताई जाएगी, और तो और एग्रीकल्चर के प्रोग्राम्स रेडियो तक पे डाले जाएंगे, टेलीविजन तक पे डाले जाएंगे, ताकि भारी मात्रा के लोगों के पास ये पहुंचे, घर घर ये पहुंचे। सो ये कुछ मेजर्स थे, कुछ रिफॉर्म्स थे। अब ये पेपर में आपका आ जाता है, इसीलिए सबसे ज्यादा आपको पहली बात तो नॉट जस्ट प्रिमिटिव, कोई भी प्रिमिटिव, सबसिस्टेंस या कमर्शियल को, टाइप्स ऑफ फार्मिंग को एक्सप्लेन करना आ सकता है। कोई भी क्रॉप का फीचर, जनरली क्रॉप दी होगी, आपको बताना होगा, फीचर्स दिए होंगे, आपको बताना होगा ये कौन सी क्रॉप है। जनरली आता है, आपकी किस्मत फूटी है, खराब है, तो फीचर भी आ जाता है। टेक्नोलॉजिकल और इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स बताने हैं, टेक्नोलॉजिकल और इंस्टीट्यूशनल, ठीक है, जो अभी अभी बताए मैंने। अब हम चलेंगे chapter number five, minerals and energy resources की तरफ। करें शुरू? पानी पी ले, पानी पी लीजिए, जल जल ले लीजिए। देखो यार, इको, civics, हिस्ट्री मेरे से सुनोगे समझ आ जाएगी। geography में कॉन्फिडेंस तभी आएगा जब अकेले बैठ के बंद कमरे में पढ़ाई करो। साफ बोल रही हूँ, क्योंकि आपकी इस बार की geography जो है ना, वो सेल्फ स्टडी वाली geography. जब तक कमरा बंद करके नहीं पढ़ोगे कॉन्फिडेंस नहीं आएगा geography में, ये मेरा मानना। मैं यहाँ तुम्हें हिंदी के इंग्लिश करे जाऊंगी, इंग्लिश की हिंदी करे जाऊंगी, जब तक तुम खुद बैठ के नहीं पढ़ोगे, अपने हाथ से लिखोगे नहीं, तब तक नहीं होगा। बस ये मेरी राय है, इसको मान लेना, फायदे में रहोगे।
चलो जी चलते हैं मिनरल्स एंड एनर्जी रिसोर्सेज की तरफ। आओ, मिनरल क्या है? एक होमोजीनियस नेचुरल अकरिंग सब्सटेंस जो मिलता है नेचर में। रॉक क्या है? कॉम्बिनेशन ऑफ सब्सटेंसेस। और क्या है? जो मिनरल से एक्सट्रैक्ट किया जाता है। रैट होल माइनिंग क्या है? जोवाई और चिरापुंजी नाम की जगह में कोल माइनिंग की जाती है टनल्स में, इसे रैट होल माइनिंग कहा जाता है। Ores and minerals, basically ores minerals का extraction, sufficient amount of ores are here and इनको एक्सट्रैक्ट किया जाता है, उसके लिए कुछ एक प्रोसीजर होता है। आओ जी मिनरल्स की क्लासिफिकेशन पढ़ लें। मेटेलिक मिनरल्स कौन से होते हैं? जैसे कि फेरस, फेरस में पाया जाता है आयरन का कंटेंट। नॉन मेटेलिक में, नॉन फेरस में no iron content. Non metallic जैसे कि copper, lead, bauxite, precious gold, silver, platinum. Energy, coal, petroleum जो एनर्जी दे रहे हैं वो सारे आपके एनर्जी मिनरल्स हो गए। अब बात करते हैं reasons for variations in colours, lustre. अलग अलग भैया फीचर्स है मिनरल्स के, क्योंकि मिनरल्स नेचर से मिलते हैं, रॉक से मिलते हैं, सॉइल और रॉक टाइप पे डिपेंड करता है इनका कलर, इनका फिजिकल अपीयरेंस, कैसा सॉइल है कैसा रॉक है उस पर डिपेंड करता है। अब मिनरल्स की अकरेंस अलग अलग है। इग्नियस और मेटामॉर्फिक रॉक्स में ये पाए जाते हैं, वीन्स और लॉर्ड्स में। वीन्स क्या होता है? Small cracks. लॉर्ड्स क्या होता है? बड़े बड़े क्रैक्स। इसमें से निकले, निकलते हैं मिनरल्स। अब सेडिमेंट्री रॉक में पाया जाता है ओशन लेयर के बेड में, नीचे धरती पे, तो वहाँ पाया जाता है ये मिनरल्स जैसे कि coal, beds and layers. Some minerals जैसे कि जिप्सम, पोटैश, सॉल्ट इवेपोरेशन से मिलते हैं, मतलब इवेपोरेट हो जाता है उसमें से सारा ह्यूमिडिटी कंटेंट। मिनरल्स बॉक्साइट वगैरह पाए जाते हैं सरफेस रॉक्स की डीकम्पोजिशन से। जितना आप हाई प्रेशर में दबा के रखोगे ये बनेंगे। गोल्ड, सिल्वर, प्लेटिनम पाए जाते हैं एलुवियल डिपॉजिट्स पे। बेसिकली इन पे जंग नहीं लगता है, पानी का असर नहीं होता है। मिनरल्स कॉमन सॉल्ट, मैग्नीशियम ये ओशन वाटर से पाए जाते हैं। तो पाँच अकरेंसेज हैं बेसिकली, एक सॉरी इग्नियस और मेटामॉर्फिक एक, देन सेडिमेंट्री, देन आपका हो गया ओशन से, एलुवियल डिपॉजिट से, चार, चार हो गए। अब मिनरल्स की डिस्ट्रीब्यूशन देखो यार, पेनिनसुलर रॉक्स में कोल, मेटेलिक, पेनिनसुलर आपको पता है पेनिनसुलर मतलब area surrounded by water from three sides, peninsular. Sedimentary rocks in Gujarat, Assam, petroleum deposit है यहाँ पे। राजस्थान में है नॉन मेटेलिक मिनरल्स। नॉर्दर्न इंडिया में कोई मिनरल्स नहीं है, कोई मिनरल्स नहीं है भैया नॉर्थ इंडिया में, सारा प्लेट्यू रीजन में है ना।
तो भैया कितना मिनरल कंटेंट है पता चलेगा कैसा है, कैसे आप एक्सट्रैक्ट कर पा रहे हो और कितना आप मार्केट के पास हो, मिनरल कैसा है वो पता चलेगा। फेरस में आ गया आयरन ओर। आयरन ओर एक बेसिक मिनरल है, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट की बैकबोन है। यहाँ कोई टेबल नहीं है, सब बता रही हूँ। आयरन ओर में मैग्नेटाइट, हेमेटाइट। मैग्नेटाइट में 70% आयरन, वैल्यूएबल इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्री में। थोड़ा कम आयरन कंटेंट है लेकिन तब भी इंडस्ट्रीज में ये यूटिलाइज किया जाता है, वो इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्री में ज्यादा होता है। आयरन ओर बेल्ट्स, उड़ीसा, अभी डीएवी के पेपर में आया है क्वेश्चन आयरन ओर का। Orissa Jharkhand belt, Durg Bastar Chandrapur belt, Chikmagalur Tumkur belt, Chitradurga Chikmagalur Tumkur belt, Maharashtra Goa belt. बस फेरस की बात कर रहे हैं। अब मैंगनीज, मैंगनीज इस्तेमाल होता है स्टील और फेरो मैंगनीज की मैन्युफैक्चरिंग में। बनाया जाता है ब्लीचिंग पाउडर, इंसेक्टिसाइड्स और पेंट्स इससे। कॉपर, ये नॉन फेरस है। कॉपर क्वालिटीज क्या है? मैलिएबल है, थिन शीट्स में बन सकता है, थिन वायर में बन सकता है, अच्छा कंडक्टर है भैया। यूजेस क्या है? केबल्स में, इलेक्ट्रॉनिक्स में, केमिकल इंडस्ट्रीज में इस्तेमाल होता है। अब बता रखे हैं areas, Balaghat mines in Madhya Pradesh, Singhbhum districts in Jharkhand, Khetri mines in Rajasthan. Map में काम आता है ये सब। बॉक्साइट एल्यूमिनियम का बहुत ही अच्छा ओर है, पाया जाता है रॉक्स की डिकम्पोजिशन से। एरियाज है Amarkantak plateau, Melkai hills, Bilaspur Katni, Pachpatli deposits. Odisha largest producer है बॉक्साइट का। नॉन मेटेलिक में माइका, थिन शीट्स, पतला होता है, इतनी सारी शीट्स एकत्रित करोगे तब कुछ सेंटीमीटर्स का जाएगा। अलग अलग कलर में अवेलेबल है। एरियाज है Chota Nagpur plateau, Ajmer in Rajasthan. Rock minerals, limestone, limestone is a kind of rock, basically cement industry में इस्तेमाल होता है। आयरन की स्मेल्टिंग में भी यूज होता है, फर्नेसेस में, और ये सेडिमेंट्री रॉक्स की टाइप में पाया जाता है अकरेंस। मिनरल्स जो है उनको कंजर्व करने की आवश्यकता क्यों है, ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में। लिमिटेड अवेलेबिलिटी है, बनाना बहुत मुश्किल है, बहुत लंबा प्रोसेस है, कंज्यूम करने का रेशियो बहुत ज्यादा है, एक्सट्रैक्शन चलती जा रही है लेकिन बढ़ना नहीं हो रहा, मतलब बन नहीं रहा है जितना यूज हो रहा है। कैसे कंजर्व करो? अच्छे से इसको यूज करो प्लान्ड मैनर में, अच्छी टेक्नोलॉजी लेके आओ और रिसाइकिल करो मेटल्स को। रिसाइकिल करना है मेटल्स को।
अब आते हैं एनर्जी रिसोर्सेज में। Energy resources are those resources which gives us energy, not us. हमारी बात होती तो फूड होता है ना भाई, not us. Basically they are of two types, conventional and non conventional. Conventional जो बहुत समय से यूज हो रहे हैं, फॉसिल फ्यूल्स। नॉन कन्वेंशनल ताजा ताजा कली खिली है, जैसे कि सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी। आओ सबसे पहले तो कोल और पेट्रोलियम की बात कर लेते हैं। Coal most abundantly available, commercial energy के रिक्वायरमेंट को पूरा करता है, डोमेस्टिकली भी यूज होता है और इंडस्ट्रीज की नीड्स को भी क्या करता है, सेटिस्फाई, फुलफिल करता है। पीट सबसे ज्यादा हाई मॉइस्चर होता है इसके अंदर, lignite, low brown coal, bituminous सबसे बढ़िया वाला कोल। भुट्टा किस पे बुनते हैं बताओ, कौन सा कोल है बताओ जरा कमेंट में टाइम स्टैम्प डाल के। एंथ्रासाइट भैया सबसे बढ़िया, सबसे बढ़िया, उससे कम, उससे कम, सबसे कम। रीजन्स कहाँ कहाँ पाए जाते हैं? पहली बात तो दो एजेस, गोंडवाना पुरानी 200 मिलियन ईयर्स अगो, टर्शरी 55 million years ago, 55 million years ago, 200 million years ago. Okay clear? चमक रहा है, एकदम चमक रहा है। अब बात करते हैं पेट्रोलियम की बच्चों। फ्यूल देता है हीट और लाइटिंग में, ल्यूब्रिएंट्स की तरह इस्तेमाल होता है मशीनरी में, रॉ मटेरियल है इंडस्ट्रीज के लिए, act as a nodal industry, जिसके बिना नहीं चल पाओगे synthetic textile, fertiliser, chemical industry में। अंकलेश्वर गुजरात में, मुंबई हाई, दिग्बोई, नाहर कतिया, मोरन, हुरिजन इन असम, ये कुछ उसके एरियाज हैं। क्लियर? अब बात करते हैं नेचुरल गैस की। नेचुरल गैस बच्चों क्लीनेस्ट फ्यूल है, इंडस्ट्री में रॉ मटेरियल की तरह भी इस्तेमाल होता है, इन्वायरमेंट फ्रेंडली है, कोई स्मोक प्रोड्यूस नहीं करता है, व्हीकल्स में भी सीएनजी की तरह इस्तेमाल होने लग गया है। साथ ही साथ इसकी एक पाइपलाइन है एचवीजे, हजीरा विजयपुर जगदीशपुर, एक ऐसी गैस पाइपलाइन है जो मुंबई हाई को लिंक करती है और भैया ये फास्टेस्ट ट्रांसपोर्टेशन भी करती है। एरियाज बता रखे। अब बात कर लेते हैं इलेक्ट्रिसिटी की। जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी किससे होती है? एक तो होती है हाइड्रो, पानी से, एक होती है थर्मल, जियोथर्मल, जमीन से भाप निकलती है। आपको पता है मणिकरण साहब गुरुद्वारा, आप जानते हैं मणिकरण साहब गुरुद्वारा के बारे में? मणिकरण साहब गुरुद्वारा जो कि हिमाचल प्रदेश मनाली में है, वहां पे एक ऐसा सरोवर, सरोवर कहूंगी मैं, पानी का एरिया कहूंगी मैं, जिसमें बहुत उबलता हुआ पानी होता है। और कई लोग कहते हैं ये तो चमत्कार है वाहेगुरु का, लेकिन बच्चों ये वाहेगुरु का चमत्कार नहीं है। एक्चुअली कहो तो वाहेगुरु का भी है, ये तो भैया नेचर है, भगवान की नेचर है कि भैया वहां पे लोअर एरियाज में उस जगह के नीचे ही ऐसी एरिया है जहां पे क्रैक्स हैं, जहां से वो हीट निकलती है और वो हीट डायरेक्टली कहाँ पहुंचती है, पानी के सरफेस तक, और पानी को गर्म कर देती है, जिसकी वजह से वहां पे खाना, लंगर प्रसाद भी उस पानी में उबाला और बनाया जाता है। Hydro electricity various multipurpose project जैसे कि Bhakra Nangal dam, Damodar valley corporation, ये सबसे बनाए जाते हैं। अब बात ये सब थे कन्वेंशनल सोर्सेज ऑफ एनर्जी। अब हम बात करेंगे non conventional sources of energy की। फटाफट से nuclear and atomic energy process क्या है, ये ऑब्टेन किया जाता है एटॉमिक एटम से, एटम से एनर्जी क्रिएट की जाती है। इसके अंदर एरियाज बता रखे हैं। सोलर एनर्जी, भैया आपको पता है बहुत सूरज चमकता है, काफी ज्यादा सोलर धूप निकलती है और ये हमें हेल्प करती है एनर्जी जनरेट करने में, और काफी ज्यादा एरियाज में अब ये डेवलप की जा रही है और बनाई भी, यूज भी की जा रही है। विंड एनर्जी, हवा से, तमिलनाडु, राजस्थान, जैसलमेर, ये सारी जगहों में भर भर के विंड एनर्जी पाई जाती है, विंड मिल्स लगाई जाती है और इस्तेमाल किए जाती है। बायोगैस, बायोगैस में जितना भी वेस्ट मटेरियल है डिकम्पोज होने वाला वो डाला जाता है और इससे जनरेट की जाती है इलेक्ट्रिसिटी। टाइडल, टाइड्स की इतनी तेज तेज टाइड से जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की जाती है, फ्लड गेट्स लगाए जाते हैं, डैम लगाए जाते हैं, टरबाइंस घुमाए जाते हैं, इससे हेल्प मिलती है इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन की। अब इसके एरियाज बता रखे हैं। जियोथर्मल एनर्जी मैंने आपको अभी बताया, धरती से निकलने वाली भाप, जियोथर्मल एनर्जी। एनर्जी रिसोर्सेज को कैसे कंज्यूम करोगे, इस पे क्वेश्चन आता है बच्चों, एक मैं यही लिख देती हूँ, इसका एक क्वेश्चन आता है, energy saved is energy produced, explain. कि भैया जो एनर्जी आप सेव कर रहे हो एक्चुअली वो प्रोड्यूस हो रही है क्योंकि आप उसको सेव कर रहे हो, तो कैसे कर सकते हो आप, ये कैसे प्रूव करोगे? हम पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज करेंगे, हम इलेक्ट्रिसिटी को ढंग से इस्तेमाल करेंगे, हम पावर सेविंग डिवाइसेस का इस्तेमाल करेंगे, लो वॉट के बल्ब्स यूज करना, एंड हम नॉन कन्वेंशनल सोर्सेज पे ज्यादा डिपेंड करेंगे, सोलर, विंड, राइट। तो ये कुछ इस, ये इसका एग्जाम्पल है, ये इसका आंसर है।
ये एक टेबल लगाया है बच्चों, पहले नहीं बताया, कुछ मिनरल्स और उसकी स्टेट्स और रीजन्स अगर आपको मेमोराइज करने में मुश्किल होती है तो ये आपको हेल्प कर सकता है। अब इसके क्वेश्चंस मैंने खाली छोड़े हैं क्योंकि मैम आपको क्वेश्चंस बताएगी इसके कि कौन-कौन से क्वेश्चंस इसके आते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आता है बेटा, how minerals can be conserved, कैसे कंजर्व कर सकते हैं, या फिर वाई देयर इज अ, सब डिस्कस किया है अभी, नीड टू कंजर्व। आपको इसी पीपीटी से इसके आंसर्स भी मिल जाएँगे, बाकी मेरे वन शॉट वाली वीडियोस में तो है ही मिनरल्स। ठीक है, दूसरा सवाल आता है बच्चों इसमें कोल पेट्रोलियम वाले क्वेश्चन से आप कर लीजिएगा, पोर्शन से कि हाउ कोल इज फॉर्म्ड या हाउ पेट्रोलियम इज फॉर्म्ड करके। तीसरा आता है बच्चों इसके अंदर हजार्ड्स ऑफ माइनिंग। बच्चों जब हम माइनिंग करते हैं तो कुछ उसके नुकसान होते हैं लोगों पे, जैसे उनको बेटा हार्ट डिजीजेस, अस्थमेटिक प्रॉब्लम्स, कोलैप्स होने का, छत कोलैप्स होने का डर होता है। ये सारे कुछ माइनर्स पे माइनिंग के इफेक्ट्स हैं, तो ये भी आ जाते हैं एग्जाम में। चौथा मैंने आपको अभी बताया, energy saved is energy produced, explain. और एक मिनट मुझे याद करने दो, बस यार यही है। बाकी यहाँ कोई आ जाए कि कन्वेंशनल नॉन कन्वेंशनल में डिफरेंस लिख दो तो लिख सकते हो, या फिर फेरस नॉन फेरस में। ठीक है, चलो आखिरी chapter of geography, chapter number 6, manufacturing industries. Manufacturing industry secondary sector का चैप्टर है। यहाँ पे हम अलग-अलग इंडस्ट्रीज के बारे में बात करेंगे। अपडेटेड सिलेबस के हिसाब से लेके आई हूँ, जो कि बहुत सारी इंडस्ट्रीज हमारी डिलीट भी हुई थी बच्चों, डिलीट भी हुई थी। चलिए बात कर लेते हैं मैन्युफैक्चरिंग की। बेसिकली जब हम गुड्स को प्रोड्यूस करते हैं, रॉ मटेरियल्स को कंज्यूमेबल बनाते हैं, इस प्रोसेस को कहा जाता है मैन्युफैक्चर। और जो इंडस्ट्रीज इस प्रोसेस को फॉलो करती हैं उन्हें कहा जाता है मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज। अब एक टर्म आती है एग्लोमरेशन इकोनॉमी।
एग्लोमरेशन इकोनॉमी एक ऐसी इकोनॉमी है जहां पे जो अलग-अलग इंडस्ट्रीज हैं वो मिलके एक रिसोर्स को यूज करने का ठान लेती हैं। जैसे एक नदी बह रही है, उसके आसपास चार पांच फैक्ट्रीज इंडस्ट्रीज हैं, वो मिलके उसका इस्तेमाल करेंगे। ये एग्लोमरेशन इकोनॉमी कहते हैं कि भैया मिलके हम लोग इसका यूटिलाइजेशन कर लेंगे। क्या क्या भैया इंपॉर्टेंस है, फाइव मार्कर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखो मैं इसके भी लास्ट में, मैं इसके भी लास्ट में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाई हूं। और सबसे पहला, what is the importance of manufacturing sector? अब यहां पे कैसे भी सवाल आ सकता है कि भैया क्यों इसको हम सेव कर रहे हैं, ये कैसे हेल्प करती है, कैसे भी आ सकता है क्वेश्चन। इसी के अलग-अलग तरीके से क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। चलो तो मैं, अ, ये हो गया। क्या करता है ये बच्चों, ये एग्रीकल्चर को मॉडर्नाइज करता है। इसका क्वेश्चन और क्या आ सकता है, how industries and agriculture go hand in hand, right. ये एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंस को रोकता है एम्प्लॉयमेंट के लिए, ये भैया पॉवर्टी को कम करता है, ये डिस्पैरिटीज को कम करता है, ये फॉरेन एक्सचेंज रेट बढ़ाता है ट्रेड करके, ये इंडस्ट्रीज के डेवलप होने से एक नेशन प्रॉस्परस बनता है, खुश हो, खुशहाल होता है। अब बच्चों एग्री, अब इसका क्वेश्चन, इसका question, agriculture and industries go hand in hand, explain कि भैया ये लोग क्या करते हैं, हाथ में हाथ डाल के चलते हैं। कैसे? तो बच्चों एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज मैन्युफैक्चरिंग को रॉ मटेरियल देती है, वही इंडस्ट्रीज एग्रीकल्चर को मॉडर्नाइज करती है, टेक्निक्स देती है, टेक्नोलॉजी देती है, इंस्ट्रूमेंट्स देती है। इंडस्ट्रीज इस प्रोडक्ट को फार्म, बट यार अब देखो केमिकल्स वगैरह ये बेचती है, फर्टिलाइजर ये बनाती है तो ये भेजती है, तो आपस में ये इंटरडिपेंडेंट है। आओ अब क्लासिफिकेशन कर लेते हैं। Agro based, agriculture based, example cotton, wool, jute, silk. Mineral based, mineral से निकलता है, steel, iron and steel, cement, aluminium. Basic industries जो रॉ मटेरियल बना रही है। कंज्यूमर इंडस्ट्रीज जो फिनिश्ड गुड्स बना रही है लोगों के लिए। स्मॉल स्केल जो वन करोड़ से कम की इन्वेस्टमेंट करके इंडस्ट्रीज बनी हुई है, एक करोड़ से ज्यादा की इन्वेस्टमेंट करके इंडस्ट्रीज बनी हुई है। ओनरशिप के बेसिस पे पब्लिक सेक्टर, गवर्नमेंट के अंडर जो है, जैसे कि भेल, SAIL, steel authority Indian limited.
Private sector owned and operated by individuals, Dabur, Reliance, TISCO. Joint sector, individuals और सरकार दोनों मिलके काम करते हैं, जैसे कि oil India limited, Mahanagar gas limited, ये मिलके करते हैं। Cooperatives, cooperatives owned and operated by producers, जो बना रहा है वही कंट्रोल कर रहा है, मिलके ग्रुप ऑफ पीपल चलाते हैं, ए टू जी सारा काम संभालते हैं। दोनों मोटिव है, प्रॉफिट भी कमाना है लेकिन लोगों की वेलफेयर भी करना है, तो बिल्कुल you know average amount of क्या कहते हैं, जो रे-, जिस रेशियो में भैया, अ, इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उसी रेशियो में रिवॉर्ड भी लेके जाते हैं। एग्जाम्पल अमूल है, शुगर इंडस्ट्री है, क्लियर। हैवी इंडस्ट्रीज जो हैवी गुड्स बना रही है, जैसे कि स्टील शिप बिल्डिंग में जा रहा है। लाइट इंडस्ट्री स्विचेस बना रहे हैं, तारे बना रहे हैं। आओ बात करते हैं अब एक एक करके एक एक इंडस्ट्री के बारे में। एग्रो बेस्ड, एग्रो बेस्ड में आता है, एक सेकेंड, हम्म, एग्रो बेस्ड में आता है सबसे पहले टेक्सटाइल। टेक्सटाइल इंडस्ट्री में बनाए जाते हैं टेक्सटाइल गुड्स, यानी कि इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन काफी एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता है, सेल्फ रिलायंट है और एक्सपोर्ट भी करता है। वैल्यू चेन है कंप्लीट, बनाने से लेकर फिनिश गुड्स तक बनाने तक पूरा खुद से। Textile industry self reliant. Cotton textile की बात करते हैं सबसे पहले। इसमें गुजरात और महाराष्ट्र में लोकेटेड है। एम्प्लॉयमेंट बहुत देता है। कोई भैया कॉटन बॉल उठा रहा है, कोई भैया गिनिंग कर रहा है, स्पिनिंग कर रहा है, वीविंग कर रहा है। बहुत सारी इंडस्ट्रीज, केमिकल, डाइंग, पैकेजिंग सबको सपोर्ट कर रहा है। काफी ज्यादा सेंट्रलाइज्ड है। वीविंग इज, uh, ये कुछ बेटा गड़बड़ी है इस वाले सेंटेंस में। जूट टेक्सटाइल लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है जूट का, जूट गुड्स का। सेकंड लार्जेस्ट है बांग्लादेश के बाद। फैक्टर्स क्या है कि ये हुगली रिवर पे बना हुआ है। मेरी जान एक बात सुनो सारे बच्चे, कोई भी इंडस्ट्री का क्वेश्चन आ जाए कि यहाँ क्यों बनी हुई है, तो कुछ बातें कॉमन है। रॉ मटेरियल है, लेबर है, टेम्परेचर है, वाटर अवेलेबिलिटी है, ट्रांसपोर्टेशन है, गवर्नमेंट के, अ, स्कीम सही है। लिख दो, लिख दो। अब ये हुगली रिवर के पास क्यों है, वही सारी बातें। जूट प्रोड्यूसिंग एरिया के पास है, ट्रांसपोर्टेशन अच्छा है, वाटर अच्छा पाया जाता है, चीप लेबर है, साथ ही साथ बैंकिंग पोर्ट फैसिलिटीज पाई जाती है भैया।
शुगर इंडस्ट्री वीट के बाद सेकंड है, बल्कि रॉ मटेरियल है sugar cane, sucrose content transportation में लूज हो जाता है, सीजनल इन नेचर है, कॉपरेटिव सेक्टर को ज्यादा सूट करता है भैया, वो जेब से भी लगा सकते हैं। लोकेशन यूपी, मध्य प्रदेश, बिहार, लेकिन ये शिफ्ट हुआ है महाराष्ट्र में क्योंकि वहां पे सुक्रोज कंटेंट, मिठास बहुत अच्छी है वहां के शुगर केन में, ठीक है ना। अब बात करते हैं मिनरल बेस, ये एग्रो बेस थे, अब मिनरल बेस। मिनरल बेस में आया सबसे पहले आयरन एंड स्टील, फिर आएगा बॉक्साइट, एल्यूमिनियम, ऐसे पढ़ेंगे, copper. Iron and steel basic industry भी है, आगे के लिए रॉ मटेरियल भी देती है और कंज्यूमेबल भी है। बेसिक इंडस्ट्री बाकी इंडस्ट्रीज पे मशीनरी के लिए डिपेंड करती है, हैवी इंडस्ट्री है, साथ ही साथ रीजन क्या है, low cost of iron ore, high grade raw material, सस्ता लेबर, डोमेस्टिक मार्केट मिल जाती है। रीजन वही है सबके same same. Aluminium smelting nature क्या है, सेकंड मोस्ट है, पहली बात तो मेटलर्जिकल इंपॉर्टेंट इंडस्ट्री है। लाइट है, गुड कंडक्टर है, ड्यूरेबल है, मेलिएबल है, बॉक्साइट इसका बहुत बल्कि मटेरियल है। यूजेस क्या है, एयरक्राफ्ट यूटेंसिल्स में भी काम आता है एल्यूमिनियम। लोकेशन क्या है, Orissa, West Bengal, Chhattisgarh. Simple simple dimple. Chemical industry, chemical industry large scale small scale दोनों पाई जाती है। आगे एक्चुअली केमिकल इंडस्ट्री ना अपनी सबसे बड़ी कंज्यूमर है, आपस में ही कंज्यूम करते रहते हैं एक दूसरे के केमिकल्स। ये दो तरीके की होती है, दोनों ग्रो कर रही है, ऑर्गेनिक भी ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक भी। इनऑर्गेनिक में भैया सल्फ्यूरिक एसिड और कॉस्टिक एसिड हो गया, ऑर्गेनिक में पेट्रोकेमिकल्स हो गए, naturally occurring substances, petrol diesel. Fertiliser में नेचर है भैया urea, producer of urea, phosphoric phosphatic fertiliser, ammonium fertiliser, fertiliser industry भी है। लोकेशन बता रखी है, बार बार स्टेट्स नहीं बढ़ रही मैं। ऑटोमोबाइल सेंटर कहाँ हो सकते हैं सोचो, Delhi, Gurugram, Noida. Quick transportation, goods, services, और लिबरलाइजेशन के बाद, रिमूवल ऑफ ट्रेड बैरियर्स के बाद काफी ग्रो करी है, काफी grow. IT sector, employment generation में वाह भाई वाह। बेंगलुरु एक electronic capital of India, Noida, Gurgaon, Delhi की छोरी, मतलब बेसिकली यहाँ पे रिजाइड करता है। अब आता है अगला टॉपिक हमारा, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, पेपर में आने वाला टॉपिक है, इंडस्ट्रीज कैसे इन्वायरमेंट को डिग्रेड कर रही है भैया, एयर पॉल्यूशन कर रही है, स्मोक निकलता है इतना इंडस्ट्रीज में से, खराब कर रही है, फॉसिल फ्यूल्स जला रही है, टॉक्सिक गैस रिलीज होती है, वाटर पॉल्यूशन, बिना ट्रीट किए सारा का सारा वेस्टेज पानी में डाल रही है, थर्मल पॉल्यूशन, गरम गरम फैक्ट्री से आता हुआ पानी ठंडे ठंडे रिवर में डाल रही है, एक्वेटिक लाइफ डिस्टर्ब हो रही है, सर्द गरम हो रहा है भैया मछलियों को, नॉइस पॉल्यूशन, दर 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 करके जनरेटर चलते हैं, इलेक्ट्रिक ड्रिल्स होती हैं, ठक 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 होती है, कैसे कंट्रोल करें? दूसरा मेजर क्वेश्चन, रिसाइकिल और रीयूज करो, इंडस्ट्रियल इन्फ्लुएंट को ट्रीट करके फेंको, चिमनियां लगाओ, ऑयल और गैस का यूज करो लुब्रिकेंट्स की तरह जनरेटर्स वगैरह में। ओहो, important question, industrialisation and urbanisation go hand in hand. How, कैसे? How industries are degrading environment, how environmental degradation caused by industries can be controlled. ऐसे कोई इंडस्ट्री एक्सप्लेन करनी नहीं आती है, लेकिन आपको लोकेशन के बेसिस पे आ सकती है कि ये कहाँ लोकेटेड है, क्यों लोकेटेड है यहाँ, सॉरी यहाँ क्यों लोकेटेड है, ऐसा आ सकता है। थोड़ा सा अगर इंपॉर्टेंट इंडस्ट्री बता दो मैम, तो आईटी वाली, ऑटोमोबाइल वाली, जूट वाली, गोल्डन फाइबर भी कहते हैं ना इसको, तो ऐसे आ जाता है। बस यार ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस चैप्टर से, पांच नंबर के भी आ सकते हैं। बस इसी के साथ हमारी geography खत्म होती है। अब हम शुरू करने जा रहे हैं क्या, आखिरी किताब, और वो है आपकी चुमनेश्वरी हिस्ट्री, वो है आपकी चुमनेश्वरी हिस्ट्री। तो आओ भाई शुरू करते हैं जल्दी से हिस्ट्री को।
तो इस बार हिस्ट्री में है हम लोगों के आ, मात्र चार चैप्टर। यस, इस बार हिस्ट्री काफी डिलीट हुई है बच्चों। तो सबसे पहले आता है आपका नेशनलिज्म इन यूरोप, देन आपका आता है नेशनलिज्म इन इंडिया, देन आपका आता है making of global world, and then आपका आता है प्रिंट कल्चर। एंड एक्चुअली चार चैप्टर नहीं, साढ़े तीन, सवा तीन चैप्टर ही हैं, क्योंकि भैया थोड़ा सा ही है वो ग्लोबल वर्ल्ड। तो, तो चलो भाई जल्दी से इस किताब को भी निपटा लेते हैं। The rise of nationalism in Europe की शुरुआत करते हैं। देखिए बच्चों, इस चैप्टर में से क्या क्या एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस है वो तो आपको इस चैप्टर के एंड में मिल ही जाएँगे। मेरी ड्यूटी है आपको पूरा समझाना, तो I will try to cover each and every important topic for you all. क्या कहाँ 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 से आ रहा है वो सब कवर करने की कोशिश करेंगे। आपको पता है इस चैप्टर की शुरुआत होती है एक कहानी, एक पिक्चर से, एक imaginary picture by Frederick Sorrieu ji, जहाँ पे हर नेशनैलिटी, हर कल्चर का इंसान एक ही लाइन में एक ही तरफ में जा रहा है। ऑब्वियसली ये एक इमेजिनरी इमेज होती है और ये वन मार्कर आ जाता है कि किसने ड्रॉ करी है, तो फ्रेडरिक सॉरियो का आंसर होता है। अब इस चैप्टर के दो मोस्ट इंपॉर्टेंट फाइव मार्कर्स, एक आता है फ्रेंच रेवोल्यूशनरी वाला सवाल और एक आता है नेपोलियनिक कोड वाला सवाल। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है बच्चों, मतलब ये तो लर्न कर ही लेना। पाँच नंबर में आता है फ्रेंच रेवोल्यूशनरीज वाला, तो सिर्फ पाँच पॉइंट ना लिख के सात आठ पॉइंट लिख के आना, क्योंकि इसमें अप्रोक्सीमेटली दस पॉइंट्स है। तो देखिए, transformation of France into a nation. So basically इन लोगों ने, मतलब फ्रेंच रेवोल्यूशनरीज ने क्या-क्या एफर्ट्स किए चेंजेस लाने में। तो इन्होंने सबसे पहले शुरुआत की ली सिटियन और ला पात्री शब्द की। ली सिटियन हर इंसान बराबर है, ला पात्री बाप की जमीन फादरलैंड को दर्शाता है। ऑल्सो इन्होंने नया ट्राई कलर फ्लैग लेके आया था। क्या मुझे आप कमेंट्स में बता सकते हो वो फ्लैग कौन से कलर का था? उसे रॉयल फ्लैग कहा गया। साथ ही साथ इन लोगों ने नेशनल असेंबली घोषित कर दी थी। ऑल्सो एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम को सिंपल कर दिया गया था, सेंट्रलाइज कर दिया गया था, एबॉलिश कर दिया गया था internal custom duties, feudal dues को। ऑल्सो वेट्स एंड मेजर्स को कर दिया था इक्वल, हर जगह आने जाने के लिए अब वेट्स एंड मेजरमेंट्स इक्वल रहेंगी, करेंसी uh, <coughs> जो होंगी वो कम से कम रहेंगी। ओके, मैं आंसर बता देती हूँ। रॉयल फ्लैग का कलर था ब्लू, वाइट एंड रेड, ठीक है, blue, white and red. Now role of France in liberalising the Europe from absolutism and monarchy. ये हमने क्लास नाइन्थ में फ्रेंच रेवोल्यूशन में भी पढ़ा है कि भैया वहां पे बहुत कुछ किया गया मोनार्की को हटाने के लिए, और तभी फ्रेंच रेवोल्यूशन हम यहाँ भारत देश में बैठे हुए भी पढ़ते हैं।
लेकिन अगर आपको याद हो उस चैप्टर का अंत हुआ था नेपोलियन नाम के राजा के द्वारा, तो नेपोलियन नाम के राजा के द्वारा, तो उन्होंने भी कुछ लॉज, रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए थे, उसे कहा गया सिविल कोड ऑफ 1804। इसका दूसरा नाम था सिविल कोड ऑफ 1804। तो बेसिकली ये लोगों का दिल तो जीत रहे थे इन सारे कोड से, लोगों को इम्प्रेस कर रहे थे, लेकिन बाद में इनके ये सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस गलत साबित किए गए। बेसिकली व्हाट ही डिड, इन्होंने प्रिविलेज बाय बर्थ, वो जो नॉबिलिटी, क्लर्जीज एंड ऑल के लिए था, हटा दिया। दूसरा, फीडियल सिस्टम को भी अबॉलिश कर दिया। तीसरा, इन्होंने इक्वालिटी बिफोर लॉ लेके आया, सब लोग लॉ के आगे बराबर है। चौथा, राइट टू प्रॉपर्टी लेके आए कि कोई भी इंसान अब प्रॉपर्टी खरीद सकता है। और उन्होंने एडमिनिस्ट्रेटिव डिविजन्स को कर दिया सिंपल। अगेन एडमिनिस्ट्रेटिव डिविजन्स मतलब करेंसी 30 से 2 पे लाके खड़ी कर दी थी इन्होंने। सर्फडम हटा दिया, मैनोरियल ड्यूज हटा दिए, गिल्ड रिस्ट्रिक्शंस हटा दिए, यानी कि गिल्ड यानी कि पहले क्या होता था, गिल्ड पे रिस्ट्रिक्शंस था। ओहो, गिल्ड को गिल्ड ही लिख रही हूं मैं, मैं यहाँ पे लिखना था ग्रुप। गिल्ड का मतलब होता है बच्चों ग्रुप। ग्रुप बनाना पहले अलाउड नहीं था, लेकिन अब अलाउ कर दिया गया था। Improvement in transportation system, transportation system को बढ़िया किया गया, वेट्स एंड मेजर्स को इक्वल किया गया, एंड साथ ही साथ नेशनल करेंसी लेके आई गई जो कि 30 हुआ करती थी, उनको मात्र इन्होंने 2 ला के रख दी, 2 ही करेंसी फिर यूज होने लगी। तो ये कुछ इंप्रूवमेंट थी जो उन्होंने की, लेकिन इसके कुछ ड्रॉबैक्स थे। अगेन आई एम सेइंग, लोगों ने पहले इनको हीरो तो समझ लिया, लेकिन कुछ इनके ड्रॉबैक्स थे। इन्होंने लोगों को पॉलिटिकल फ्रीडम नहीं दी थी, यानी कि obviously he was a dictator, वो पॉलिटिकल फ्रीडम कैसे दे सकता है भाई, तो उनने पॉलिटिकल फ्रीडम नहीं दी थी। काफी ज्यादा टैक्स वो लगाते थे। सेंसरशिप था बच्चों, सेंसरशिप में मीडिया, कोई भी लॉ वाला कुछ भी नेपोलियन के बारे में नहीं छाप सकते थे। साथ ही साथ लोगों को जबरदस्ती काम करवाया जाता था। ऑल्सो अब वहां पे नेपोलियन के आने से पहले क्या था, नेपोलियन के आने से पहले क्या कंडीशंस थी, तो बेसिकली वहां पे किंगडम्स, एम्पायर्स, डचीज ये सब कहलाए जाते थे, जो छोटे-छोटे टुकड़ों पे काम कर रहे होते थे। Habsburg empire included alpine regions, Bohemia, Lombardy, Venetia, ये छोटे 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 डिविजन्स थे। आगे जाके तभी हम इस चैप्टर में इसमें क्या पढ़ेंगे, यूनिफिकेशंस भी पढ़ेंगे अभी। People in this empire spoke different languages such as Magyar, Polish and other variety of dialects. अलग-अलग भाषा बोलने वाले लोग थे, तो बहुत ही ज़्यादा वेरिएशन थी बच्चों यहाँ पे। और साथ ही साथ ये लोग बोहेमियंस हो गए, सोलवैक्स हो गए, ये सब एम्पायर्स यानी कि राजा के अंडर रहते थे। The major economic classes were the landed aristocracy यानी कि हाई फाई लोग, and tenants in Western Europe, दूसरों की जमीनों पे काम करने वाले, सर्फ्स इन ईस्टर्न यूरोप। तो बेसिकली बच्चों नेशन स्टेट पे 2 नंबर का क्वेश्चन आ सकता है कि नेशन स्टेट क्या होता है।
नेशन स्टेट क्या होता है? तो सबसे पहले तो बच्चों नेशन स्टेट क्या होता है, जिसकी फिर बाउंड्री होती है, ठीक है ना, बाउंड्रीज होती है। दूसरा, ये लोग कनेक्टेड होते हैं common culture, common history, shared culture से, और साथ ही साथ इनका राजा एक होता है। ये सबसे बड़ी बात होती है कि हर, अब देखो ना, अब जितने भी बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं, आप सब आपस में कैसे कनेक्टेड हो? आप सब आपस में कनेक्टेड हो मेरे थ्रू, क्योंकि आप सभी मुझे देख रहे हो। आप कमेंट्स में एक दूसरे के रेगुलर बेसिस पे नाम पढ़ते होंगे, कुछ नाम तो हमें इतने याद हो जाते हैं ऑनलाइन वाले बच्चों के हर साल, जो इतने कंसिस्टेंट होते हैं। अ, तो ये चीजें क्या करती है, कनेक्ट करके रखती है, ठीक है ना। Liberalism as the ideology of new emerging middle class. तो what is liberalism? Liberalism is basically freedom. Now ये आया है लैटिन वर्ड लिबर से, जिसका मतलब होता है बच्चों फ्री, फ्री, मुफ्त, easy. Now politically it emphasize as freedom of individual, equality before law, uh, right to vote वगैरह सब मिलेगा। इन द इकोनॉमिक स्फेयर, ये पॉलिटिकल में क्या है इसका मतलब बता दिया, लिबरलिज्म का पॉलिटिकली मतलब क्या है, पॉलिटिक्स में फ्री होना, राइट टू प्रॉपर्टी है, राइट टू वोट है, लेकिन इकोनॉमिकली का मतलब है फ्रीडम ऑफ मार्केट्स, एक जगह से दूसरी जगह जा सको, गुड्स को, गुड्स का आदान प्रदान कर सको। और इसी के बेसिस पे आया कंसेप्ट ऑफ ज़ॉलवरीन। ज़ॉलवरीन आया बच्चों 1834 में, और ये क्या था, ये बेसिकली जितने भी कस्टम यूनियन या ट्रेड पे रिस्ट्रिक्शंस लगाई जाएँगी वो ज़ॉलवरीन के तहत रिमूव कर दी जाएँगी, ट्रेड को आसान बना दिया जाएगा, इजी बना दिया जाएगा। So as a result merchants को अब मल्टीपल कस्टम ड्यूटीज देनी पड़ती थी। और 1834 में प्रूशिया का एक यू नो, क्या कहते हैं उसको, इनिशिएटिव था जिसके अंदर ज़ॉलवरीन उसका नाम दिया गया और ये बनाया गया टैरिफ बैरियर्स, टैक्सेस वगैरह, अ, हटाने के लिए और करेंसी को भी सिंपल करने के लिए, 30 से 2 पे लेके आने के लिए, ताकि ट्रेड आसान हो जाए। आप देखो ना, अगर आपको दिल्ली से हरियाणा जाना है और कुछ ट्रेड करना है और करेंसी अलग हो तो कितनी दिक्कत हो जाएगी। तो उस दिक्कत को दूर करने के लिए करेंसीज को भी मिनिमाइज किया गया। अब चलते हैं भैया Europe after the fall of Napoleon. जब नेपोलियन जी गिर गए 1815 में, बैटल ऑफ वाटरलू में हार गए, उसके बाद क्या हुआ बच्चों, बार्प, ब्रिटेन, रशिया, प्रूशिया और ऑस्ट्रिया, बार्प के बीच में हुआ ट्रेटी ऑफ वियना। इसमें इन्होंने कुछ चेंजेस लेके आए। पहली बात तो यहाँ पे चांसलर थे इसके Duke Metternich. Restoration of Bourbon dynasty आई इस ट्रेटी में कि वापस से भैया बर्बन डायनासिटी, वो लुइस वाली डायनासिटी आ जाए। King of Netherland was given Belgium, जगहें बांट दी गई। Piedmont was given to Genoa, Piedmont zone Genoa को दे दिया गया। अरे बाबा ये कट गया।
Extension of Prussian frontiers in west was given to Saxony. देखो ना, नॉर्थ दे दिया गया ऑस्ट्रिया को, साउथ दे दिया गया किसी को, पोलैंड रशिया को दे दिया गया। तो अलग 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 पार्ट्स को बांट दिया गया अलग अलग लोगों में, ताकि फ्रांस और एक्सपैंड ना कर पाए, फ्रांस और एक्सपैंड ना कर पाए। अब हम बात करते हैं रेवोल्यूशनरीज के बारे में। रेवोल्यूशनरी का नाम आएगा तो गिसीप मजीनी कहाँ जाएगा? गिसीप मजीनी तो आएगा ही। देखिए, रेवोल्यूशनरीज ने बिलीव किया लिबर्टी ऑफ फ्रीडम पे और साथ ही साथ नेशन स्टेट बनाने, मतलब basically creation of nation state and oppose monarchical order. Monarchy नहीं होनी चाहिए, फ्रीडम होना चाहिए, उन्होंने ऐसा कहा। गिसीप मजीनी एक ऐसे ही रेवोल्यूशनरी थे जिन्होंने ऑर्गेनाइज किया था revolution in Liguria. He was based in Italy. He also formed secret societies जैसे कि Young Italy in Marseilles and Young Europe in Berne. ये वन मार्कर आ सकते हैं। सीक्रेट सोसाइटीज बना क्यों बनाई गई? क्योंकि उस टाइम पे गिल्ड्स बनाना अलाउड नहीं था। Secret societies sprang upon Germany, France, Switzerland and Poland. Now revolutions of 1830 prominent role play किया बेटा इन लिबरल नेशनलिस्ट ने। 1830 में फ्रांस में वापस से वो ट्रेटी ऑफ वियना के बाद बर्बन डायनासिटी आ गई, जहां पे कौन थे? मोनार्की, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की थी, यानी कि संविधान भी है और मोनार्की भी है। लुइस फिलिपीन के राजा थे। Independence of Belgium from Netherland, याद है ट्रेटी ऑफ वियना में नीदरलैंड को बेल्जियम दिया था, बेल्जियम वालों ने उनसे छुटकारा पा लिया। इंडिपेंडेंस ऑफ ग्रीस, बेटा अभी अभी परसों ही एक बच्चा मेरे को पेपर दिखा रहा था, मैम देखिए ये क्रैडल ऑफ सिविलाइजेशन क्या है। मेरे बच्चों मैंने कितनी बार ये क्वेश्चन कराया है। तो ग्रीस को क्रैडल ऑफ सिविलाइजेशन कहा जाता है, सिविलाइजेशन का पालना। बेसिकली ग्रीस वाले जो थे वो ऑटोमन एम्पायर के अंडर थे। ये ऐसे 3 से 4 या 5 नंबर में नहीं आता है, 1 मार्कर में इससे क्वेश्चन आ सकता है। इन्होंने अपने आप को यूनाइट करने की लड़ाई शुरू करी थी 1821 में और इनका साथ दिया ग्रीक, ग्रीस के बाहर बैठे हुए ग्रीस के लोगों ने भी। एंड फाइनली 1832 में ट्रेटी ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल साइन किया गया और ये हुए थे यूनिफाई। तो 1821 से 1832 तक इनकी ये रेवोल्यूशन चली थी, लड़ाई चली थी, और इन्हीं को कहा जाता है cradle of European, cradle of civilise, cradle of European civilization. One marker आ सकता है तो आपको ये याद रहेगा अगर आप अभी मुझसे सुनेंगे तो। अब बेटा आता है रोमांटिसिज्म का कंसेप्ट। देखो बच्चों, रोमांटिसिज्म का नाम आ गया तो रोमांटिक होना चाहिए, थोड़ा सा टॉपिक बहुत ही प्यारा होना चाहिए। रोमांटिसिज्म यहाँ पे वो इमरान हाशमी वाला रोमांटिसिज्म ना होके बल्कि देश के प्रति रोमांटिसाइज करने की बात है, यानी कि हम लोग देश से करेंगे प्यार, देश से करेंगे मोहब्बत, देश से करेंगे इश्क। और ये इश्क प्यार मोहब्बत दिखाने के लिए हमने क्या इस्तेमाल किया बच्चों? पोएट्री।
शायरी, समझ रहे हो, गिफ्ट्स, फोक टेल्स, फोक गीत, ये सारी चीजें हमने इस्तेमाल करी देश के प्रति प्यार करने के लिए। So basically it was a cultural movement, it was a religious movement. यहाँ पे ये लोग इमोशंस पे बिलीव करते थे, ना कि साइंस या फैक्ट्स पे। ऑल्सो ये लोग folk songs, folk dances, folk poetries पे विश्वास करते थे। और इसमें आते हैं जॉहन गॉटफ्रिड, जो कि एक जर्मन फिलोसोफर थे, जिन्होंने कहानी दी दास वोक एंड वोक्स जीस्ट की, कि पीपल का ही है ये नेशन एंड नेशन से बने हैं लोग। अब देखिए ये भी एक कहानी है, 3 नंबर में कभी आ जाए तो आ जाए, लास्ट ईयर प्री बोर्ड्स वगैरह में आई थी कि पोलैंड में लैंग्वेज ने एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कैसे किया। जब अभी मैं आपको ट्रेटी ऑफ वियना पढ़ा रही थी, वहां मैंने बताया था कि पोलैंड का कुछ हिस्सा रशिया ने, कुछ क्या रशिया ने एक्वायर कर लिया था। जब रशिया पोलैंड पे आई तो रशिया ने अपनी भाषा को इम्पोज करने की कोशिश करी, वही पोलैंड के लोगों ने साफ इनकार कर दिया। उन्होंने कहा हम तो अपनी पॉलिश भाषा ही इस्तेमाल करेंगे ऑफिशियल पर्पसेस में, चर्चेज में, जिस भी जगह पे। लेकिन वहां पे रशियन लोग मना कर रहे थे। तो ये उन्होंने लैंग्वेज को एज अ वेपन लिया और अपनी ही भाषा बोलनी शुरू करी। तो बेसिकली पॉलिश लैंग्वेज प्रोहिबिट की गई थी। 1831 में रेबेलियन हुआ और इन्होंने कहा हम तो अपनी पॉलिश भाषा को ही बोलेंगे अपने सेंटिमेंट्स को जिंदा रखने के लिए। 1830 में इकोनॉमिक डाइवर्सिटी आई, जिसके अंदर पॉपुलेशन बहुत बढ़ गई, जिसकी वजह से अनएम्प्लॉयमेंट हो गया, खाने की दिक्कत हो गई, मशीन मेड गुड्स की काफी लड़ाई और तंगी चलने लगी जो इंग्लैंड से इंपोर्ट कराई जाती थी। पेजेंट जो थे वो अपनी ड्यूटीज, अपने टैक्सेस दे नहीं पा रहे थे, फूड के प्राइसेस बढ़ते ही चले जा रहे थे और खाना भी, हार्वेस्ट भी बहुत खराब हुआ उस साल, इकोनॉमिक हार्डशिप का समय। और फिर आया रेवोल्यूशन इन 1848। जब फूड की शॉर्टेजेस चल रही थी और अनएम्प्लॉयमेंट हो रही थी तो वहां के राजा, याद है बर्बन डायनेस्टी, अ, रिस्टोर करी थी, लुइस फिलिपी को भैया भागना पड़ा कि भैया मेरे राज में होते हुए ये क्या हालात चल रहे हैं फ्रांस में। तो France declared a republic, all the males above the age of 21 got the right to vote, employment workshops were set up. तो बेसिकली ये भाग गए थे। और ये सिलेसिया वीवर्स वाला था ना, जो 11, अ, सिलेसियल वीवर्स जो थे, कॉन्ट्रैक्टर्स, उनको, अ, मारे थे। इन लोगों ने रिवॉल्ट किया कि हम लोग कैसे चलेंगे भैया, कैसे रहेंगे। जब ये रिवॉल्ट करने जा रहे थे, लुइस फिलिपी भाग गए और आर्मी के साथ जब वापस आए तो 11, अ, वीवर्स को शॉट भी कर दिया था, मार भी दिया था। बेसिकली यहाँ पे ये बताया गया कि वाप-, इनके भागने से एब्डि-, भागना क्या, एब्डिकेट मतलब मारना होता है, एब्डिकेट का मतलब होता है मारना।
लुइस फिलिपी को फिर बाद में सजा के तौर पे मारा गया एंड फ्रांस रिपब्लिक हो गया था उस तरह। अब बात करते हैं जर्मनी की। अब इसी के बाद शुरुआत होती है जर्मन की। जर्मनी में फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट ने ऑफर किया ताज टू फ्रेडरिच विलियम फोर। ये थे प्रूशिया के राजा और उनको इन्होंने क्या किया, ताज ऑफर किया कि आप हमारी जर्मनी को यूनिफाई कर दो और आप ये यूनिफाइड जर्मनी की गद्दी संभाल लो, समझ रहे हो, आप संभाल लो, इन्होंने बोला। तो ही रिफ्यूज, उन्होंने कहा नहीं जी मैं तो नहीं संभालूँगा, as he did not want to be a constitutional monarch. उनको एक, एक ऐस, उनको मोनार्क होना था, उनको कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क नहीं होना था। इन्होंने सर्वडम हटाई, बॉन्डेड लेबर का सिस्टम हटाया और साथ ही साथ Hungarians were granted autonomy. Austria Hungary के लोग जो थे यहाँ पे काफी ज्यादा पीक पे थे। अब बात करते हैं जर्मन की यूनिफिकेशन की। देखिए जर्मन की यूनिफिकेशन में प्रूशिया का बहुत बड़ा हाथ है। बाद में जाके तरस आया और प्रूशिया ने कहा ठीक है, हम तुम्हारी जर्मनी को क्या कर देंगे, यूनिफाई करने में हेल्प करेंगे। इन्होंने आर्किटेक्ट बनाया ऑटो वन बिस्मार्क नाम के आदमी को, जिसने तीन लड़ाइयाँ लड़ी सात सालों में फैड के साथ। FAD is basically France, Austria and Denmark. इनके साथ सात सालों में तीन लड़ाइयाँ लड़ी और तीनों की तीनों जीती। फाइनली किंग विलियम, केसर विलियम वन को यूनिफाइड जर्मनी का राजा घोषित किया गया 1871 में। तो जर्मनी कब यूनिफाइड हुई? 1871 में यूनिफाई हुई थी पूरी की पूरी जर्मनी। तो सिंपल सी कहानी है, यहाँ पे प्रूशिया के लोगों ने ऑटो वन बिस्मार्क ने साथ दिया और साथ ही साथ जंकर्स ने। जंकर्स कौन थे? वहाँ के रिच लैंड ओनर्स थे। जंकर्स, मोनार्क्स, आर्मी, इन सबने इनका साथ दिया, प्रूशिया ने पूरा साथ दिया और जर्मन फाइनली यूनिफाई हो गई थी। अब बात करते हैं इटली की यूनिफिकेशन की। इटली बेटा जी बहुत सारे एरियाज में बटा हुआ था, basically just like a pizza, pizza की तरह ये सात भागों में बटा हुआ था, जिसमें से सिर्फ एक भाग सर्दीनिया पीडोमेंट ऐसा भाग था जिसपे इटली के ही राजा बैठे हुए थे, जिसपे इटली के ही राजा बैठे हुए थे। ठीक है, कौन मुझे उसके राजा का नाम बताएगा? कौन मुझे उनके राजा का नाम बताएगा? सर्दीनिया पीडोमेंट के जोन के राजा का। अब बात करते हैं, हमने बात करनी है मात्र चार जगहों की, सात जगहों की बात हमने नहीं करनी। तो यहाँ बताया हुआ है पीडोमेंट संतेनिया, वो था इटालियन रेवोल्यूशनरी के अंडर। नॉर्दर्न पार्ट था भैया ऑस्ट्रिया के हाथ में, सेंट्रल पार्ट था भैया पोप्स के हाथ में, kingdom of two Sicilies Bourbon kings of Spain के हाथ में साउथ साइड था।
अब यहाँ के आर्किटेक्ट कौन थे? याद है आपको मैंने बताया था गिसीप मजीनी के बारे में। गिसीप मजीनी ने इस चीज की शुरुआत करी और अपॉइंट किया काउंट केवर जी को। काउंट केवर कौन है? इनका कंसेप्ट तो भैया इनका जो अटेम्प्ट था वो अनसक्सेसफुल हो गया था, रेवोल्यूशन फेल हो गया था, आपको पीछे 1830, 1848 में दिखाया गया है। तो फिर केवर जी आए जो इसके चीफ मिनिस्टर बने, और नाम अब तक आपने लिख ही दिया होगा विक्टर इमैनुअल जी, सरदीनिया पीडोमंट के ऑलरेडी राजा थे। ठीक है, अब फ्रांस के साथ बनाई अलायंस और हराया ऑस्ट्रियन फोर्सेस को, जो कि 1859 में हुआ। उसके बाद केवर जी ने अपॉइंट किया गिसीप गिराबाल्दी को। गिसीप गिराबाल्दी एक लोकल गुंडे थे जिनकी रेड शर्ट आर्मी थी। इनके साथ मिलके इन्होंने हटाया साउथ से स्पेन को, बर्बन डायनेस्टी ऑफ स्पेन को। 1861 में फाइनली विक्टर इमैनुअल जी जो थे वो पूरे यूनिफाइड इटली के राजा घोषित कर दिए गए। तो एक एक करके सहयोग के साथ इन्होंने एक एक एरिया को कैप्चर करते गए और एक एक एरिया को उड़ाते चले गए और इटली बन गया unified Italy under Victor Emmanuel as a unified Italy के राजा। ठीक है जी, अब बात करते हैं ग्रेट ब्रिटेन की। अब बच्चों इनका जो केस है वो स्ट्रेंज केस है, क्योंकि 1688 में ऑलरेडी जो, अ, इंग्लैंड थी वो एक नेशन स्टेट बन चुकी थी, वहाँ पे पार्लियामेंट ऑलरेडी था, मोनार्की हट चुकी थी, लेकिन यहाँ पे थी लैंग्वेज के बेसिस पे डिफरेंशिएशंस। यहाँ पे थे इंग्लिश भाषा बोलने वाले लोग, वेल्श भाषा बोलने वाले लोग, स्कॉटिश भाषा बोलने वाले लोग और आयरिश भाषा बोलने वाले लोग। सो बेसिकली सबसे पहले क्या किया गया, सबसे पहले इंग्लिश वाले जो थे वो डोमिनेंट थे, वो डोमिनेंट थे। ये लोग सबसे पहले गए स्कॉटिश वालों के पास, स्कॉटलैंड वालों के पास। अब यहाँ पे इन्होंने उनको you know attract किया कि भैया तुम हमारे साथ जुड़ जाओ, हम तुम्हारी सारी बातें मानेंगे, तुम्हारा कोई भी you know culture, religion, तुम्हारी भाषा, तुम्हारे कपड़े जो तुम पहनना चाहो वो अपने ही पहनना, लेकिन हमारे साथ मर्ज हो जाओ। और वो मान गए। एक्ट ऑफ यूनियन 1707 के तहत ये मान गए और बाय और इसके साथ बन गया United Kingdom of Great Britain. लेकिन इसके बाद भी बात खत्म नहीं हुई। आयरलैंड में डिवीजन हो रखी थी कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट के बीच। अब बेसिकली ये लोग क्या करें, इन लोगों ने डिवाइड एंड रूल खेला। पहली बात ये भी बता दूँ आपको, जब स्कॉटलैंड वाले उनके साथ मर्ज हुए तो उन्होंने उनको गैलिक भाषा, उनकी भाषा बोलने को मना किया गया और उनके नेशनल ड्रेस पहनने को भी मना कर दिया गया था। जो वादा किया था वो इनने निभाया नहीं था।
अब एक्ट ऑफ 1801 के तहत आयरलैंड को भी यूनाइटेड किंगडम में जोड़ लिया गया। ऑल्दो वहां पे वॉल्टोन नाम के आदमी थे जिन्होंने समझाया कैथोलिक्स को, प्रोटेस्टेंट्स को कि भैया ये सब हमारे बीच में दरार डालने के लिए हो रहा है, लेकिन वो लोग इतना पागल हो चुके थे कि वो लोग माने नहीं और वो लोग जुड़ गए इनके साथ। और वेल्स वाले तो बेटा वैसे ही बहुत छोटे से थे, तो उन लोगों ने तो so suppression of Catholic population in Ireland, Wolftown ने तो कहा भैया कि मान जाओ, नहीं माने 1798 में। अब वेल्स वाले अपने आप इनकी गोदी में आ गए, वो छोटा सा ही एरिया था। न्यू सिंबल्स आ गए ग्रेट ब्रिटेन के, ब्रिटिश फ्लैग आ गया, यूनियन जैक, नेशनल एंथम बन गया God save our noble king, और इंग्लिश लैंग्वेज जो थी वहां की नेशनल लैंग्वेज हो गई। और इसी तरह पूरा ब्रिटेन ग्रेट ब्रिटेन बन गया, ग्रेट ब्रिटेन बन गया। आइए बात करते हैं फीमेल एलिगोरीज के बारे में। तो बच्चों, female allegories are the best way to show emotions towards our nation. तो यहाँ पे बेसिकली आपने पढ़ा है, फ्रांस में थी मेरियन, जर्मन में थी जर्मेनिया। सो बेसिकली इसका वो जो पिक्चर है वो आ सकती है कि ऑलिव ब्रांचेस क्या करती हैं, हेड पे वो तियारा क्या कहता है, ब्रेस्ट पैलेट क्या कहती है, टूटी हुई ब्रोकन चेन क्या कहती है, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन हाँ, पूरी जर्मेनिया सबसे ज्यादा क्या दिखाती है, हीरोइज्म दिखाती है। फ्रांस की मेरियन क्या दिखाती है, यूनिटी दिखाती है। And changing interpretation of nationalism in last quarter of 19th century, nationalism lost its democratic ideas, became a narrow creed for intolerance and war. Exploitation of nationalist symbols by the great powers further their ये चीजें बेटा खत्म नहीं हुई, कैप्चर करे जाना, दूसरी कंट्रीज पे भागना, ये सब कॉमन था। और इसी के साथ निकल के आता है last topic of this chapter, that is Balkans का केस। बल्कन के केस की अगर हम बात करें बच्चों, तो बल्कन में क्या हुआ था, बल्कन में अलग-अलग स्लैव्स थे। ये ऑटोमन एम्पायर के अंडर की एक एरिया था, उनसे ये रिहा हुए। यहाँ पे अलग-अलग स्लैव्स थे, Romania, Bulgaria, Albania, Greece, Macedonia, Croatia, Bosnia, Slovenia, Serbia, Montenegro. ये ऑटोमन एम्पायर के अंडर थे। Inspired by romantic nationalism, they based their struggle for independence, और फाइनली ये लोग उनसे छूट भी गए थे। These Slavic nationalist sentiments were exploited by the great powers, leading to the development of rivalries. Basically यहाँ पे इंटरनली ये लोग इतना जेलस थे कि इस अल्बानिया के पास ज्यादा एरिया क्यों है, ग्रीस के पास कम क्यों है, तो आपस में ये लोग इतना जेलस फील करते थे, जिसकी वजह से, जिसकी वजह से इनमें आपस में राइवलरी होने लगी। और इसका फायदा बाहर बैठे हुए गिद्ध की तरह आग गड़ाए हुए रशिया, बड़े-बड़े नेशंस के हाथ लगा और उन लोगों ने भी ब-, अ, बल्कन्स पे नजर रखे हुए थी। तो ये सारी प्रॉब्लम्स के चलते शुरुआत हुई, रिजल्ट किया फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में इनकी इस प्रॉब्लम ने।
Now, rise of nationalism in colony, it was antithesis of nationalism in Europe. It developed in the form of anti-imperialist movement. Basically, what is imperialism? Imperialism is a condition in which a dominion part rule over a recessive part. जैसे ब्रिटिशर्स ने हमारे देश पे हमें दबाने की कोशिश की थी। Believed in national unity and aimed at forming independent nations. Now, this that's all for the chapter uh, Nationalism in Europe. We have done in just 25 minutes. We have done the whole chapter. Now we will be doing its questions. देखिए क्या आ जाता है, दो objectives of Treaty of Vienna 1815 वाला, Treaty of Constantinople के बारे में, ये लीस्ट इंपॉर्टेंट है, ये very very important. French revolutionary वाला क्वेश्चन, ला पात्री, ली सिटियन, मेन एम ऑफ ज़ॉलवरीन, अच्छा क्वेश्चन है। इकोनॉमिक हार्डशिप 1830 वाला, population was growing, food grains जो थे वो नहीं इतने कोप अप कर पा रहे थे। Nation building process of Germany unification, Balkans का civil code of 1804 very very important, unification very very important, unification very very important, importance of language in Poland and NCERT questions of this chapter are Chumneshwari are to die for. अगर ये क्वेश्चंस आपने कर लिए तो आपके बल्ले बल्ले हो जाएगी, बल्ले बल्ले, उसी में से पेपर बनेगा, आई एम श्योर। उठा लो लास्ट ईयर का पेपर और देख लो, उसी में से होगा। Clear? Let's move to our second chapter then, nationalism in India. Bharat देश में नेशनलिज्म का कंसेप्ट उजागर हुआ। पहले हमने पढ़ा नेशनलिज्म इन यूरोप, अब हम बात करेंगे नेशनलिज्म इन इंडिया के बारे में। नेशन के प्रति प्यार, यू नो शाहरुख खान का पोस्ट प्यार। सो बेसिकली नेशन के प्रति प्यार, छोटे-छोटे इवेंट्स, बचपन वाले इवेंट्स भी इसके अंदर आएंगे। आइए बात करते हैं इंट्रोडक्शन की। तो यूरोप के बाद हमने नेशन स्टेट्स के बारे में तो पढ़ लिया, ऐसे ही इंडिया में भी ब्रिटिशर्स के खिलाफ बहुत सारी मूवमेंट, एंटी कॉलोनियल मूवमेंट चलाई गई। एंटी कॉलोनियल बेसिकली मतलब कॉलोनियल पीरियड के खिलाफ, ब्रिटिशर्स के खिलाफ। And from that first world war से होती है शुरुआत। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में इंडिया का कोई लेना देना नहीं था, लेकिन ब्रिटिशर्स का तो था, तो इसीलिए हम लोग भारतवासी भी उसमें खूब फंसे। काफी खर्चा हुआ, साथ ही साथ हमारे कस्टम ड्यूटीज बढ़ गए, प्राइजेस ऑफ गुड्स बढ़ गए, क्योंकि हम लोग वॉर नीड्स को पूरा कर रहे थे। और उसी समय क्रॉप्स भी खराब होने की वजह से काफी ज्यादा बीमारियां भी फैल रही थी, भुखमरी फैल रही थी।
फिर उसके बाद आता है concept of satyagraha. Satyagraha is basically a concept launch by Gandhi ji. Gandhi ji South Africa से जनवरी 1915 में पढ़ के भारत देश आए। उन्होंने साउथ अफ्रीका में भी सत्याग्रह का मूवमेंट चलाया था। सत्याग्रह का मतलब होता है सत्य के लिए आग्रह करना। If you are fighting for a true cause then there is no need to do violence according to Gandhi ji. आपको लड़ने की, मरने की, हाथ उठाने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। और इसी कंसेप्ट के चलते वो तीन जगहों पे गए, चंपारण, खेड़ा और गुज-, अ, अहमदाबाद। बेटा जी ये अब 1917 ही है लेटेस्ट बुक्स में। चंपारण बिहार, वो बिहार में, ये मैप में भी आ जाता है, map wise it is very important. Bihar में चंपारण में वो गए लड़ने प्लांटेशन सिस्टम के अगेंस्ट। वहां पे प्लांटेशन सिस्टम होता था, एक ही फील्ड पे, अ, लोगों से काम करवाया जाता था, सिंगल टाइप की क्रॉप उगाई जाती थी। सेकंड वो गए खेड़ा में, जहां पे, यहाँ पे इंडिगो प्लांटेशंस का बेसिकली था, क्योंकि वहां पे ना फार्मर लोग मना करते थे कि हम लोग इंडिगो नहीं उगा-, उगाएंगे। इंडिगो उगाने के बाद आप वहां पे कोई भी फूड प्रोडक्ट नहीं उगा सकते, फूड क्रॉप नहीं उगा सकते, क्योंकि वो जहरीला कर देगा जमीन को ऑब्वियसली। तो इंडिगो के खिलाफ वहां पे वो लड़ने गए थे। फिर वो गए उसी साल खेड़ा में, जो कि गुजरात में है, वहां पे ये लोग लड़े रेवेन्यू सिस्टम के अगेंस्ट। हाई रेवेन्यू चार्ज किए जाते थे फार्मर से, उसके अगेंस्ट ये लड़े। और उसके बाद वो गए अहमदाबाद में। अहमदाबाद में गुजरात में ये कॉटन मिल वर्कर्स को सपोर्ट करने गए थे 1918 में, जहाँ पे उनको जो भी डिले या वर्किंग आवर्स बहुत ज़्यादा और एक्सप्लॉयटेशन करने का प्रॉब्लम थी। इसी के बाद आता है रॉलेट सत्याग्रह एक्ट। रॉलेट सत्याग्रह एक्ट सत्याग्रह को सप्रेस करने के लिए लाया गया 1919 में। ये लाया गया इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के द्वारा, और इसके तहत किसी भी रिवॉल्ट करने वाले इंसान को 2 साल की सजा सुना दी जाएगी बाय द सरकार, और साथ ही साथ इनको बिना किसी ट्रायल के जेल में रखा जाएगा 2 सालों के लिए। महात्मा गांधी जी ने हड़ताल घोषित कर दी इसके अगेंस्ट 6 अप्रैल 1919 में। 10 अप्रैल को मार्शल लॉ लगा दिया गया। मार्शल लॉ के तहत डंडों से मारा जाएगा अगर लोग एक ग्रुप बना के खड़े हुए अगर पाए जाएंगे तो। तो बेसिकली ब्रिटिशर्स ने फायरिंग करनी शुरू कर देनी है कहीं पे भी अगर जहां पे जुट बना होगा, गुट बना होगा। सो इसी के चलते 13 अप्रैल आई। 13 अप्रैल को था बैसाखी का त्योहार। बा-, भाई पंजाब में, अमृतसर में तो Baisakhi is like a Diwali in whole India. So basically they were very happy and अलग-अलग, यू नो, अलग-अलग विलेजेस से लोग बैसाखी का मेला देखने आए थे जलियांवाला बाग में। इन फेमस जलियांवाला बाग था वो, कोई फेमस नहीं था। तो बेसिकली वहां पे बुलाया गया एंड, uh, जनरल डायर के द्वारा एग्जिट गेट्स को कर दिया गया बंद और ओपन फायर कर दी गई। कितने लोग तो खुद ही वहां के कुएं में कूद के जान दिए गए।
मतलब जान दे दी गई। सो महात्मा गांधी जी ने सत्याग्रह को वापस ले लिया क्योंकि सत्याग्रह ने वायलेंट टर्न ले लिया था। और इसके चलते आपको पता है ब्रिटिशर्स ने भारतीयों से नाक रगड़वाई थी जमीन पे, उनके घुटनों पे, कि हम लोग ऐसा आज के बाद नहीं करेंगे। ऐसा क्यों किया गया था बच्चों? ताकि हिंदुस्तानियों में वो डर वापस आ जाए जो वो खोए जा रहे थे। अब इसके बाद नया कंसेप्ट आया 1919 के बाद नॉन कॉपरेशन मूवमेंट का। सो बेसिकली वहां पे सबसे पहले तो खिलाफत कमेटी की बात कर लेते हैं। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में टर्की के under was to be defeated by Ottoman Empire, और उनको डर था कि हम लोगों का खलीफा वर्ल्ड यानी कि हम लोगों का मुस्लिम कल्चर खत्म हो जाएगा हिंदुस्तानियों में। तो इसलिए महात्मा गांधी जी मोहम्मद अली और शौकत अली के साथ खिलाफत कमेटी बनाए, जिनके अकॉर्डिंग हिंदूज और मुस्लिम्स को यूनाइट करने के लिए लड़ा जाएगा। लेकिन आपने देखा Jallianwala Bagh tragedy added to the anger amongst the Indians. इन्होंने कहा हम आपकी बात नहीं मानेंगे, हम इस यूनिटी को कुछ नहीं मानते। उनने महात्मा गांधी को ही ये कहा कि हम लोग इस चीज को नहीं मानते, हम लोग नहीं मान रहे आपकी बात, क्योंकि भैया जलियांवाला बाग में हम लोगों के साथ क्या हुआ है, हम तो अपने बच्चों को लेके बस घूमने गए थे और वहां हम पे चला दी गई गोलियां, हमें मार दिया गया, कितने परिवार टूट गए। So Congress session of Calcutta सितंबर 1920। देखिए बच्चों मैप में सेशंस आते हैं और सेशंस में 1920 में दो सेशंस हुए थे, एक हुआ था सितंबर में, एक हुआ था दिसंबर में। सितंबर वाला हुआ कैलकाटा में, दिसंबर वाला हुआ नागपुर में। सितंबर वाले में नॉन कॉपरेशन मूवमेंट का प्रस्ताव रखा गया और दिसंबर वाले में उसको एग्री कर लिया गया, एक्सेप्ट कर लिया गया। So basically some Congress men were reluctant to adopt non cooperation movement, तो प्रस्ताव रखा गया और यहाँ पे फाइनली अडॉप्ट कर लिया गया था नॉन कॉपरेशन मूवमेंट। अब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट क्या था? As the name suggest, not to cooperate with Britishers. हम लोग ब्रिटिशर्स के साथ कॉपरेट नहीं करेंगे। देखिए बच्चों, आप वहां रहना पसंद करोगे जहां पे आपको मजेदार खाना, फोन, टीवी चलाने को, घूमने फिरने को मिलेगा। तो सिमिलरली हमारे भारतीयों ने कहा कि ब्रिटिशर्स को यहाँ रहने से मजा क्यों आ रहा है, क्योंकि हम लोग उसका साथ दे रहे हैं, हम लोग उनके बनाए हुए इंस्टीट्यूशंस में काम कर रहे हैं, पढ़ने जा रहे हैं, उनके कॉटन क्लोथ्स गुड्स पहन रहे हैं, उनकी अंग्रेजी दारू पी रहे हैं, तो क्यों ना उनको मजा आएगा भैया, हम लोग तो उनका पूरा साथ दे रहे हैं। तो इस कंसेप्ट के अकॉर्डिंग हम लोग उनके साथ अब कॉपरेट नहीं करेंगे और हम अब उनको अपना काम, मतलब उनको अपना काम यहाँ सक्सेसफुल नहीं होने देंगे। तो स्टूडेंट्स, टीचर्स, स्कूल्स, कॉलेजेस छोड़ दिए, लॉयर्स ने भी प्रैक्टिस छोड़ दिया, इलेक्शंस के लिए भी मना कर दिया गया। बस मद्रास वालों ने मना नहीं कहा था, क्योंकि मद्रास वालों ने कहा अगर आप इलेक्शन से भी पीछे हट जाओगे तो हम लोग किसी भी तरीके से जीत नहीं सकते और ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट कुछ कह नहीं पाएंगे।
So boycott of foreign goods, picketing of liquor shops, boycott of foreign trade, ये सब किया गया नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के तहत। लेकिन बच्चों ये जो मूवमेंट थी वो हो गई स्लो डाउन, वो हो गई धीरे। क्यों बच्चों? क्योंकि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में हमने कॉलेजेस स्कूल्स तो छोड़ दिए, लेकिन क्या कोई भारतीय स्कूल या भारतीय कॉलेज था जो इन बच्चों को पढ़ाएगा, इन टीचर्स को जॉब देगा, इन लॉयर्स को केस लड़ने देगा? नहीं। तो लोगों की लाइवलीहुड पे आ गई थी बात, तो इसलिए वापस से उन्होंने स्कूल कॉलेजेस एंड ये आपका कोर्ट्स ज्वाइन करने शुरू कर दिए। दूसरी बात, हम लोगों ने बड़े-बड़े फॉन फायर्स में ब्रिटिश गुड्स को तो जला दिया, लेकिन खादी तो बहुत ही एक्सपेंसिव थी, हम लोग खादी के कपड़े नहीं पहन पा रहे थे, तो वापस से हमने ब्रिटिशर्स के गुड्स को भी यूज करना शुरू कर दिया था। क्लियर बच्चों, समझ में आ रहा है ना एकदम बढ़िया? तो औध में, औध में क्या हुआ? हाई रेंट्स थे बेटा, बेगर सिस्टम था, काफी ज्यादा यू नो वहां पे, अ, रूल्स एंड रेगुलेशंस थे, तो वहां के लोगों ने नाई धोबी बंद किया। नाई धोबी बंद अंडर बाबा रामचंद्र तालुकदार के अगेंस्ट औध में किया गया, जिसके तहत बेसिक सर्विसेज जैसे कि नाई यानी कि बार्बर, धोबी यानी कि वॉशरमैन, ये हम सर्विसेज तालुकदार्स को प्रोवाइड नहीं करेंगे। आप हमारी बात नहीं मान रहे, हम ऐसे आपके साथ कॉपरेट नहीं करेंगे। So basically setting up of Kisan Sabha under the leadership of Jawaharlal Nehru and it got integrated into a wider movement with the beginning of non-cooperation movement. तो अलग-अलग जगहों पे एनसीएम की जा रही थी। However, peasant became violent by attacking the houses of taluk, tal, talukdars, merchants और साथ ही साथ इनने बाजार्स और ग्रेनरीज को लूटना भी शुरू कर दिया था। वहीं नॉन कॉपरेशन मूवमेंट आंध्र प्रदेश में क्या चल रहा है? आंध्र प्रदेश में थे गुदेम हिल्स। गुदेम हिल्स में ट्राइबल पीपल जो थे उनको अंदर जाना अलाउड नहीं था अकॉर्डिंग टू फॉरेस्ट एक्ट। अब वहां पे थे अल्लूरी सीताराम राजू। अल्लूरी सीताराम राजू अपने आप को मानते थे भगवान का अवतार, इनकारनेशन ऑफ गॉड, भगवान का बच्चा जो गोलियों को पार कर जाएगा, गोलियों को सह जाएगा। और साथ ही साथ इनके under they attacked police stations, try to kill British officials, also carried guerrilla warfare. Alluri Sitaram Raju ji लोगों के लिए एक, एक भगवान की तरह थे। ये गांधी जी के हर नक्शे कदम पे चलते थे। मदिरा पान ना करें यानी कि दारू ना पिएं, खादी का उपयोग करें, लेकिन वो एक ही चीज पे गांधी जी के साथ नहीं थे और वो थे नॉन वायलेंस वाली चीज पे। उन्होंने कहा भैया मुंह से तो भेज नहीं पाओगे ब्रिटिशर्स को, हाथ पांव तो चलाने पड़ेंगे, गोलियां तो चलानी पड़ेगी। इस चीज में वो महात्मा गांधी जी से अलग थे। लेकिन एट द एंड उनको ब्रिटिशर्स के द्वारा कैप्चर किया गया और उनको मार दिया गया और वो वहां के बन गए फोक हीरो। वहां के लोग उनको अभी भी मानते हैं।
अब बच्चों नॉन कॉपरेशन मूवमेंट इन भैया असम, असम में स्वराज, स्वराज यानी कि सेल्फ रूल का कंसेप्ट लोगों ने कुछ अलग तरीके से ले लिया। वहाँ पे बच्चों इनलैंड इमाइग्रेशन एक्ट हुआ करता था 1859 का, जिसके तहत आपको प्लांटेशन फील्ड्स छोड़ के जाना अलाउड नहीं था, क्योंकि यहाँ पे सारे माइग्रेंट लेबर्स काम करते हैं, तो वो लोग ना इन, अ, इनको छोड़ के अपने घर नहीं जा सकते किसी भी रिचुअल के लिए, किसी भी कुछ के लिए, छुट्टी नहीं मिलती थी इनको। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट जब आया, स्वराज का नाम इन्होंने सुना तो ये लोग तो भैया निकल पड़े अपने घर की तरफ कि भैया स्वराज है, सेल्फ रूल है, हम तो निकल जाते हैं। और रास्ते में हर जगह हड़ताल हुई हुई थी, गांधी जी के नाम पे ये सब कर रहे थे, और पुलिस वालों ने इनको पकड़ लिया, डंडों से मारा और वापस भेज दिया इनके प्लांटेशन फील्ड्स पर। अब बच्चों इतना वायलेंस हो रहा है, चौरी चौरा गोरखपुर उत्तर प्रदेश नाम की जगह में 22 ब्रिटिश पुलिसमैन को जिंदा जला दिया गया था। चौरी चौरा हत्याकांड कहा जाता है 1922 में। इसी के चलते महात्मा गांधी जी ने एनसीएम को वापस खींच लिया, कॉल्ड ऑफ कर लिया। उन्होंने कहा नहीं भाई, वायलेंस तो लाना ही नहीं है। वो इस चीज पे तो बेटा बोलते बोलते मर गए कि वायलेंस नहीं होना चाहिए, बस वायलेंस नहीं होना चाहिए, उनका कहना है। After the calling of non-cooperation movement, formation of Swaraj Party under C.R. Das, Motilal Nehru, basically they were actually, uh, there to boycott elections, कि हम लोग इलेक्शंस ही नहीं लड़ेंगे अब। अब देखो बच्चों, इसी के बाद आती है civil disobedience movement. Civil disobedience movement का मतलब है अब नॉन कॉपरेशन में ब्रिटिशर्स के साथ कॉपरेट नहीं करना, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में उनके बनाए हुए रूल्स एंड रेगुलेशंस को ओबे नहीं करना, मानना ही नहीं है। So basically economic depression and the price of agriculture goods fell और एक्सपोर्ट हुए कम। अब क्या हुआ, स्टैट्यूटरी कमीशन अपॉइंट की गई by the Tory government Sir John Simon के अंडर के आओ और भारत देश का संविधान लिखो। ठीक है जी, आ गई गवर्नमेंट, पूरी कमीशन उठ के आ गई सर जॉन साइमन के अंडर। भारत देश का संविधान लिखना है ना, भारतीय कहाँ है, एक भी भारतीय उसमें नहीं था बच्चों। तो क्या किया लोगों ने, लोगों ने 1928 में गो बैक साइमन नाम के नारे लगाए और कहा निकलो हमारे भारत देश से, हम लोग अपना संविधान खुद लिख लेंगे। तो कांग्रेस सेशन हुआ लाहौर में 1929 में जवाहरलाल नेहरू के under. It main demand for complete independence कहा हम लोग 26 जनवरी 1930 को घोषित कर देते हैं इंडिपेंडेंस डे और पूर्ण स्वराज लागू कर देते हैं। बच्चों यही कारण है, 26 जनवरी आने वाला है ना, जय हिंद, यही कारण है जवाहरलाल नेहरू जी को रिस्पेक्ट के तहत हमारा संविधान 26 नवंबर 1949 में बनने के बावजूद 26 जनवरी 1950 में लागू किया गया था, इसी डेट की वजह से, क्योंकि जवाहरलाल नेहरू जी ने कहा था कि हम लोग पूर्ण स्वराज घोषित करते हैं, ब-, अ, गोरों को हमारे देश में होने के बावजूद हम ऐसे शो करेंगे कि हम लोग हो गए हैं इंडिपेंडेंट। लेकिन ये चीज में उनको ज्यादा सपोर्ट नहीं मिला था लोगों का, इस वजह से ये फेल हो गई थी। महात्मा गांधी जी ने विस्योसरी इरविन जी को लेटर भेजा जिसमें थी 11 डिमांड्स, जिसमें से एक डिमांड क्या थी मोस्ट इंपॉर्टेंट वाली, कि सॉल्ट के ऊपर टैक्स हटा दे। सॉल्ट हमारा जन्म सिद्ध अधिकार, हमारी धरती, हमारा पानी, उसमें बनता सॉल्ट, हम लोग भारतीय इस पे टैक्स क्यों दें। और सबसे बड़ी बात, ये तो बेसिक नेसेसिटी है, गरीब भी खा रहा है, अमीर भी खा रहा है, रोज खा रहा है, दिन रात खा रहा है, नमक तो एक एसेंशियल आइटम है, टैक्स हटा दो। और उन्होंने ये रिक्वेस्ट नहीं भेजी, अल्टीमेटम भेजा, अल्टीमेटम भेजा ये कि भैया टैक्स हटा दो, लेकिन भैया उन्होंने मानी नहीं, उन्होंने नहीं मानी, निकल पड़े गांधी जी दांडी यात्रा पे। मैप में आ जाता है, गुजरात से साबरमती आश्रम से दांडी यात्रा पे निकल पड़े। 78 वॉलंटियर्स रास्ते में और लोगों ने ज्वाइन किया, 240 मील कवर करी 24 दिनों में, दांडी पहुँचे और चुटकी भर नमक लेके गोरों के सामने ही सॉल्ट लॉ को किया ब्रेक। और यहीं से सॉल्ट लॉ के ब्रेक होते ही शुरू होता है सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट, क्योंकि हमने यहीं पे गोरों के रूल को, सॉल्ट टैक्स को अभी-अभी डिसओबे और भैया ना मानने का ठाना है। लोगों ने अपने आप सॉल्ट बनाना शुरू किया, बॉयकॉट करने शुरू कर दिए दोबारा से फॉरेन क्लोथ्स, दारू की दुकानें, पिकेट गेट्स बंद कर दिए, चौकीदारी टैक्स, अलग-अलग तरीके के टैक्स देने बंद कर दिए। साथ ही साथ, अ, Abdul Ghaffar Khan and in Sholapur against the arrest of Mahatma Gandhi. Basically बहुत लोगों ने, अ, प्रोटेस्ट किए गांधी जी को जब जेल में डाला गया, उसके अगेंस्ट भी किए उन्होंने प्रोटेस्ट। फिर आता है गांधी इरविन पैक्ट, 5 मार्च 1931। महात्मा गांधी जी ने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को ले लिया वापस। गांधी इरविन जी पैक्ट में इरविन जी ने कहा कि आप ना सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के लिए लंदन आ जाओ, जितने भी सारे अब्दुल गफर खान है, जितने भी सारे लीडर्स हैं, इनको हम रिहा कर देंगे, हम इनको छोड़ देंगे। इनने कहा ठीक है जी, मैं चल लेता हूँ। ये बेचारे चल पड़े लंदन, लेकिन लंदन में कुछ नहीं हुआ, उल्टा जब वापस आए तो और लीडर्स को उनने जेल में डाले हुए थे। Failure of second round table conference and Mahatma Gandhi resume civil disobedience movement, उनने वापस लागू करी उन्नीस सौ थर्टी थर्टी टू में <coughs> after coming back, but did not get much response. दोबारा जब सीडीएम आया तो लोगों ने उसमें ज्यादा पार्टिसिपेट नहीं किया।
उन्होंने ज्यादा पार्टिसिपेशन उसमें नहीं दिखाया। Participation of various classes in CDM. सबसे पहले बात करते हैं रिच पेजेंट्स। देखिए बच्चों, रिच पेजेंट्स जैसे कि Patidars of Gujarat and Jats in Uttar Pradesh participate किया, लेकिन इनका मेन मोटिव क्या था पार्टिसिपेट करने का? हाई रेवेन्यूज हटा दो, सब अपने सेल्फलेस सेल्फलेस पन के लिए है, बट डिसअपॉइंट हुए और उन्होंने इसलिए दोबारा मूवमेंट में पार्टिसिपेट ही नहीं किया। इंडस्ट्रियलिस्ट जैसे कि पुरुषोत्तम दास ठाकुर दास, जी डी बिरला जी, इन्होंने पार्टिसिपेट किया कि भैया हमारे इंपोर्ट एक्सपोर्ट पे कोई आंच ना आए। डिड नॉट पार्टिसिपेट इन, नहीं हुआ कुछ तो सेकंड टाइम पे नहीं पार्टिसिपेट किया। Women came out in large number to manufacture salt, picketed liquor shops and boycott foreign cloth. Women ने काफी ज्यादा, अ, बीच में इन्वॉल्वमेंट दिखाई। अब poor peasants classes not supported by Congress during CDM. Congress ने इनका साथ नहीं दिया था। एक्चुअली पुअर पेजेंट्स ने रेंट्स के अगेंस्ट डिमांड की थी, लेकिन कांग्रेस ने इनका साथ नहीं दिया था। इंडस्ट्रियल वर्कर ने कहा हम लोग तो वर्कर लोग हैं भैया, हमारे मालिक लोग साथ देंगे तो हम भी दे देंगे, तो इन्होंने भी ज्यादा पार्टिसिपेट नहीं किया। सोशल लिमिटेशंस क्या थी सीडीएम की, ये इंपॉर्टेंट है। सीडीएम में दलित्स ने पार्टिसिपेशन नहीं दिखाई थी क्योंकि इन्होंने कहा हमारे को सीडीएम, अ, रिजर्व सीट्स नहीं दिलवाएगा, इसलिए इन्होंने पार्टिसिपेशन नहीं दिखाई। मुस्लिम्स ने भी पार्टिसिपेशन नहीं दिखाई कि हिंदूज और मुस्लिम्स को यूनाइट तो कर नहीं रहे ना, मुस्लिम्स को कोई पॉलिटिकल प्रेजेंटेशन दे रहे हो तो हम लोग भी क्यों पार्टिसिपेट करें। साथ ही साथ महात्मा गांधी एंड दलित्स, अब क्या हुआ, ही कॉल्ड दलित्स एज हरिजन्स, और इन्होंने सत्याग्रह के अकॉर्डिंग इनको सिक्योर करने के लिए कहा कि भैया ये वेल्स, टैंक्स, रोड, स्कूल्स सबका एक्सेस कर पाएंगे। हरिजन्स का मतलब होता है भगवान के बच्चे। पूना पैक्ट 1932 में बी आर अंबेडकर जी और गांधी जी के बीच में एक पैक्ट हुआ था। गांधी जी और बी आर अंबेडकर के बीच में पहले तो चल रही थी लड़ाई, क्योंकि बी आर अंबेडकर जी कह रहे थे कि भैया लोगों को क्या दे दो, इन हरिजन्स को जो तो हम कह रहे हो हरिजन्स मानते हो ना, इनको रिजर्व सीट्स दे दो, क्योंकि लोग इनके साथ बहुत ही ज्यादा अनटचेबल वाला बिहेव करते हैं। उन्होंने मना कर दिया। उन्होंने कहा बेटा जी फ्यूचर का सोच लो जरा अंबेडकर जी, फ्यूचर में तो ये चीज उल्टी हो जाएगी। लेकिन बी आर अंबेडकर जी ने कहा प्रेजेंट की भी तो सोचो। गांधी जी अनशन पे भी गए। तो फाइनली क्या बात हुई कि सेपरेट इलेक्टोरेट ना देके रिजर्व सीट्स दी जाएंगी स्केड्यूल कास्ट स्केड्यूल ट्राइब्स को, और बाद में इसमें ओबीसीज भी शामिल हो गए थे। अब नेशनलिज्म इन इंडिया में क्या-क्या चीजें इसमें कंट्रीब्यूट करती हैं। अब आता है इमेज ऑफ भारत माता। ये सेंस ऑफ कलेक्टिव बिलोंगिंग का क्वेश्चन 5 नंबर का आता है। पहली इमेज क्रिएट की गई बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जी के द्वारा, बाद में पेंट की गई अबनींद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा। फोकलोर रविंद्रनाथ टैगोर की कहानियां एंड नतेसा शास्त्री ने फोकलोर सदर्न इंडिया में काफी छापी। आइकन्स एंड सिंबल्स बनाए, ट्राई कलर फ्लैग आया जिसके अंदर स्वदेशी फ्लैग, 8 लोटसेस थे, क्रीसेंट मून था जो, अ, मुस्लिम्स को दिखा रहा था, सन था जो हिंदूज को दिखा रहा था। फिर एक ट्राई कलर फ्लैग आया स्पिनिंग व्हील वाला, चरखे वाला, and reinterpretation of history. Britishers तो हमारे देश की हिस्ट्री अपनी ही भाषा में लिख के गए थे, लेकिन हिंदुस्तानियों ने सोचा कि हम अपनी हिस्ट्री को दोबारा लिखेंगे, तो यहाँ पे इन्होंने री इंटरप्रेट किया हमारी भारतीय हिस्ट्री को, और भारत माता हमारे भारत देश की एलिगोरी मानी जाती है। ठीक है बच्चों, क्लियर बच्चों, हमने ये चैप्टर 20 मिनट में समाप्त कर लिया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देख लेते हैं कि why Indians were outraged by Rowlatt Act. Rowlatt Act से क्यों खुश नहीं थे? गांधी जी ने सत्याग्रह कहाँ कहाँ किया? तीन कारण बताओ एनसीएम क्यों स्लो डाउन हुई, सीडीएम कैसे बढ़ी, पार्टिसिपेशन ऑफ वुमेन, कोई भी किसी का भी एक का आ सकता है पार्टिसिपेशन किस किस का, सॉल्ट एक्ट, कलेक्टिव बिलोंगिंग वाला क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट, एनसीएम और डीसीएम सीडीएम वाला दोनों में डिफरेंस बता दो। Short note Jallianwala Bagh, Simon Commission, Inland Immigration Act पे। इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल सिचुएशन बता दो जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में क्रिएट हुई थी। ये कुछ ऐसे क्वेश्चन है बच्चों जो रिपीटेडली एग्जाम में आ जाते हैं। क्लियर है? चले अगले चैप्टर की तरफ, global world, making of global world. आइए शुरू करते हैं मेकिंग ऑफ ग्लोबल वर्ल्ड की कहानी। देखिए बच्चों, ये चैप्टर सिर्फ फर्स्ट टॉपिक का रह गया है, 1.2, 1.3 टॉपिक तक आ रहा है, और ये चैप्टर इकोनॉमिक्स के ग्लोबलाइजेशन से मिलता जुलता है, लेकिन यहाँ पे हम बात करेंगे ग्लोबलाइजेशन की हिस्ट्री की। तो बच्चों ग्लोबल वर्ल्ड कैसे बना? ग्लोबल वर्ल्ड का मतलब होता है पहली बात तो पूरे वर्ल्ड में आपके प्रोडक्ट, सर्विसेज, ह्यूमन बींग्स का घूमना, ग्लोबलाइज, ग्लोबलाइजेशन का मतलब यही होता है। So globalization as an economics system has a long history. पुराने जमाने में ट्रेड, लोगों का आना जाना काम के सिलसिले में, पैसों का आना जाना, ये सब ग्लोबलाइजेशन कहलाता था। पहले के समय में goods were carried and evidence has been found in the form of trade link between Indus Valley and West Asia around 3000 BC। तो ये जो लिंक्स बने हुए हैं इससे हमें पता चला ग्लोबलाइजेशन आज का नहीं, बहुत पुराना कंसेप्ट है। Spread of long distance diseases, लेकिन सिर्फ बच्चों लेन देन लोगों का, चीजों का, सर्विसेज का ही नहीं बल्कि बीमारियों का भी होता था। आपके सामने तो बहुत बड़ा एग्जाम्पल कोरोना का है। कोरोना भी तो बेटा क्या है, ग्लोबलाइज्ड डिजीज है। और सिल्क रूट ने भी इस चीज को काफी ज्यादा एरा को संभाला। वेरियस सिल्क रूट्स एग्जिस्ट करते थे उस टाइम पे। सिल्क रूट से सिर्फ सिल्क ही नहीं और भी सारी चीजों को क्या किया जाता था, आदान प्रदान उसका हुआ करता था सिल्क रूट का।
सिल्क के अलावा भी। These linked Asia with Europe and northern Africa. इन तीन जगहों को जोड़ता हुआ सिल्क रूट हुआ करता था। Pottery, silk from China, textiles from India, southern East Asia, gold and silver from Europe to Asia flowed through these routes. So basically pottery, silk China से, टेक्सटाइल इंडिया से, अलग-अलग चीजें अलग-अलग जगहों से इन जगहों पे इस रूट से ट्रैवल करती थी। Buddhism, preachers of Islam, Christian missionaries, ये सब कहानियां, ये सब बिलीव्स भी ट्रैवल किया करते थे, बल्कि खाना भी ट्रैवल किया करता था। नूडल्स वेस्ट से आके चाइना में मतलब स्पेगेटी बन गई, समझ रहे हो, स्पेगेटी का दूसरा रूप नूडल्स। अरब ट्रेडर्स लेके आए पास्ता, जिसको हम इटली डिश कहते हैं, इटालियन डिश कहते हैं, बल्कि ये लेके आए पास्ता को सिसली में, which is now in Italy. Potatoes, soya, maize, tomatoes, chillies, ये भी इंट्रोड्यूस की गई यूरोप में बाय अमेरिकन्स। ये सब उनके लिए बहुत नया था and this all happened because of globalization. Now globalization in sixteen century, precious metals जैसे कि Peru, silver from Peru and Mexico, and, um, expeditions to the city of gold, El Dorado, were sent in 17th century. तो equipments, ornaments का भी आदान प्रदान होता था। The Portuguese and the Spanish began the process of colonization in America. They were successful. America में इन लोगों ने देखा कि भैया यहाँ पे तो बहुत कुछ है, यहाँ पे तो खेती बाड़ी भी है, तो भैया क्यों ना यहाँ पे क्या भेज दिए जाए, जर्म्स भेज दिए जाए, डिजीज भेज दी जाए। सो बेसिकली सबसे बड़ा उस टाइम का वेपन गोलियां बम्ब ना होके क्या हुआ करता था बच्चों, जर्म्स हुआ करते थे। Germs of smallpox, specially by Spanish, which killed the natives. लोगों में हलचल मचा दिया करते थे डिजीजेस। तो basically migration to America in 18th and 19th century. The slaves captured in Africa worked in American plantations. ये हमने पढ़ा है स्लेव ट्रेड में, फ्रेंच रेवोल्यूशन क्लास 9th में। If you all know, Africa से शैकल्ड लेबर्स प्लांटेशन फील्ड्स में जबरदस्ती भेजे जाते थे। So the religious dissenters from Europe also fled to America. तो भैया ये यूरोप वाले लोगों ने देखा कि अमेरिका में तो कुछ है, चलो भैया अमेरिका चलते हैं। China and India were the prominent countries of Asian trade in 15th century. 15वीं शताब्दी में सबसे ज्यादा रूल कर रही थी चाइना और India in terms of trade. Adoption of policy of isolation and restriction trade by China. अभी चाइना ने क्या किया, ये डर गए कि भैया हम लोग इतने टॉप पे हैं, हम लोग तो और ट्रेड नहीं करेंगे क्योंकि बीमारियां भी आ रही हैं। इन्होंने अपने आप को कर लिया रिस्ट्रिक्ट, जिससे अमेरिका जो थी वो ट्रेड के मामले में ग्रो कर गई जब चाइना ने किया बैकआउट, जब चाइना ने किया backout. So simple, this chapter is over. इस चैप्टर से आ जाते हैं why European fled to America. दूसरा बेटा फूड वाले टॉपिक से आ सकता है, तीसरा सिल्क रूट से आ सकता है। कौन सी कंट्री है, क्या है, मोस्ट प्रोबेबली दो नंबर के क्वेश्चन आ रहे हैं इस चैप्टर में से। Telegram पे बहुत सारे पेपर भेजे हुए हैं जहां से आप इनके क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर सकते हो। And that's all for the global world chapter. Now let's move towards the next chapter, print culture. Print culture and the modern world, the chapter which I love the most, क्योंकि यहाँ पे बहुत ही इजी गोइंग सा चैप्टर है। ऑल्दो यहाँ पे थोड़ी बुक्स के बारे में हमें याद करना पड़ता है, राइटर्स के बारे में हमें याद करना पड़ता है, बट यार थैंकफुली तुम्हारा नॉवल सोसाइटी कट चुका है, प्रिंट कल्चर ही आ रहा है बस। चलो भाई आखिरी चैप्टर है, जोश के साथ पढ़ेंगे एकदम। Print culture and the modern world, यानी कि जमाना जो मॉडर्न हो चुका है। प्रिंट कल्चर की हम यहाँ पे हिस्ट्री के बारे में बात करेंगे कि ऐसा भी तो जमाना हुआ करता था बच्चों जब पेपर नहीं था, प्रिंट नहीं था, तो कैसा जमाना हुआ करता था। आइए बात करते हैं importance of printed matter in the modern world. Everywhere around us हम लोग प्रिंट देख सकते हैं। देखिए ना, एस एन एफ प्रिंटेड है, पीछे ashu sir लगे हुए हैं, science and fun लिखा हुआ है, आपकी किताब, आपकी बोर्ड, ये सब जगह प्रिंट ही तो है। मैगजीन, बुक्स, न्यूज़पेपर, कैलेंडर्स, ये सब कुछ बेटा जी प्रिंट ही तो है। द फर्स्ट प्रिंटेड बुक्स की बात कर लेते हैं। सबसे पहले प्रिंटेड टेक्नोलॉजी, हैंड प्रिंटिंग या फिर वुड ब्लॉक प्रिंटिंग आई China, Japan and Korea में। C J K, China, Japan and Korea में। हम यहाँ चाइना और जापान की बात करेंगे, कोरिया की बात जिक्र चैप्टर में नहीं किया गया है। तो China, books were printed by rubbing paper against the inked surface of the wood block. तो बेसिकली टेक्स्ट बुक्स जो थी सिविल सर्विसेज के लिए, एग्जामिनेशन के लिए ढेरों की तादाद में बनने लगी। जैसे जैसे कैंडिडेट्स बढ़े वैसे वैसे वुड ब्लॉक प्रिंटिंग बढ़ती चली गई। सत्रहवीं शताब्दी में मर्चेंट्स ने भी प्रिंट को यूज करना शुरू कर दिया बिल्स छापने में। विमेन ने भी पढ़ना और लिखना शुरू कर दिया। नाइनटीन सेंचुरी तक प्रिंट टेक्नोलॉजी जो थी वो वेस्ट से शंघा, वेस्ट से आ चुकी थी और शंघाई इसका हब बन चुका था नए प्रिंट कल्चर का। क्या मुझे कोई बताएगा कि चाइना की सबसे पहली प्रिंटेड बुक कौन सी थी? सबसे पहली प्रिंटेड बुक कौन सी थी? टाइम स्टैम्प डाल के आंसर लिखिएगा।
जापान में प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी लेके गए बुद्धिस्ट मिशनरी चाइना से ही। ओल्डेस्ट जापानीज बुक थी डायमंड सूत्रा, जो कि छह शीटों की थी टेक्स्ट था उस पे, और वुड कट इलस्ट्रेशंस यानी कि एग्जाम्पल्स थे। पिक्चर्स धीरे धीरे टेक्सटाइल्स पे, प्लेइंग कार्ड्स पे और पेपर मनी पे छपने लगी। Books on women, musical instruments, tea ceremony, famous places, painting, painting depicting urban culture और एडो वर इंट्रोड्यूस। एडो का दूसरा नाम बच्चों और कुछ नहीं बल्कि टोक्यो ही है। वन मार्कर क्वेश्चन आ जाता है, टोक्यो ही है। आगे चलते हैं, print culture in Europe. Europe में भी वेलम पे कहानियां यानी कि प्रिंट किया जाता था। वेलम क्या है? वेलम एक ऐसा मटेरियल है जो एनिमल स्किन से बनता है। But those manuscripts were fragile. Manuscripts का मतलब होता है हाथ से लिखी हुई स्क्रिप्ट्स। फ्रेजाइल का मतलब होता है बहुत ही, अ, कमजोर, फट जाती थी। Could not be carried around and बहुत एक्सपेंसिव हुआ करती थी, महंगी हुआ करती थी। फिर बच्चों जब हमें होता है बुखार, हम खाते हैं डोलो, और 1299, 95 में वुड ब्लॉक प्रिंटिंग लेके आए मार्को पोलो। मार्को पोलो जी ये टेक्नोलॉजी इटली में लेके गए और धीरे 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 प्रिंट जो था वो यूरोप में फैलने लगा। ये क्वेश्चन एग्जाम में आ जाता है कि कैसे प्रिंट कल्चर यूरोप में फैला। फिफ्टीन सेंचुरी में वुड ब्लॉक प्रिंटिंग जो थी वो टेक्सटाइल, प्लेइंग कार्ड्स और अगेन रिलीजियस पिक्चर्स पे होने लगी, कैलेंडर्स पे होने लगी। फिर आते हैं जॉहन गुटेनबर्ग। जॉहन गुटेनबर्ग एक गोल्डस्मिथ थे। बचपन से ही उन्होंने ये कहानियां, किस्से और ये ट्रिंकेट्स वगैरह बनाने सीखे थे। इन्होंने बनाई सबसे पहली machine, invented the printing machine. और ये मशीन में होती थी गैले, एक होता था कंपोजिटर, एक होती थी प्लेटन। बेसिकली क्या किया जाता था, लेटर्स को अरेंज किया जाता था, फिर उसको रखा जाता था और उस पे ऐसे प्रेस करके वो टेक्स्ट छपते थे। तो ये कंसेप्ट लेके आए थे जॉहन गुटेनबर्ग जी 1448 में। और बच्चों इन्होंने सबसे पहली किताब जो छापी थी वो थी बाइबल। इनने इस प्रिंटिंग मशीन में फ्लडेड द मार्केट। जब ये मशीन लेके आए तो प्रिंट टेक्नोलॉजी को काफी बूस्ट मिला और सिक्सटीन सेंचुरी तक 200 मिलियन कॉपीज छपने लगी इस पर्टिकुलर टेक्निक से। कॉमन लोगों ने तब तक बैलेड्स, फोक टेल्स और सेक्रेड बुक्स के बारे में सुना ही था। अब पब्लिशर्स धीरे-धीरे इलिटरेट लोगों के लिए पिक्चर बेस्ड बुक्स भी छापने लगे। These began to be sung and ballads basically क्या होता है, ऐसी कहानियां किससे जो लोग चौराहे पे खड़े होके गाते हैं, तेज तेज चिल्लाते हैं ताकि लोग उनको सुन सकें। Print culture and religious debates, the monarchs.
and the religious authorities criticized the print culture. Printed books could have adverse effects on the minds of the people. इन्होंने कहा भैया प्रिंट एक अच्छी टेक्नोलॉजी तो है, लेकिन ये कहीं लोगों के दिमाग को मैनिपुलेट तो नहीं कर देगी। जैसे यार टीवी में बहुत सारे ऐसे सीरियल्स वीडियोस करती हैं, तो ये लोग ना डरे हुए थे कि भैया ये तो क्या करेगी, दिमाग खराब कर देगी लोगों का, लिटरेचर जो एक्चुअल लिटरेचर लोगों तक पहुंचनी होती है वो तो पहुंचेगी ही नहीं। तो इसी के चलते एक रिफॉर्मर आते हैं Martin Luther ji. Martin Luther ji ने 1517 में 95 थीसिस नाम की एक किताब लिखी और उस किताब में उन्होंने क्वेश्चन किया कैथोलिक धर्म के लोगों को कि तुम अपनी प्रैक्टिसेस को भैया पूरा प्रूव करो कि क्या है इसका मतलब जो तुम करते हो। एक्चुअली मार्टिन लूथर एक प्रोटेस्टेंट थे। क्रिश्चियनिटी में दो रास्ते होते हैं, कैथोलिक्स एंड प्रोटेस्टेंट। हमने ब्रिटेन की यूनिफिकेशन में भी पढ़ा है। तो यहाँ पे भी क्या हुआ, इन्होंने कैथोलिक्स को क्वेश्चन लगा दिया, उनकी चर्च की गेट पे किताब भेज दी। तो भैया यहाँ से शुरुआत हुई प्रोटेस्टेंट रिफॉर्मेशन की। वो बहुत बौखला गए, आग बबूला हो गए। उन्होंने भी आगे से यू नो इनकी कॉपीज इतनी बिकी, इन्होंने सेकंड पार्ट भी छापा, उसकी भी 5000 कॉपीज बिकी। फिर एंटर हुए मिनोकियो। मिनोकियो भी एक क्या थे, एक इटली के इंसान थे जिन्होंने बुक्स पढ़ी और इन्होंने क्या किया, अपने आइडियाज, अपने आइडियाज के अकॉर्डिंग बुक छाप दी Bible. Roman Catholic Church executed Menocchio क्योंकि उन्होंने अपनी भाषा में कैथोलिक धर्म को नुक-, वो किया, डिप्रीफ किया और बाइबल को रीराइट किया। पहले उनको मतलब वार्निंग दी गई, लेकिन फिर उनको मार दिया गया। It also impose controls over publishers and book sellers, maintained and index. Basically आपकी किताब में एक, एक इंडेक्स भी है जिसमें प्रोहिबिटेड बुक्स की, यानी कि ऐसी बुक्स जो लीगल ही नहीं है रीड करनी, उनका नाम लिखा गया है। अब आता है, जैसे यार मूवीज बनती हैं लेकिन उनको रोक दिया जाता है ना कि नहीं नहीं ये लोगों के लिए अच्छी नहीं है, वैसे ही अब आता है द रीडिंग मानिया। रीडिंग मानिया में due to the efforts of the church literacy rates धीरे धीरे बढ़ने लगे, लोग अब पढ़े लिखे होने लगे, बुक्स की डिमांड करने लगे। और तो और अब वो लोग चाहते थे कि भैया सस्ते दामों पे बुक्स आए, तो इंग्लैंड में पेनी चैप बुक्स आई। पेनी चैप बुक्स बेसिकली होती थी छोटी-छोटी किताबें, लो ग्रेड किताबें सस्ते दामों पे मिलती थी और इनको बेचने वाले होते थे चैपमैन। जो चैप बुक्स को बेचते थे वो होते थे चैपमैन। ऑल्सो फ्रांस में आई एक बिलोतिकी ब्लू, ये भी एक बहुत लो प्राइस बुक थी, ब्लू कलर के कवर पेज की होती थी। सिमिलरली बुक्स बनने लगी रोमांस पे, हिस्ट्री पे, जो कि लो प्राइस्ड बुक हुआ करती थी। Variety of publications, newspapers, journals were introduced. Also there were publications in science. Isaac Newton, यार देखो कभी-कभी सोचते नहीं हो आप कि अगर ये किताबें ना हो तो कितनी नॉलेज बेकार हो जाए। आप जानते हो गूगल से भी ज्यादा कहानियां और हिस्ट्री कहाँ है, किताबों में है। मैं कभी-कभी जब ध्रुव राठी सर की वीडियो देखती हूँ, मैं मतलब खो जाती हूँ। मैं ये सोचती हूँ यार ये कहाँ से ढूंढ के लाता है भाई ये आदमी, ये कहाँ से ढूंढता है ये चीजें। इसके रिसर्चर्स की टीम माय गॉड, मतलब चुमनेश्वरी टीम है कि लोग इतने दीवाने हैं। एक सेकेंड, लोग इतने यू नो दीवाने हैं इनकी वीडियोस के, लेकिन मेन यार इनके रिसर्चर्स की टीम, ये खूब किताबें ढूंढते होंगे, खूब मैन्यूस्क्रिप्ट पढ़ते होंगे। इनकी एक वीडियो थी यार इंडस वैली सिविलाइजेशन की, मतलब भाई मैं तो यही खो गई भाई, कहाँ से ढूंढ के लाया भाई, कहाँ से ढूंढा है ये रिसर्च, कहाँ से की है। सो बुक्स में बहुत ज्ञान है। The writings of Thomas Paine, Voltaire, Jean Jacques Rousseau, ये सब भी पब्लिश होने लगे। क्वेश्चन आ जाता है एग्जाम में कि प्रिंट ने फ्रेंच रेवोल्यूशनरी में क्या हेल्प किया, तो यहाँ पे इनकी राइटिंग्स के बारे में आप लिख सकते हैं। Louis Sebastien Mercier, the novelist from France, began to believe that books could destroy despotism. वो था ना, अ, tremble before tyranny, tyranny वाला क्वेश्चन था, तो ये डेस्पोटिज्म को हटा देगा भाई। अब आता है French culture and French revolution. तो भैया यहाँ पे मैंने अभी आपको बताया कि इनके सारे आइडियाज को छापने वाला कौन था, प्रिंट। इन्होंने डिबेट्स और डिस्कशन अलाउ किया। इन्होंने ही भैया कार्टून्स और कैरिकेचर से, कैरिकेचर कौन होते हैं, ये जो ये पीछे ये बने हुए हैं ना, आप देख पा रहे होंगे, ये, ये, ये इंसान, ये कैरिकेचर बना हुआ है इसका। civics की किताबों में जो पिक्चर होती है वो कैरिकेचर्स होते हैं। Though cartoons and caricatures, it was able to develop hatred for monarchy among the people. People also were simultaneously exposed to propaganda by church and monarchy. देखो यार, बहुत जैसे मीडिया होती है ना, मीडिया पोल खोलती है, किताबें भी पोल खोलने लगी, लोग डरने लगे, चाहे पॉलिटिकली हो चाहे भैया कोई भी हो। Impact of print literature in the nineteen century. अब देखो ये क्वेश्चन आ सकता है कि प्रिंट ने चिल्ड्रन पे क्या इफेक्ट डाला, प्रिंट पे पुअर पीपल पे क्या इफेक्ट पड़ा, विमेन पे क्या इफेक्ट पड़ा। सो बेसिकली चिल्ड्रन के लिए child press was sent up in France. Also Germany में ग्रिम ब्रदर्स, ग्रिम ब्रदर्स के बारे में यूरोप के चैप्टर में भी किस्सा सुनाया हुआ है। Grimm brothers were two brothers who actually roam from village to village and collected data, पुराना डेटा इकट्ठा किया और बनाई फोक गीत, फोक कहानियां। लेकिन सबसे बड़ी बात, इन लोगों ने उस फोक टेल्स को क्या किया, फिल्टर किया, वल्गैरिटी को हटाया और सिंपल भाषा लिखी 1812 में, ठीक है ना, ताकि बच्चे उसको पढ़ सके। फिर आती है विमेन पे। विमेन में नॉवेलिस्ट जैसे कि Jane Austen, Bronte sisters, George Eliot, ये काफी पॉपुलर राइटर बनी और इन्होंने औरतों को बल्कि फोर्स किया यू नो मोटिवेट किया कि वो भी अपने बारे में लिखे। अब आता है वर्कर्स में। वर्कर्स में बेटा जब उनको समय मिलता था, खाने के बीच में यू नो ब्रेक मिलता था, तो वो लोग लाइब्रेरीज में जाते थे। लाइब्रेरीज में क्या होता था, वो लोग रेंट पे किताबें देते थे या वहाँ पढ़ने के लिए फ्री में भी किताबें देते थे। ये वहाँ बैठ के अपनी किताबें पढ़ते थे और इनको भी ऑटोबायोग्राफी लिखने का मन किया, उसके बाद लिखी भी गई, छोटे बड़े का सवाल एटसेट्रा एटसेट्रा। लेकिन क्या वो जॉन गुटेनबर्ग की ही प्रेस चलती आ रही है? नहीं बच्चों, प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी में काफी चेंजेस आए। आई सिलेंड्रिकल प्रेस। सिलेंड्रिकल प्रेस में एक खास बात थी कि पहली बात तो वो छह कलर्स एक ही बारी में प्रिंट कर सकती है, सिक्स कलर्स। इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड थी, स्पीड अप कर दिया उसने प्रिंट को, और साथ ही साथ पेपर क्वालिटी, प्लेट्स की क्वालिटी, फोन्स की क्वालिटी काफी अच्छी हो गई। Introduction of automatic paper reels, photo electric controls, ये सब नए नए इनोवेशंस थे। क्या क्या स्ट्रैटेजी यूज की गई पब्लिशर्स के द्वारा। अब आने लगी सीरीज, जिसमें बच्चों को उत्साह रहता था, लोगों को उत्साह रहता था इसके सेकंड पार्ट आने का। साथ ही साथ इसी का एग्जाम्पल है shilling series, dust covers, attractive covers बनाए गए, और so cheap paper back editions. Paper back editions का एग्जाम्पल मैं दूँगी चंपक की किताब से। चंपक की किताबें आती थी हमारे बचपन में, अभी भी आती हैं। वो बहुत पतला पेपर होता है, बहुत ग्लॉसी पेपर होता है, वो पेपर बैक एडिशन होता है, सस्ता होता है, दस दस रुपए की मिलती थी वो उस टाइम पे भी चंपक की किताबें। नाउ मैन्यूस्क्रिप्ट्स के ऊपर नोट लिखना आ सकता है। मैन्यूस्क्रिप्ट्स हमारे भारत, अब भारत में आ गए हैं, अब इंडिया में आ गए हैं। इंडिया में मैन्यूस्क्रिप्ट्स लिखी जाती थी संस्कृत, पर्शियन और वर्नाकुलर, ईजीएस्ट लैंग्वेजेस में। ये लिखी जाती थी पाम की लीव्स पे और साथ ही साथ हैंडमेड पेपर पे, जहाँ पे ब्यूटीफुल इलस्ट्रेशंस भी लगाए जाते थे। लेकिन ये बहुत ही एक्सपेंसिव हुआ करती थी, फ्रेजाइल हुआ करती थी और साथ ही साथ इनको you know difficult to read, awkward to carry. अब सबसे पहले प्रिंटिंग प्रेस लेके आए गोवा में पोर्टुगीज मिशनरी सिक्सटीन सेंचुरी में। 1579 में पहली तमिल किताब छापी गई कोचिन में। 1674 में 50 किताबें कोंकणी और कन्नड़ा लैंग्वेज में छापी गई। 1710 में 32 Tamil text were printed and in 1713 पहली मलयालम बुक प्रिंट की गई। ये ईयर वाइज है, नहीं आता एग्जाम में इतना ही। जेम्स ऑगस्टस हिकी ने सबसे पहली न्यूज़पेपर इंग्लिश में छापा, द बंगाल गैजेट। ये आ सकता है बंगाल गैजेट किसने छापा, तो Jane Augustus Hicky. Last year boards में ये चैप्टर था तीन नंबर का, यस तीन नंबर का था, वन वन मार्क के तीन क्वेश्चन आ रहे थे, क्योंकि पिछली बार एज ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन भी था, लेकिन इस बार ये चैप्टर से प्री बोर्ड में पांच पांच नंबर के भी क्वेश्चन आ रहे हैं। यस, पांच पांच नंबर के।
पहली Indian newspaper by the same name Bengal Gazette, weekly newspaper था, वीकली मैगजीन थी, छापी गई बाय गंगाधर भट्टाचार्य। तो बेसिकली बंगाल गैजेट इंग्लिश में जेन ऑगस्टस हिकी एंड हिंदी में गंगाधर, गंगाधर भट्टाचार्य ने छापा। अब बच्चों इंडिया में भी रिलीजियस डिबेट्स थे। 1821 में राजा राम मोहन रॉय जी ने संबद कौमुदी छापी हिंदू सोसाइटी को डिस्क्राइब करते हुए। ऑर्थोडॉक्स हिंदू ग्रुप्स जो थे उन्होंने उसके अगेंस्ट में समाचार पत्रिका छापी, चंद्रिका, जो कि राजा राम मोहन रॉय जी के आइडियाज के अगेंस्ट में छापी गई थी। जैसे यार आजकल यूट्यूब पे नहीं होता, एक वीडियो डाल रहा है फिर दूसरा वीडियो डाल रहा है, वो वीडियो डालते हैं आपस में लड़ने के लिए। और, अ, यहाँ पे प्रिंट के थ्रू हुआ करता था पहले। दो न्यूज़पेपर पर्शियन में 1822 में छापे गए, जामे जहाना, शमसुल अकबर। गुजराती न्यूज़पेपर आया 1822 में, बॉम्बे समाचार। Ulama, Ulama is basically Urdu translations. Dearborn seminary publish Fetus to teach Islamic doctrines to Muslim. Muslim लड़कियों को बचपन से ही मुस्लिम धर्म अपनाना, कैसे आप you know, अ, मुस्लिम धर्म को अपनाओगे, क्या क्या उसमें नमाज पढ़नी होती है, कब क्या करना होता है, ये सब समझाया गया। देन रामचरितमानस प्रिंट की गई 1810 में। नवल किशोर प्रेस लखनऊ में, Shri Venkateshwara press in Bombay publish होने लगी, जिसमें रिलीजियस टेक्स्ट के बारे में छापा गया, रिलीजन के बारे में छापा गया, वर्नाकुलर लैंग्वेज यानी कि इजी लैंग्वेज में। अब न्यू फॉर्म्स ऑफ पब्लिकेशन में आई novels, lyrics, short stories, essays, political matters पे विजुअल इमेजेस जैसे कि राजा रवि वर्मा की इमेज आई, कैरिकेचर्स बहुत ज्यादा छपने लगे, कार्टून्स जो कि ब्रिटिश रूल को क्रिटिसाइज कर रहे थे बनने लगे। देन आया विमेन एंड प्रिंट। अलग-अलग एटीट्यूड था विमेन की एजुकेशन का towards this. Conservative attitude, girls could be widowed. कहते हैं भैया अगर तुम किताबें पढ़ोगे ना तो क्या हो जाएगा, तुम विधवा हो जाओगे। अगर तुम किताबें पढ़ोगे तो तुम विधवा हो जाओगे, औरतों को ये कहा जाता था। लेकिन विमेन राइटर्स बनी। सबसे पहले रश सुंदरी देवी ने अमर जिबान नाम की किताब छापी। कैलाश बाशनी देवी ने अपनी जिंदगी के बारे में लिखा। Tarabai Shinde, Pandita Ramabai, miserable lives of upper caste Hindu women के बारे में लिखा। Hindi literature about women discussed issues like education, widowhood, widow remarriage के बारे में एंड साथ ही साथ नेशनल मूवमेंट के बारे में। तो औरतों ने अपनी कहानियां, अपने किस्से, डोमेस्टिक स्ट्रगल्स, विडो होने के बाद कैसा वो रहती है, साथ ही साथ राम चड्ढा ने एक किताब छापी।
<coughs> स्त्री धर्म विचार, जिसमें उन्होंने बताया कि औरत को कैसे एक अच्छी औरत, एक अच्छी बीवी बनना है। Khalsa tract society about qualities of a good women, women कैसे अच्छी हो सकती है। बाटला पब्लिकेशंस, बाटला एक ऐसी जगह थी जहाँ पे ऐसी हर किताब मिलती थी जो प्रोहिबिटेड भी है। तो बेसिकली पेडलर्स, साइकिल चलाने वाले अपॉइंट किए गए जो घर घर तक, लोगों तक क्या पहुंचाते थे, किताबें पहुंचाया करते थे, जिससे विमेन की लीडरशिप और बढ़ी। औरतों ने छुप छुप के किचन में पढ़ना शुरू किया, लिखना शुरू किया अपने बारे में। अमर जबान, पहली complete biography of Rash Sundari Devi, print and the poor, बहुत सस्ती किताबें छपने लगी, लाइब्रेरीज बनाई गई, गुलामगिरी लिखी गई ज्योतिबा फुले के द्वारा, जिसके अंदर कास्ट सिस्टम के बारे में बात की गई। B R Ambedkar, E V Ramaswamy Naicker ने कास्ट सिस्टम के ऊपर लिखा। काशी बाबा, छोटे और बड़े का सवाल, again lower caste upper caste. Sudarshan Chakra, सच्ची कविताएं, again lower caste upper caste, ये सब इनके बारे में लिखा गया। प्रिंट एंड सेंसरशिप, अब प्रिंट की कहानी करते हैं। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लाया गया बच्चों सेवनटीन, 1878 में, जहां पे ब्रिटिश गवर्नमेंट को पावर सौंपी गई सेंसर रिपोर्ट्स के लेके। ब्रिटिश गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग कोई भी उनके बारे में छाप नहीं सकता, अगर वो छापेगा उनसे बिना पूछे तो उसकी जो, अ, क्या कहते हैं प्रेस है उसको बंद कर दिया जाएगा। Despite that there was growth of nationalism newspaper. अब इसी के बदले बाल गंगाधर तिलक जी ने ना क्या किया था, केसरी न्यूज़पेपर में छाप दिया था, तो इनका न्यूज़पेपर बंद करके इनको जेल में भी डाल दिया गया था बाल गंगाधर तिलक को, क्योंकि मना करने के बावजूद उन्होंने क्या किया था, उनके बारे में छाप दिया था, इसीलिए। So that's all for print culture. देखिए बच्चों, आप कहेंगे बहुत सारी ऐसी छोटी-छोटी कहानी है जो मैडम आपने नहीं बताई है। बेटा जी ये complete lecture one shot already channel पे है, हर चैप्टर का। पहले मैं इसके रिपीटेड क्वेश्चन की बात करती हूँ, फिर एक बार आपको क्लोजिंग अपनी स्पीच दे देती हूँ। यहाँ पे आता है print created, uh, condition with which French revolutionary वाला मैंने आपको बताया था, मैन्यूस्क्रिप्ट्स के ऊपर फैक्टर्स जिसकी वजह से प्रिंट यूरोप में एक्सपैंड हुआ, uh, क्या स्टेप्स लिए गए by the British to curb freedom of press in India, vernacular press act, what were the impact of print culture on Indian women. तो विमेन यहाँ पे चिल्ड्रन या पुअर पे किसी पे भी आ सकता है, चिल्ड्रन पे भी आ सकता है, पुअर पे भी आ सकता है, विमेन और पुअर पे ज्यादा आ सकता है। Finally we have done all the chapters, all the 19 chapters of complete SST. Now listen to me carefully. Ma'am ये टॉपिक रह गया, मैम ये कहानी रह गई। I have tried to cover each and every important, uh, point in this compact video. एक एक घंटे में एक एक किताब कवर कराना it is very difficult. SST का सिलेबस सबसे ज़्यादा बड़ा है, चार साढ़े चार घंटे का ये सेशन बना है, तो कुछ तो बात होगी इसमें।
लेकिन मैंने अपने एक्सपर्टीज से सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, आपको कंप्लीट कोई चैप्टर देखना है, लाइक डेप्थ में जाके देखना है, तो वन शॉट इसी चैनल पे है, science and fun 9th 10th के चैनल पे है, with PPTs on our Telegram, सब कुछ यही मिलेगा। आप सर्च करो print culture by Reema ma'am, search करो globalisation by Reema ma'am, search करो gender religion caste by Reema ma'am, आपको ईच एंड एवरी चैप्टर मिल जाएगा यहीं पे इसी, अ, चैनल पे। सो बस आपको बस इतना करना है। ये उन बच्चों के लिए जिन्होंने बस कुछ नहीं पढ़ा, सब पढ़ लिया, अब आपके लिए रिवीजन के लिए, क्विक रिवीजन के लिए, अ, पेपर से एक दिन पहले के लिए, पेपर से दो दिन पहले के लिए ये वीडियो मैंने बनाई है। आई होप आपको अच्छी लगी होगी। मेरी ये साढ़े चार घंटे की, सवा चार घंटे की मेहनत को, अ, वैल्यू करने के लिए कमेंट्स में प्यारे प्यारे शब्द ज़रूर दीजिएगा। जो जो क्वेश्चन के आंसर पूछे हैं बीच में वो ज़रूर दीजिएगा। एंड यस, ऐसे ही वैल्यूएबल सेशंस लाइव रेगुलर इस चैनल पे आपके लिए आ रहे हैं, वो ज़रूर देखते रहिएगा। मैं जुड़ती हूँ, मैं मिलती हूँ आप लोगों से। और यार जितना हो सके इस सेशन को शेयर कीजिएगा। वो कहते हैं ना, अगर आपको कुछ भला करना है तो बस ये वीडियो तीन और लोगों को भेजो और उनको बोलो आगे और तीन लोगों को भेजें, तो उनका भला होगा। SST में बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनने पढ़ना शुरू भी नहीं किया है, तो उनके लिए वीडियो बहुत ही वैल्यूएबल रहने वाली है। So I hope you liked the complete SST session by your Reema ma'am, your SST queen जो आप बोलते हो। बस लाइव सेशंस में तो आपसे मिलते ही रहते हैं। See you all in the next class, next live class. अगर ये संडे को सेशन डल रहा है तो मंडे को ही हमारी लाइव क्लास है, रात शाम को साढ़े आठ बजे मिलते हैं वहाँ। See you all, bye bye and all the very best for your board exams.